Hello everyone, welcome to PW. एक बार मुझे जल्दी से कंफर्म करें, ऑडियो और वीडियो बिल्कुल प्रॉपर है क्या? ऑडियो और वीडियो बिल्कुल प्रॉपर है क्या? सो, आज वाली जो क्लास है इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Armature Reaction And Compensation. साथ ही साथ लास्ट क्लास का टॉपिक हमारा बच गया था सीरीज और कंपाउंड, तो पहले सीरीज मोटर और जनरेटर पढ़ाऊंगा, फिर आपको Armature Reaction और कॉम्पनसेशन बताऊंगा, और इसके बाद मैं आगे बढ़ जाऊंगा और हम लोग बात करने वाले हैं आज कंपाउंड मशीन तक। ठीक है, बहुत जबरदस्त लेके आया हूं आज का, जैसा कॉम्यूटेशन आपने जिंदगी में कभी नहीं देखा होगा, प्रॉमिस है, बहुत तगड़ा। ठीक है, तो आज आपको बहुत जबरदस्त मिलने वाला है। प्रतीक कह रहे हैं जय हिंद सर, जय हिंद बेटा, ऑल इन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सो, चलिए सभी लोग जुड़ जाएं फटाफट, आ जाओ रे बाबा, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, क्या कहते हो? <laughs> तो चलो आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं एकदम जबरदस्त पूरे जोश के साथ में। सभी लोग आ जाओ, बोल दो sir everything is fine, we are ready, we are ready sir, we are ready. लिख दो भाई कमेंट सेक्शन में वी आर रेडी सर। चलो सभी लोग रेडी हो? बहुत बढ़िया। सो आज सर क्या डिस्कशन करने वाले हो आप? आज हम लोग डिस्कशन करेंगे डीसी सीरीज जनरेटर और मोटर। ठीक है, बात करेंगे डीसी कंपाउंड मोटर की, लेकिन इससे पहले सेकंड टॉपिक पे मैं बात करने वाला हूं Armature Reaction And Compensation. Third topic में कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा और फोर्थ टॉपिक में आपका जो है डिस्कशन करूंगा डीसी कंपाउंड जनरेटर और मोटर के बारे में। रेडी है? बहुत बढ़िया। बस सर कोई लाइटर और माचिस दे दे। अरे नहीं भाई, जलाना कुछ नहीं है। चलो सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं डीसी सीरीज के साथ में। अपने सारे दोस्तों को बता दो यार क्लास स्टार्ट हो गई, किसी की छूट ना जाए, क्योंकि सीरीज बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे ज्यादा टफ क्वेश्चन अगर पूरे डीसी मशीन में बनता है तो वो सीरीज से ही बनता है। और मैं आपको बताता हूं कि सीरीज को समझना बहुत ही आसान है। ठीक है, तो चलिए, टफ क्वेश्चन बनता सीरीज से, लेकिन आपके लिए टफ लगने वाला नहीं, तो बहुत ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले डीसी सीरीज मशीन का हम लोग देख लेते हैं एक नॉर्मल मॉडल। ठीक है, कैसा होता है sir DC series machine? DC series machine में ये जो आपकी वाइंडिंग बनी हुई है ना बेटा, ये वाइंडिंग जो है वो in series with armature connected होती है। वाइंडिंग जो है वो कैसे कनेक्टेड होती है? In series with armature. ठीक है सर। अब आपने कहा सर मान लीजिए मान लीजिए हमारी जो कंडक्टर है वो दो कंडक्टर हैं यहाँ पे ए और डी। ऐसा मान लेता हूं सर कि ये वाला कंडक्टर यहाँ इस वाले स्लिप रिंग से कनेक्टेड है और ये वाला कंडक्टर यहाँ इस वाले सॉरी कम्यूटेटर सेगमेंट से कनेक्टेड है। स्लिप रिंग गलत बोल दिया, कम्यूटेटर सेगमेंट से कनेक्टेड है, ठीक है जी सर। हमारे पास ये जनरेटर है सर, हम जनरेटर की बात करना चाहते हैं सर। तो जनरेटर है सर, हमने क्या किया, हमने सर एक प्राइम मूवर कनेक्ट किया जिसने टॉर्क अप्लाई किया और मशीन को लगा घुमाने। जब मशीन को घुमा रहा था तो यहां पे क्या आ जाना चाहिए था, इंड्यूस्ड ईएमएफ आ जाना चाहिए था, लेकिन कैसे आ जाएगा सर, ये तो सीरीज है, सेल्फ एक्साइटेड मशीन है। हम अगर इसको घुमा रहे होंगे तो कोई ईएमएफ नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि सर जब कंडक्टर मूवमेंट करता है in the presence of magnetic field तभी इंड्यूस्ड ईएमएफ आता है। अगर सिर्फ कंडक्टर मूव कर रहा है विदाउट एनी मैग्नेटिक फील्ड तो कोई ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। तो आपने कहा सर इसके लिए क्या करें, फील्ड फ्लैशिंग कर दिया। फील्ड फ्लैशिंग के बाद आपने कहा सर मान लो यहां पे रेसिडुअल नॉर्थ और यहां रेसिडुअल साउथ बन गया, ठीक है क्या, यस सर। और अब हम घुमा रहे हैं तो रेसिडुअल फ्लक्स अगर यहां पर है तो आपने बोला सर नॉर्थ के हिसाब से आप इसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहे हो तो यहां पे क्रॉस और यहां पे डॉट आएगा, बिल्कुल सही। तो पहला तो ये हो गया कि अगर यार हमारे पास डीसी सीरीज जनरेटर है तो ये इंड्यूस्ड ईएमएफ तभी जनरेट करेगा जब रेसिडुअल मैग्नेटिज्म होगा। अब रेसिडुअल मैग्नेटिज्म होने के बाद बहुत ध्यान से देखना, आर्मेचर का कनेक्शन फील्ड वाइंडिंग के साथ कैसा है। तुमने कहा सर ये क्रॉस है मतलब ये करंट ऐसे जाएगी, बहुत बढ़िया, और ये डॉट है सर तो इसका मतलब यहां पे करंट ऐसे बाहर आएगी, बहुत बढ़िया। आपने कहा सर यहां से अगर हम देखते हैं, यहां से अगर हम देखते हैं तो ये मुझे क्या नजर आ रहा है, यहां पे जो करंट की डायरेक्शन है सर वो नीचे नॉर्थ बना रहा है सर और ऊपर साउथ बना रहा है। ले यार, अगर ऊपर साउथ बन रहा है तो एक पर्टिकुलर फील्ड के बाद ये साउथ इतना बड़ा हो जाएगा जितना बड़ा रेसिडुअल फ्लक्स है, net flux zero, induced EMF zero. अरे सर ये क्या हो गया, आपने correct connection of armature winding with field winding नहीं रखी थी। तो आपने कहा सर करेक्ट कनेक्शन करते हैं आर्मेचर वाइंडिंग का फील्ड वाइंडिंग के साथ में। बहुत ध्यान दीजिएगा बेटा, बहुत ध्यान दीजिएगा। तो आपने कहा सर करेक्ट कनेक्शन नहीं था आर्मेचर वाइंडिंग का फील्ड वाइंडिंग के साथ, इसीलिए रेसिडुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ के ऑपोजिट डायरेक्शन में फील्ड फ्लक्स बनने लग गया था। आपने कहा सर इसको ठीक करते, चलो इसको ठीक करने के मल्टीपल तरीके हैं। मैं एक काम करता हूं, आर्मेचर वाइंडिंग को पलट देता हूं। जब मैंने आर्मेचर वाइंडिंग को पलट के लगा दिया मतलब कुछ इस तरह का हो जाएगा। जी सर। अब आपने कहा सर अगर यहां पे रेसिडुअल नॉर्थ है और यहां रेसिडुअल साउथ है और मैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाऊंगा तो इंड्यूस्ड ईएमएफ यहां पे क्रॉस और यहां पे डॉट आएगा, बिल्कुल सही। डॉट का मतलब यहां से बाहर निकलेगा, बिल्कुल सही। डॉट का मतलब यहां से बाहर निकलेगा मतलब ऐसे जाएगा, बिल्कुल सही।
जी सर बिल्कुल सही। तो आपने बोला सर इस कंडीशन में क्या हुआ, हमारा फील्ड फ्लक्स उसी डायरेक्शन में बना जिस डायरेक्शन में रेसिडुअल फ्लक्स है। क्या तुमको ये मशीन से प्यार हुआ? हाँ जी सर। तुमने कहा सर हमको ये correct connection of field winding with armature winding so that field flux is in the direction of residual flux. क्या ये बात क्लियर है? जी सर। अब आपने कहा सर जो हमको यहाँ पे ईएमएफ मिल रहा है वो कैसा मिला? ये आपने कहा सर हमको ये वाली polarity plus minus induced EMF भी मिल रहा है, और ये सर बेसिकली टर्मिनल वोल्टेज है, टर्मिनल वोल्टेज है। क्यों भाई? आपने कहा सर यहाँ पे जब करंट बहेगी तो कुछ सीरीज वाइंडिंग के अक्रॉस ड्रॉप हो जाएगा। जी, तो यहाँ पर जो इंड्यूस्ड ईएमएफ मैं दिखाना चाहता हूं उसको मैं बोल देता हूं इंड्यूस्ड ईएमएफ। आपने बोला सर इंड्यूस्ड ईएमएफ को यहाँ पर आप दिखा दीजिए इस तरीके से कि ये वाला टर्मिनल से आपकी करंट आ रही थी और ये जा रही थी, ये वाला टर्मिनल सीरीज वाइंडिंग से कनेक्ट होके यहाँ पर, यानी पॉजिटिव वाले इंड्यूस्ड ईएमएफ के टर्मिनल से पॉजिटिव वाला आपका टर्मिनल वोल्टेज दिख रहा है। जी सर। आपने कहा सर यार यहाँ पे हमारे पास इंड्यूस्ड ईएमएफ है प्लस माइनस और यहाँ पे हमारे पास टर्मिनल वोल्टेज है। बिल्कुल वैसा ही सब कुछ मैं दिखा दे रहा हूँ, बट बीच में हमारे पास क्या लगी हुई है, सीरीज फील्ड वाइंडिंग भी लगी हुई है सर। बीच में क्या लगी हुई है? आपने बोला सर यहाँ पे ना आर्मेचर वाइंडिंग के बाद, आर्मेचर वाइंडिंग के बाद यहाँ पे सीरीज फील्ड वाइंडिंग भी लगी हुई है। सीरीज फील्ड वाइंडिंग भी बना देता हूं। यहां देखो जरा सर, यहाँ पे ना हमारी सीरीज फील्ड वाइंडिंग भी लगी हुई है और उसके बाद हम यहाँ पर टर्मिनल वोल्टेज देख रहे हैं, तो ये प्लस माइनस हमको टर्मिनल वोल्टेज भी दिख रहा है। ये क्या मैंने दिखा दिया, सीरीज फील्ड वाइंडिंग। ये क्या है, आर्मेचर वाइंडिंग, और इसका रेजिस्टेंस मान लीजिए आर ए है। आपने कहा सर ये तो दिमाग में बस गया। अच्छा दो चीजें तो समझ में आ गई सर। अच्छा मान लीजिए सर इसको मैंने क्लॉकवाइज के बजाय अगर इसी रेसिडुअल फ्लक्स के लिए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा दिया होता तो तब भी ईएमएफ जीरो हो जाता। क्यों? आप एंटी क्लॉकवाइज घुमाते तो ये पलट जाती करंट, ये करंट पलट जाती तो फील्ड की करंट पलट जाती, फील्ड की करंट पलट जाती तो फील्ड का फ्लक्स अपोजिट आता रेसिडुअल फ्लक्स के। ग्रेट सर, हमको यहां तक आपकी बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई। तो चलो सबसे पहले अब हम electrical model of DC series की तरफ चलते हैं। सर सब कुछ वैसा ही है जैसा अभी तक हमने शंट या फिर हमने सेपरेटली एक्साइटेड में देखा, सिवाय एक अंतर के। अंतर क्या मिला? आपने बोला सर अंतर हमें यह मिला कि यहां पे हमारी फील्ड वाइंडिंग जो है वो in series with armature winding है यार सर, बहुत बेहतरीन। यहां हमारा टर्मिनल वोल्टेज भी दिखा देता हूं, बहुत बेहतरीन। आपने कहा सर हमने इस पे टॉर्क अप्लाई करके इसे घुमाया, बहुत बढ़िया, जिसकी वजह से ये मशीन घूमी ओमेगा एम पे। अगर मैं रोटेशनल लॉसेस को पी आर कह दूं तो आपने बोला सर इसके बाद यहां से जो पावर गई वो है आर्मेचर पावर, और आर्मेचर पावर क्या होती है, ई ए इंटू आई ए, या फिर हम क्या लिखते हैं, हम लिखते हैं electromagnetic torque into omega M, जहां इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क को काउंटर टॉर्क के नाम से भी जानते हैं। बहुत बढ़िया। सर, इतना देखने के बाद ना मैं एनालिसिस कर सकता हूँ अपने इस मशीन की। तो चलो, इस मशीन की एनालिसिस कर देते हैं। सबसे पहले तुमने क्या देखा? तुमने कहा, सर, हमारी जो लोड करंट है, वही हमारी सीरीज़ फ़ील्ड वाइंडिंग करंट है और वही हमारी आर्मेचर करंट है। हमने यहाँ पे सबसे पहले ये देखा। बोलो, मेरी बात क्लियर है? बहुत बेहतरीन सर। तो हमने कहा, सर, लोड करंट और आर्मेचर करंट और field series field winding current, ये तीनों एक ही है। बहुत बढ़िया। दूसरा कंक्लूजन, आपने कहा, सर, देखो जरा, यहाँ हमें दूसरा कंक्लूजन क्या दिखाई दे रहा है? हमें दूसरा कंक्लूजन दिखाई दे रहा है फ्लक्स। अच्छा सर, फ्लक्स क्या होता है? फंक्शन ऑफ़ एनएससी आईएससी, जहाँ एनएससी क्या है बेटा? NSC sir number of turns of series field winding है, number of turns of series field winding है। सो यहाँ पे सर मैं ये कह सकता हूँ कि अगर एनएससी आईएससी है तो आप प्रोपोर्शनल टू आईएससी कह दीजिए ना। क्यों सर? मैं नहीं कह सकता, क्योंकि जब आपकी फ़ील्ड करंट बढ़ेगी ना, जब आपकी लोड करंट बढ़ेगी, आप बोलोगे फ़ील्ड करंट बढ़ रही है। जब फ़ील्ड करंट बढ़ेगी तो फ्लक्स बढ़ेगा सर, फ्लक्स बढ़ेगा सर, यानी ये वाली फ़ील्ड स्ट्रांग होगी सर। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर, लोड करंट बढ़ेगी सर, फ़ील्ड करंट बढ़ेगी। बहुत बढ़िया। इतना ही नहीं सर, आर्मेचर की फ़ील्ड भी स्ट्रांग होगी, क्योंकि आर्मेचर करंट और फ़ील्ड करंट सब एक ही है। बहुत तगड़ा सर, यहाँ तक आपकी बात समझ में आई। तो सर यहाँ पर जो हमारी ये फ़ील्ड है, हो सकता है कि ये सैचुरेट कर जाए एक आ, लिमिट के बाद। यस, तो यहाँ पर हम सैचुरेशन का ध्यान अगर देते हैं तो आप कह सकते हो सर, अगर फ्लक्स हमारा लीनियर है तो फ़ील्ड करंट और फ्लक्स दोनों हमें कैसे दिखाई देंगे? आपने बोला सर अगर मैग्नेटाइजेशन कर्व को लीनियर लिया जाए तो मैग्नेटाइजेशन कर्व लीनियर के केस में ये हो जाएगा। ये किसके केस में है? Magnetization curve linear. लेकिन जनरली हमारा मैग्नेटाइजेशन कर्व कैसा होता है सर? नॉन लीनियर होता है। जनरली कैसा होता है? नॉन लीनियर। तो याद रखेंगे मैंने लिखा है flux is the function of field current into number of turns. Proportional नहीं लिखा है। प्रोपोर्शनल कब लिखेंगे? जब कहेगा आपसे कि मैग्नेटाइजेशन कर्व इज लीनियर, या फिर कहेगा neglect the effect of saturation. क्या मेरी बात क्लियर है? बहुत बेहतरीन सर। यही दो इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट हैं जिसका न्यूमेरिकल में यूज करते हैं, ठीक है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। फिर आ गया आपका third point, third important conclusion बताओ। तुमने कहा सर तीसरा इंपॉर्टेंट कंक्लूजन मुझे इंड्यूस्ड डीएमएफ का पता है। सर इंड्यूस्ड डीएमएफ क्या होता है? के फाई एन लिख सकते हो सर, या फिर K dash phi omega M लिख लो सर। बढ़िया। चौथा सर, हम लोग हमेशा टर्मिनल वोल्टेज के बारे में इंटरेस्टेड होते हैं, तो टर्मिनल वोल्टेज क्या हो जाएगा? लूप लगा दे।
जी सर, लूप लगा दिया, क्या लिखूं? आपने बोला सर टर्मिनल वोल्टेज V हो जाएगा, EA में से ड्रॉप हटा दो सर I A R A, और उसमें से ड्रॉप हटा दो सर VBD, और उसमें से ड्रॉप हटा दो sir I A R S C. तो आई ए और I S C दोनों सेम है, तो आप लिख दो sir E A minus I A R A plus R S C minus V B D. Thank you बेटा जी। आपने कहा सर यार ये तो बहुत तगड़ा था, यहाँ पे इंड्यूस्ड ईएमएफ जो आया इसमें से ये डबा, ये आपका ड्रॉप हटा दिया, यहाँ का ड्रॉप हटा दिया, ब्रश ड्रॉप हटा दिया, टर्मिनल वोल्टेज आ गया। यस। फर्दर आपने कहा सर हमको समझना है, हमको समझना है पावर बैलेंस, और पावर बैलेंस हमको कौन समझाता है सर? हमको समझाता है power balance E A into I A. बहुत तगड़ा। जहां ई ए क्या लिख लूं? आपने कहा सर ई ए आप लिख सकते हो V plus of I A R A plus of R S E plus of V B D. दोनों फॉर्मेट में लिख दिया हूं ताकि आप कहीं पे भी चूक ना जाएं, ठीक है। बहुत तगड़ा सर। अब यार एक काम करते हैं, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं आर्मेचर पावर ई ए आई ए की। यहां तक सबको क्लियर है क्या? यहां तक सबको क्लियर है क्या? एकदम हंड्रेड परसेंट। बहुत बढ़िया सर, यहां तक क्लियर है। अब आ जाइए हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा ई ए आई ए बैलेंस की। आपने बोला सर पावर बैलेंस हमको यहाँ नजर आ रहा है, जैसे ही मैं ई ए आई ए लिख देता हूं ना, अपने आप ये पूरी इलेक्ट्रिकल एनालिसिस कंसीडर हो जाती है। कैसे? V plus of I A R A plus R S E plus of V B D. अब इसका आई ए से अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो आप बोलोगे सर हर जगह आई ए से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये इक्वेशन लिख सकता हूं। यस सर। अब कहा यार आई ए और I L तो सेम ही है सर, तो ये वी आई एल हो गया, ये I A square R A लिख दो सर, आई ए और I S C same है sir, so I S C square R S C लिख दो सर, फिर V B D into I A लिख दो। आपने कहा सर कंप्लीट इलेक्ट्रिकल एनालिसिस हो गई यार सर, हमको बस ई ए आई ए का ध्यान देने की जरूरत थी। क्या मेरी बात क्लियर है? जी सर। अच्छा, अगर कभी मुझे जनरेटर में रोटेशनल लॉसेस बता दे रेटेड स्पीड पे, तो जनरेटर जनरली रेटेड स्पीड पे ही घुमाते हैं, और इनपुट पावर दी हो मैकेनिकल, तो यार मैं यहां से हटा के क्या निकाल लूंगा? पीए निकाल लूंगा। पीए निकल गया तो ई ए आई ए मिल गया। क्या मेरी बात क्लियर है? हो सकता है तुम्हें जनरेटर का टर्मिनल वोल्टेज भी दे दिया हो, लेकिन तुम्हें आईए ना दिया हो। तुमने कहा सर हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी यार सर, ये वाली इक्वेशन में उठा के हम आईए से मल्टीप्लाई कर दिए, काम खत्म सर, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी, सॉल्व कर लेंगे। क्या मेरी बात क्लियर है? बहुत तगड़ा। आपने कहा कंप्लीट इलेक्ट्रिकल एनालिसिस मिल जाती है सिर्फ ई ए इंटू आई ए करने से, सिर्फ ई ए इंटू आई ए करने से, ठीक है जी सर।
अब यार मैं बात कर लेता हूं काउंटर टॉर्क की भी, बहुत ध्यान देना। ये वाली मशीन बहुत ज्यादा अच्छी मशीन है, इतनी अच्छी मशीन है कि इससे ट्रेन चलाते थे पहले, अब तो इंडक्शन से चलाते हैं, लेकिन पहले किससे चलाते थे? इसी से चलाते थे। अभी भी हमारे यहाँ जो रेलवे सिस्टम है उसमें हम लोग डीसी सीरीज मोटर यूज करते हैं। अब मोटर सीरीज क्यों यूज करते हैं बहुत जल्दी आपको समझाने वाला हूं। आपने कहा सर यहां पे हम लोगों को जनरेटर आपने बताया, इसके बाद पांचवा हो गया था ना कंक्लूजन, पांचवें के बाद छठवां कंक्लूजन लिख देता हूं, काउंटर टॉर्क। अब ये काउंटर टॉर्क क्या है sir? Counter torque basically electromagnetic torque होता है। यार जनरेटर खरीद के लाओगे तो ऐसा तो है नहीं कि सप्लाई से सप्लाई पे रखोगे ही नहीं। भाई जनरेटर खरीद के लाए और ऐसे घुमा रहे, खुश हो रहे हैं, जनरेटर है जनरेटर, ऐसा थोड़ी होगा यार। जाहिर सी बात है जब तुम यहां लोड लगाओगे, इसी पर्पस के लिए खरीद के लाए हो तो लोड तो लगाओगे ना। यस सर। जब मैं लोड लगाऊंगा सर तो करंट बहेगी। यस सर। जब करंट बहेगी सर तो यहां पर ये फील्ड स्ट्रांग होगी और साथ साथ ये वाली जो करंट है उसको इसे नॉर्थ और इसे साउथ बनाएगी। जी सर। तो ये वाला जो साउथ है वो इधर वाले नॉर्थ की तरफ अट्रैक्ट होगा। जी सर, जो कि मुझे घुमाने से रोकेगा। तो ये वाले टॉर्क को हम लोग क्या नाम देते हैं यार? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क। तुमने कहा सर जितना ज्यादा लोड बढ़ाएंगे उतनी ज्यादा करंट बढ़ेगी। यस, ये वाले जनरेटर में समझना, जितनी ज्यादा करंट बढ़ेगी सर फील्ड भी उतना स्ट्रांग होगा और आर्मेचर का पोल भी उतना स्ट्रांग होगा, यानी काउंटर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क भी उतना ही हाई होता चला जाएगा। यस, बहुत तगड़ा। आपने कहा सर यहां तक आपकी बात समझ में आई। तो काउंटर टॉर्क क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क है यार। क्या होता है सर? आर्मेचर पावर E A I A by omega M, E A का पता है K dash phi omega M into I A by omega M. कोई भूल ना जाए इसके लिए बार बार लिख देता हूं मैं। काउंटर टॉर्क हो गया K dash phi into I A, याद रहेगा सर, कहीं कोई समस्या नहीं है। चलो बीच बीच में फ्लो फ्लो में हो जाता है, ठीक है क्या? यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं सर? बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। हम लोगों को ना voltage buildup in series generator समझा दो। तो दो पॉइंट मैं तुम्हें समझा चुका हूं। पहला पॉइंट मैंने तुम्हें समझाया था कि must have some residual flux and correct connection of field winding with armature winding so that field flux is in the direction of residual flux. ये एक पॉइंट, ये एक्चुअली दो पॉइंट है जिसको एक में करके लिख दिया हूं। So must have some residual flux, और रेसिडुअल फ्लक्स होने के साथ साथ क्या होना चाहिए sir? Correct connection of field winding with armature winding so that field flux is in the direction of residual flux for the given direction of rotation. क्या यहां तक मेरी बात क्लियर है? जी सर, ये सेकंड नंबर पॉइंट क्लियर है। अच्छा, ये फर्स्ट नंबर पॉइंट क्या लिखा है सर? इसमें लिखा है series generator cannot build up any voltage without load. ये क्या चीज लिखा हुआ है सर?
सर ये समझना बड़ा आसान है। समझो सर कि सीरीज जनरेटर है, अभी अभी आपने हम लोगों को इलेक्ट्रिकल मॉडल सिखा दिया है तो आप बना सकते हो सर ये। मान लो सर ये सीरीज जनरेटर है, ठीक है, यस सर। अब सीरीज जनरेटर है और आपने कहा सर ये हमारा आर एस सी हो गया, और आपने कहा सर टर्मिनल पे कोई वोल्टेज नहीं लगाते, ठीक है, ना लगाओ, मतलब टर्मिनल पे कोई लोड नहीं लगाते, ठीक है, और इसको घुमाना चालू कर देते हैं, तो घुमा रहे, टर्मिनल पे कोई लोड नहीं लगाया, तो टर्मिनल पे कोई लोड नहीं लगाया तो लोड करंट क्या हो जाएगी सर, लोड करंट हो जाएगी जीरो, अगर टर्मिनल पे कोई लोड नहीं लगाया। अच्छा लोड करंट ही क्या है, लोड करंट ही क्या है सर, फील्ड करंट है। लोड करंट ही क्या है सर, फील्ड करंट है। तो अगर लोड करंट जीरो होगी तो फील्ड करंट क्या हो जाएगी सर, जीरो रहेगी। अगर फील्ड करंट ही नहीं होगी तो फ्लक्स क्या बना रह जाएगा, रेसिडुअल फ्लक्स, और रेसिडुअल फ्लक्स पे वोल्टेज रेसिडुअल ही बना रह जाएगा। तो आपने कहा सर हम ये कह सकते हैं क्या कि हमारा सीरीज जनरेटर कोई वोल्टेज बिल्डअप नहीं करेगा अगर आपने लोड नहीं लगाया तो। जी सर, तो हमको सीरीज जनरेटर के लिए ये खास बात याद रखनी है, जबकि ऐसा शंट और कंपाउंड के केस में नहीं होता। तो ये एक्सेप्शन है जो सिर्फ सीरीज में होता है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं हम लोग थर्ड पॉइंट की, R A plus R S C plus R L should be less than critical value for given speed of rotation. आपने कहा सर मान लीजिए हम यहां पर वोल्टेज बिल्डअप देखने की कोशिश कर लेते हैं फटाफट। सर ये हमारे पास हो गया I F field current, ठीक है, यस सर, जो कि I S C है यहाँ पे फील्ड करंट, और हमारा ओपन सर्किट वोल्टेज यानी मैं ई ए की बात कर लेता हूँ। सर इंड्यूस्ड ईएमएफ तो यहाँ है ही नहीं, हाँ टर्मिनल वोल्टेज की बात करो सर, तो चलो टर्मिनल वोल्टेज we की बात कर लेता हूँ, ठीक है क्या, जी सर। अच्छा जरा ध्यान से देखना बेटा, आपने कहा सर, बहुत ध्यान दीजिएगा, आपने कहा सर यहां पर जो वोल्टेज है वो तभी आएगा जब आप लोड लगाओगे, अगर लोड नहीं तो वोल्टेज पॉसिबल नहीं है, यानी लोड लगाना पड़ेगा। हाँ अब जब लोड लगाते हैं तो यहां समस्या है, यूजर सोचता है हमारा जितना मन करेगा हम उतना लोड लगा देंगे, यूजर सोचता है हमारा जितना मन करेगा हम उतना लोड लगा देंगे, पर क्या यह बात सही है? अब अगर हम जितना मन चाहे उतना लोड लगाए तो गड़बड़ हो जाएगा। क्यों सर, जरा समझिएगा। मान लीजिए, मान लीजिए हमारा रेसिडुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा, आपने बोला सर रेसिडुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ हो जाएगा, ध्यान देंगे सभी लोग, रेसिडुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ हो जाएगा sir K dash phi residue into omega M. जी सर, जो कि किसके बराबर हो जाएगा sir, I A R A plus R S E plus R L के। बहुत तगड़ा। आपने कहा सर यार मान लो हमारे पास R A plus R S C plus R L है, ये R A plus R S C plus R L है, ये R A plus R S C plus R L है। ये हम कितना तेज घुमा रहे हैं, रेटेड से, रेटेड स्पीड से घुमा रहे हैं। तो सर यहां पर रेटेड स्पीड पे घुमा रहे हो तो यहां पर जो आपको मिल रहा है वो रेसिडुअल फ्लक्स मिल रहा है। जी सर, तो आप ई रेसिड्यू कह के दिखा दो, ये ई रेसिडुअल कह देता हूं, जो कि किसके बराबर है, K dash phi residue omega M. आपने बोला sir E residue upon R A plus R S C plus R L किसके बराबर हो जाएगा, आई एस सी वन के बराबर हो जाएगा। अगर फील्ड करंट आपकी आई एस सी वन हो जाएगी, जब आप घुमा रहे हो रेटेड स्पीड से, तो फील्ड करंट अगर आपकी आई एस सी वन हो गई तो आपने बोला सर इसकी वजह से क्या होगा, हमारा फ्लक्स राइज कर जाएगा, क्योंकि फ्लक्स प्रोपोर्शनल है आई एस सी के, तो आई एस सी के बढ़ने के कारण हमारा फ्लक्स बढ़ जाएगा। आपने कहा लेट कर लेते हैं कि हमारा जो नया फ्लक्स है वो हो गया पुराना residual flux plus phi one. जहां फाई वन क्या है, फाई वन को दिखाने के लिए मैं यहाँ पे ऐसे दिखा देता हूँ कि फाई वन जो है वो है हमारा इक्वल्स टू के, फाई वन जो है वो है हमारा function of N S C I S C. Yes sir, तो इस हिसाब से आपने बोला सर I S C one पे, I S C one पे हमारा क्या बढ़ जाएगा, फ्लक्स बढ़ जाएगा। फ्लक्स बढ़ जाएगा तो क्या होगा सर, सेम फ्लक्स पे अगर हम ओमेगा एम से घुमा रहे हैं तो सर अगर फ्लक्स बढ़ गया तो इंड्यूस्ड ईएमएफ बढ़ जाएगा। आपने बोला सर इंड्यूस्ड ईएमएफ बढ़ के हो जाएगा ई ए वन, जहां ई ए वन क्या है, ई ए वन क्या है, आपने बोला sir K dash phi phi nu into omega M. बहुत तगड़ा। और ये किसके बराबर है, अगर मैं निगलेक्ट कर दूं थोड़ी देर के लिए एल ए और आर ए, ठीक है, तो आप बोलोगे सर ये हमारा फील्ड के करंट के चेंज पे निर्भर कर रहा है। यस सर, तो ये हो जाएगा L F D I S C by D T. क्यों, समय के साथ में आपकी क्या बदल रही है, फील्ड करंट। तो फील्ड करंट में अगर चेंज आया है तो यहां पे क्या होगा, D I S C by D T plus of, आपने बोला सर हमारे पास आ जाएगा I S C R A plus R S C plus R L. बोलो सभी लोगों को ये बात समझ में आई? यस सर। यानी कहने का अर्थ ये हुआ सर कि I S C one पे ही जो हमें ज्यादा फ्लक्स दिख रहा था वो हमें नजर आ गया कि उसकी वजह से ईएमएफ कहां आएगा। क्या इग्नोर कर दिया आपने, कहा सर हमने निग्लेक्ट कर दिया एल ए और R A on Neglecting R A and L A, ठीक है क्या? यानी आर्मेचर का रेजिस्टेंस और आर्मेचर का इंडक्टेंस निगलेक्ट कर दिया। क्यों सर? क्योंकि आर्मेचर का इंडक्टेंस बहुत कम होता है और फील्ड वाइंडिंग में मैक्सिमम जो फ्लक्स प्रोड्यूस होता है that is because of the field winding. Field is the strongest magnet, ठीक है सर। फिर उसके बाद सर इस पर्टिकुलर ईए पे फिर करंट चेंज हो जाएगी। यार जब करंट चेंज होके I S C to होगी तो यहाँ इंड्यूस्ड ईएमएफ हमारा ई ए टू मिल जाएगा, बहुत तगड़ा सर। फिर करंट बदल जाएगी, जब जब करंट बदलेगी आपने बोला सर हमारा ईएमएफ चेंज हो रहा है। थोड़ी देर बाद फ्लक्स क्या हो सकता है, सैचुरेट कर जाए, तो जब सैचुरेट कर जाएगा तब क्या होगा? आपने बोला सर जैसे ही सैचुरेट कर जाएगा उसके बाद अब ये इंक्रीमेंट होना बंद हो जाएगा। यस, तो आपने बोला सर अगर हम देखें तो हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ कैसा हुआ है, हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ हुआ है कुछ इस टाइप से। आपने कहा सर हम यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ हुआ है कुछ इस टाइप से। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। क्या मेरी बात क्लियर है? Yes sir. रेटेड, आपने बोला सर ये हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ हुआ, अगर हमने इसको किससे घुमाया, रेटेड स्पीड पे घुमाया तब, ठीक है। एन वन क्या है, रेटेड स्पीड मान लिया। आपने कहा सर अगर मान लीजिए मैं field armature resistance along with a series field winding plus load resistance बढ़ा देता हूं, बहुत हाई रेजिस्टेंस से चालू करता हूं, तो क्या होगा? अगर आपने बहुत हाई रेजिस्टेंस रखा तो ध्यान दीजिए क्या होगा। आपने बोला सर अगर आपने बहुत ज़्यादा हाई रखा रेजिस्टेंस तो ये लो सर कुछ भी इंड्यूस्ड ईएमएफ नहीं होगा। ये हमारा है R A plus R S C plus R L, ठीक है, ये टू मान लेते हैं, ये वन सफिक्स है। तुमने कहा सर इसकी कोई क्रिटिकल वैल्यू भी होगी? यस, तो क्रिटिकल वैल्यू को यहाँ पे येलो से दिखा देते हैं। आपने बोला सर ये हमारी क्रिटिकल वैल्यू के लिए हो गया R A plus R S C plus R L, ठीक है, ये हो गया R A plus R S C plus R L critical. क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। अब देखो यार आर ए और आर एस सी तो बदलता नहीं है, यहाँ पे बेसिकली लोड रेजिस्टेंस को एनालाइज करना जरूरी हो जाता है। मेरी बात क्लियर है क्या? यस सर। ये थोड़ा सा ठीक कर देता हूँ ताकि थोड़ा उसके जैसा दिखे, ठीक है। आपने कहा सर यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ हमारा जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो कुछ ऐसा मिल रहा था, इस वाले पे ये मिल रहा था, फिर इस पे ये मिल रहा था, फिर इस पे ये मिल रहा था।
क्लियर है क्या? आपने कहा सर बहुत बढ़िया तरीके से ये समझ में आया, मैं इसको रिलेट भी कर पा रहा हूं शंट जनरेटर से। सो वोल्टेज बिल्डअप की ये जो कंडीशन है कि R A should be less than R A plus R S C plus R L should be less than critical value, ये क्या सभी को समझ में आया है? यस सर, ये थर्ड वाला जो पॉइंट है वो अब हम लोगों को समझ में आ गया। ऐसा नहीं कि बहुत हाई लोड रेजिस्टेंस लेके चालू कर दोगे और वोल्टेज बिल्डअप होगा। क्लियर है क्या? यस सर। इसके बाद आ जाते हैं फोर्थ पॉइंट पे, speed should be more than critical speed for given value of R A plus R S C plus R L. अब मान लो अगर तुमने इस रफ्तार ही कम कर दी, तुमसे कहे 1500 आरपीएम पे घुमाओ और तुम घुमा रहे हो 10 आरपीएम पे और कह रहे हो वोल्टेज नहीं आ रहा, तो यार अगर तुम कम आरपीएम पे घुमाओगे तो रेसिडुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ अफेक्टेड होगा। यस सर, क्योंकि ई रेसिड्यू होता है K dash phi into omega M. अगर ओमेगा एम रेटेड से कम है तो उस कंडीशन में क्या होगा? आपने बोला सर सब कुछ वैसा ही होगा, अगर ओमेगा एम कम है तो सेम फ्लक्स पे ईएमएफ भी कम आएगा। बहुत बढ़िया, ये N2 स्पीड है जो N1 से कम है। अब आपने कहा सर अगर मान लीजिए हमने given value of R A plus R S C plus R L, ये आपका आ, सबसे छोटा है, इससे बड़ा आपका क्रिटिकल वाला है और उससे बड़ा आपका R A plus R R S C plus R L two है। आपने बोला sir for a given value of R A plus R S C plus R L, अगर हमारी स्पीड जो है वो लेस देन क्रिटिकल स्पीड है for given value of R A plus R S C plus R L, तब भी ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सर इस कंडीशन में हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ बहुत change in field current negligible हो रहा है। तो अगर change in field current negligible हो रहा है तो ये रेसिडुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ ही होता हुआ रह जाएगा। क्या ये बात आपको सभी को समझ में आई है? बहुत अच्छे से बताइएगा बेटा, इस टॉपिक पे क्वेश्चन पूछ सकता है क्योंकि देखो फील्ड वाइंडिंग वाला और करेक्ट पोलैरिटी वाला पूछा जा चुका है, लेकिन ये R A plus R S C plus R L और क्रिटिकल स्पीड वाला अभी बचा हुआ है गेट में, तो ये पूछ सकते हैं, बहुत ध्यान रखिएगा। समझ में आया क्या ये पांचों पॉइंट? यस सर। पांच पॉइंट कैसे कह रहे हो सर? पहला पॉइंट तो series generator can not build up any voltage without load. दूसरा, must have some residual flux, correct connection of field winding with armature winding so that field flux is in the direction of residual flux. So must have some residual flux, एक पॉइंट ले ले रहा हूं, correct connection of field winding with armature winding so that field flux is in the direction of residual flux, ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा, R A plus R S C plus R L should be less than critical value for given speed of rotation. चौथा, speed should be more than critical value for given value of R A plus R S C plus R L. बोलो मेरी बात यहां तक क्लियर है सभी को? आगे बढ़ जाऊं? जी सर, आ जाओ हम बात कर लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सीरीज जनरेटर। जब भी मैं जनरेटर की कैरेक्टरिस्टिक बनाने की बात करता हूं तो ये चीज फिक्स है, मैं हमेशा जनरेटर को रेटेड स्पीड पे घुमाऊंगा। जी सर, और terminal voltage is the final dependent parameter. तो दो तरह की जनरेटर की कैरेक्टरिस्टिक होती है, इंटरनल और एक्सटर्नल, इंटरनल और एक्सटर्नल। जी सर, तो चलो यहां फटाफट समझ लेते हैं जरा कैरेक्टरिस्टिक।
इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक किसके किसके बीच होती है? ईए और आईए के बीच में। और एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक किसके किसके बीच में होती है? तो सर टर्मिनल वोल्टेज और लोड करंट के बीच में। तो यहाँ तो आईए ही आईएल है, समस्या ही खत्म हो गई। जी सर, आपने कहा सर सबसे पहले यहाँ पर हमारा जो सीरीज जनरेटर है उस पर लोड बढ़ा के देख लेते हैं। तो हमारा सीरीज जनरेटर कैसा होता है? ये रहा मान लो लोड, ठीक है जी सर, और ये हमारा सीरीज जनरेटर। जी सर, हम सीरीज जनरेटर पे ना लोड बढ़ा के देखने वाले हैं। ये आरएल हो गया, टर्मिनल वोल्टेज वी हो गया, ये induced EMF, R A, R S C, यहाँ पे जो करंट है वो लोड करंट, और यही करंट हमारी आर्मेचर करंट है। बहुत बढ़िया सर। तो आप क्या करने वाले हो सर? हम आर्मेचर, हम लोड करंट बढ़ाने वाले हैं। लोड करंट क्या होती है? V by R L. तो सर आर एल को कम करते हैं ताकि लोड करंट बढ़ाएँ, ठीक जी सर। हम जितना ज़्यादा आर एल को घटाते जाएँगे लोड करंट बढ़ती जाएगी। भाई यहाँ का वोल्टेज डिवाइडेड बाय इंपीडेंस, ये तो करंट होने वाली। आपने कहा सर लोड करंट बढ़ाई तो इसका असर क्या पड़ा? यार सर लोड करंट ही सीरीज फील्ड वाइंडिंग करंट है। यस सर, और लोड करंट ही आर्मेचर करंट है। तो इसका सबसे पहले जो असर देखने को मिला वो हमको सीरीज फील्ड वाइंडिंग करंट पे देखने को मिला, क्योंकि लोड करंट ही हमारी आर्मेचर करंट है और यही हमारी सीरीज फील्ड वाइंडिंग करंट है। तो मैंने कह दिया अगर हमने आईएल बढ़ाया तो इसका असर हमें क्या मिला? आईएससी बढ़ गई। जी सर, आईएससी बढ़ी तो इसका इफेक्ट फ्लक्स पे पड़ेगा, क्योंकि फ्लक्स फंक्शन होता है एनएससी आईएससी का। जी सर, तो अगर आईएससी बढ़ी है तो फ्लक्स बढ़ेगा सर। जी सर, अच्छा फ्लक्स अगर बढ़ा है तो इसका असर सर हमें देखने को मिलेगा, बढ़े हुए फ्लक्स का असर सर हमें देखने को मिलेगा ईए पे, क्योंकि ईए होता है K dash phi into omega. तो अगर फ्लक्स बढ़ा है सर तो इसका मतलब हुआ ईए बढ़ेगा। अच्छा ईए बढ़ गया, अब टर्मिनल वोल्टेज भी होता है EA minus of IA R A plus R S C. Ji sir, I A R A plus R S C. आप माइनस में वीबीडी भी लिख सकते हैं अगर ब्रश ड्रॉप कंसीडर कर रहे हैं तो। आप ब्रश ड्रॉप अगर निगलेक्ट कर रहे हैं तो वीबीडी मत लिखिए, ठीक। चलिए मैं एक बार बिना ब्रश ड्रॉप के भी लिख देता हूं ताकि आपको समस्या न रहे। यहां पे मैं ब्रश ड्रॉप को निगलेक्ट कर दिया, ऑन नेग्लेक्टिंग ब्रश ड्रॉप, ताकि आपको जब भी रिवीजन करोगे आपके दिमाग में रहेगा brush drop, on neglecting brush drop, ठीक है क्या जी सर। तो दो एक्सप्रेशन आपके दिमाग में आने के लिए मैंने बस कर दिया। आपने बोला सर आईए क्या हो रहा है यार, बढ़ रहा है, और ये क्या हो रहा है सर, बढ़ रहा है। अब ये दोनों बढ़ रहा है तो टर्मिनल वोल्टेज का क्या होगा सर? टर्मिनल वोल्टेज का क्या होगा ये तो समझ में नहीं आ रहा है। हाँ आप जरा ध्यान दीजिएगा। आपने कहा सर मान लीजिए रेसिडुअल फ्लक्स था, रेसिडुअल फ्लक्स से फ्लक्स दुगुना हुआ तो क्या असर पड़ेगा? रेसिडुअल फ्लक्स से जब फ्लक्स डबल हुआ तो आपने बोला सर इंड्यूस्ड ईएमएफ भी लगभग डबल हो जाएगा। जी सर, रेसिडुअल फ्लक्स से फ्लक्स डबल हुआ तो इंड्यूस्ड ईएमएफ भी डबल हो जाएगा।
2024 third year aspirant which batch to join? Uh, if you are comfortable in Hindi you can join Parakram batch. Parakram और कौन सा चल रहा है? ल-, uh, Parakram batch, uh, या फिर आप अगर if you are, uh, not comfortable in Hindi then better to go by the English batch. Okay, so दोनों बैचेस अवेलेबल है 2024 के लिए, आप देख लीजिए। Both the batches are available, you can choose as per your, uh, हाँ willingness which year you are going to be appear. See, आपने बोला सर यहां तक तो आपकी बात हम लोग समझ गए बहुत तगड़े से। अब जरा यहां पे देखिएगा, EA बढ़ रहा है और IA बढ़ रहा है। फ्लक्स, अगर मैं IA की बात करूं तो मान लो IA तुम्हारा पहले जीरो था, जीरो से वन एम्पियर हुआ। So increment in IA is negligible. However if the flux is residual and flux twice, flux will become twice, it means EA will become two times. Yes sir. So it means increment in EA is more comparative to increment in IA RA plus RSC for lower values of IA. जब IA की वैल्यू छोटी थी तब IA RA plus RSC drop के इंक्रीमेंट से ज्यादा इंक्रीमेंट हुआ EA में, मतलब आपको EA कैसा दिखाई दिया? बढ़ता हुआ। यस सर, EA मुझे बढ़ता हुआ दिखाई दिए। ये रेसिडुअल इंड्यूस्ड मैं बना लेता हूं, यहां से आपने कहा सर ये बढ़ता हुआ दिखाई दिया, बहुत तगड़ा, ठीक है सर। और फिर उसके बाद सर ये EA हो गया बढ़ता हुआ। अगर हम देखें open circuit, open circuit characteristic बनाने के लिए फील्ड वाइंडिंग को सेपरेटली एक्साइटेड की तरह करके चला देते हैं। जी सर, हम टर्मिनल वोल्टेज की बात कर रहे हैं, तो चलिए टर्मिनल वोल्टेज को मैं यहाँ से शुरुआत करा देता हूँ। आपने बोला सर टर्मिनल वोल्टेज जो है ना वो हमेशा जीरो से शुरू हो रहा है, क्यों? क्योंकि सर अगर मान लीजिए आपका EA है भी, तो चूंकि यहाँ पर अगर RL की बात करें तो हमारा एक ड्रॉप हो रहा है IA RA plus RSC, ठीक है, और IA RA plus RSC residual के बराबर है, तो टर्मिनल वोल्टेज जीरो रहेगा। अब हमारा पहले वोल्टेज बढ़ना चालू हुआ, फिर sir lower values of IA पे पहले वोल्टेज बढ़ेगा, फिर कहां पहुंच गया sir? Higher values of IA पे आ जाते हैं। हायर वैल्यूज ऑफ IA पे फ्लक्स क्या होने लगेगा? सैचुरेट, फ्लक्स कोर सैचुरेट होने लगेगा। कोर सैचुरेट होने लगेगा तो इंड्यूस्ड ईएमएफ भी सर हमारा जीरो की, आ, मतलब कांस्टेंट होने लगेगा, टर्मिनल वोल्टेज कांस्टेंट होने लगेगा। टर्मिनल वोल्टेज तो कांस्टेंट होने लगा जी सर, टर्मिनल वोल्टेज कह रहा हूं, इंड्यूस्ड ईएमएफ तो कांस्टेंट होने लगा जी सर, ये ओसीसी है ना, इंड्यूस्ड ईएमएफ तो हमको सर कांस्टेंट की तरफ दिखाई देना स्टार्ट कर देगा इंड्यूस्ड ईएमएफ, है ना जी सर। लेकिन अगर हमारा EA बढ़ना बंद हो जाए और IA की वैल्यू बढ़ा रहे हो तो IA RA plus RSC drop बहुत ज्यादा होगा और इस वजह से there will be a sudden fall. This is almost a constant current zone.
कांस्टेंट करंट जोन, ठीक है क्या। अब आपने कहा सर ये वाला रीजन कौन सा है, इसको हम लोग बोलते हैं बूस्टर रीजन। बूस्टर जोन में क्या हो रहा था सर, बूस्टर जोन में सर हमारा ईए डोमिनेट कर रहा था आईए आरए प्लस आरएससी के कंपेरेटिवली, और कांस्टेंट करंट जोन में आईए आरए प्लस आरएससी डोमिनेट कर रहा था क्योंकि हमारा ईए बढ़ना बंद हो गया था because of saturation of the core. क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। तो हमारा जो मिल रहा है EA versus IA, sorry V versus IL curve, V versus IL curve वो कैसा मिल रहा है? आपने बोला sir V versus IL curve जो आपको दिखाई दे रहा है ना, वो हमें, हाँ जी सर, पहले बढ़ता हुआ बूस्टर जोन में और फिर अचानक से जीरो होता हुआ नजर आ रहा है, almost a constant current zone. ये वाले जोन को हम लोग कभी यूज नहीं करते, क्यों? बिकॉज अगर आपका लोड आपके बढ़ाने पे, मान लो लोड आप बढ़ा रहे हो और लोड बढ़ाने पे वोल्टेज बढ़ता जा रहा है तो भाई बड़ा डेंजरस है। दूसरा, फॉर पैरेलल ऑपरेशन हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है, for any, any machine to operate successfully generator must have some drooping characteristic. यहाँ बूस्टर कैरेक्टरिस्टिक है तो इसलिए जनरली बूस्टर को हम लोग एज अ सप्लाई यूज नहीं करते। बट इसका एक और यूज है, क्या? डीसी ट्रांसमिशन के टाइम पे जब वोल्टेज ड्रॉप हो रहा हो तो बीच-बीच में हम क्या लगा दें, ये बूस्टर जनरेटर लगा दें, तो वो वोल्टेज वापस से राइज करके और ट्रांसमिशन लाइन के वोल्टेज को बनाए रखेगा, डीसी ट्रांसमिशन वाले, ठीक है। यस सर। अब ये कांस्टेंट करंट जोन जो है that is most suitable for the arc welding, ठीक है क्या? यस सर। ये तो हो गया हमारा इंटरनल, एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक। अगर इंटरनल की बात करें तो internal sir same as OCC मिलेगा, internal sir same as OCC मिलेगा, ई रेसिड्यू से स्टार्ट होगा, ई रेसिड्यू से स्टार्ट होगा और ये हमारा बढ़ता चला जाएगा, ठीक है क्या? यस सर, बहुत तगड़ा। तो आपने बोला सर ये हमारा इंटरनल हो गया, इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक, इंटरनल का मतलब E A versus I A, internal characteristic हो गया, और दूसरा एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक। दोनों समझ आया? बोलिएगा फटाफट सभी लोग, एक बार जल्दी से बता दीजिए। जी सर। अब यार देखो जनरेटर के ज्यादा क्वेश्चंस आते नहीं, क्यों नहीं आते सर जनरेटर पे ज्यादा क्वेश्चन? कि सीरीज जनरेटर पे ना पैरेलल ऑपरेशन में तो क्वेश्चन बन जाते हैं, बूस्टर रीजन के लिए जनरली क्वेश्चन नहीं बनाते, ठीक है। सीरीज में पूछने के लिए मोटर बड़ी खास हो जाती है, क्योंकि सीरीज मोटर अपने आप में बहुत ज्यादा जबरदस्त मोटर है, ठीक। चलिए सीरीज मोटर से पहले एक बार जल्दी से रिपीट कर देता हूं, याद याद क्या क्या रखना है। Constant current zone is suitable for arc welding. So DC series generator में जो कांस्टेंट करंट रीजन है वो सुटेबल होता है आर्क वेल्डिंग के लिए। Series generator is not suitable for local supply system, local supply system के लिए यूज नहीं किया जाता because booster and constant current zone.
तीसरा हो गया series generator is commonly used as a boosters on DC feeders and constant current zone is suitable for arc welding. तो याद रखना बहुत आसान है। यस सर, आपने हम लोगों को बूस्टर के बारे में बता दिया, कांस्टेंट करंट जोन के बारे में बता दिया और साथ ही साथ ये भी बता दिया कि it is not suitable for local supply. बहुत तगड़ा। अब आ जाते हैं यार मोटर पे। मोटर बड़ी खास है, ऐसा कोई घर नहीं जहां पे डीसी सीरीज मोटर यूज ना की जा रही हो। आपने कहा सर क्या बात कर रहे हो, हमारे यहां तो नहीं यूज की जा रही, करी जा रही है, थोड़ा मॉडिफाई करके यूनिवर्सल एसी सीरीज के नाम से यूज की जा रही है। आपने कहा सर अच्छा ये भी बात हो सकती है, हाँ तो आ जाओ देखते हैं, बहुत तगड़ी मोटर है, इसके बारे में तो सीखने में मजा आएगा सर। हाँ बहुत तगड़ी मोटर है, इसके बारे में सीखने में आपको हंड्रेड परसेंट मजा आएगा। डीसी सीरीज मोटर खरीद के लाए, यहां जोड़ दी सप्लाई, ठीक जी सर। जैसे ही सप्लाई जोड़ी दंदनाते हुए करंट यहां पे भागी, यस सर। और मान लेते हैं ये वाला हमारा कनेक्टेड है इससे, ठीक है, और ये वाला कंडक्टर हमारा कनेक्टेड है इससे, ठीक है। तो आपने बोला सर ये दंदनाते हुए करंट यहां से भागी थी, ये करंट हमारी कॉम्यूटेटर सेगमेंट से होते हुए यहाँ पे क्या हो जाएगी, इनवर्ड, कॉम्यूटेटर से कॉइल की तरफ जाएगी और फिर यहाँ से बाहर आएगी और यहाँ से बाहर आके इधर की साइड में आ जाएगी, ठीक है क्या, यस सर। और ऐसे बहती हुई करंट अपना पूरा पाथ कंप्लीट कर ली। आपने कहा सर करंट बही, यस सर। तो यहां पर सर जब करंट बही तो उसने क्या बनाया, नॉर्थ बनाया यार, राइट हैंड ग्रिप रूल से नॉर्थ बना और ये साउथ बना, मैग्नेट बन गया, फील्ड बन गई, यस सर। अच्छा जब आर्मेचर में करंट बही तब सर, आर्मेचर में जब करंट बही तो राइट हैंड ग्रिप रूल के हिसाब से करंट अगर कंडक्टर में अंगूठे की दिशा में है तो राइट हैंड कर्ल की डायरेक्शन में फील्ड है सर, यहां नॉर्थ और यहां साउथ आया, बहुत तगड़ा। बोलो यहां तक मेरी बात क्लियर है? अरे सर दो मैग्नेट और इनमें कैसा लगेगा फोर्स, अट्रैक्टिव, यस सर। आपने बोला सर ये वाला जो साउथ है ना, ये वाला जो साउथ है ना वो इस वाले नॉर्थ की तरफ भागेगा, बहुत तगड़ा, और ये वाला नॉर्थ जो है वो इस वाले साउथ की तरफ भागेगा, यहां इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क आया, ठीक है क्या, यस सर। हमको पता है कि कॉम्यूटेटर जो है वो रोटर के फील्ड को हमेशा ऐसे ही बनाए रखेगा, चाहे रोटर की कोई भी पोजीशन हो, कंडक्टर कहीं भी जाए, जी सर। तो इस हिसाब से आपने बोला सर हमारी मशीन इस डायरेक्शन में चालू हो जाएगी। किस डायरेक्शन में चालू हो गई ये मशीन, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। चलिए यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क दिखा देते हैं और मशीन मान लीजिए ओमेगा एम की रफ्तार से चालू हो गई। यहाँ आपने कहा सर रोटेशनल लॉसेस हटा दो तो फिर जो आपको मिलता है वो हो जाता है shaft torque, yes sir, shaft torque, yes sir. और कोई भी मोटर का काम है किसी न किसी लोड को घुमाना, तो इसका मतलब है जो लोड टॉर्क होगा वो ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा शाफ्ट टॉर्क के, यस सर।
यहां तक आपको समझ आया? जी सर। आपने कहा सर मुझको ना आर्मेचर पावर भी नजर आई, ये इंटू आई ए, या आप इसको लिख दो टॉर्क इंटू ओमेगा एम, ठीक है क्या? जी सर, बहुत तगड़ा यार। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ। नहीं है सर। आपने कहा सर इस मशीन की खास बात बताओ। तुमने कहा सर ये वाले लोड लगाओ। लोड में क्या लगाओ? सर आपकी मर्जी है, लोड लगाओ आप इस पर। कितना लगाऊं सर? आप ना इस पे ना आ, मैं चाहता हूं कि मैं ना इस पे इतना लोड लगाऊं कि ये मशीन घूम ना पाए। ठीक है, लगा के देख लो, मशीन जल जाएगी। क्यों सर? सर अगर मैं यहाँ पे लोड लगाऊंगा, डीसी सीरीज मोटर को पकड़ने की कोशिश करूंगा तो क्या होगा? मैं अगर डीसी सीरीज मोटर को पकड़ने की कोशिश करूंगा तो क्या बढ़ेगा? लोड टॉर्क बढ़ेगा। लोड टॉर्क बढ़ेगा तो सर करंट बढ़ेगी सर, करंट बढ़ेगी सर तो ये वाला नॉर्थ साउथ और स्ट्रांग मैग्नेट बनेगा और ये वाला नॉर्थ साउथ और स्ट्रांग मैग्नेट बनेगा, क्योंकि एमएमएफ होता है एन इंटू आई। तो सर आप इसको अगर पकड़ लोगे ना तो आपका हाथ ये एकदम छील देगा, लेकिन घूम जाएगा, या तो जल जाएगा या तो हाथ छील देगा। समझ में आया क्या? आपने कहा सर ये तगड़ा है, यानी ये हमारे जनरल बोगी को भी खींच लेगा और कभी अगर मान लीजिए कम लोड भी है तब भी चलेगा, ट्रेन चलाने के लिए तो बढ़िया आइटम है। समझ में आया क्या? आपने कहा सर कोई बात नहीं बेटा। आपने कहा सर हमको यह समझ में आया कि अगर हम इस मशीन पे लोड बढ़ाते ही चले जाएं, बढ़ाते ही चले जाएं तो क्या होगा? यानी हम अगर ट्रेन चलाएं और लोगों को ट्रेन में बिठाते ही चले जाएं, बिठाते ही चले जाएं, हमारे यहाँ का जनरल बना दें, बढ़ा दो यार, ये भी मैग्नेट स्ट्रांग और ये भी मैग्नेट स्ट्रांग होता ही चला जाएगा, या तो मशीन जल जाएगी या चालू हो जाएगी। तुमने कहा सर ये तगड़ी मोटर है, इसीलिए हम लोग इस मोटर को ज्यादा प्रीफर करते हैं। आपने कहा सर बहुत तगड़ा। समझ आया? खास बात समझ आई सीरीज की? फील हुआ कि नहीं? हाँ जी सर, ये शंट में नहीं था। शंट में आर्मेचर फील्ड वीक होती है, जब लोड बढ़ाते हो तो आर्मेचर फील्ड थोड़ी बहुत बढ़ती है, लेकिन आपकी शंट फील्ड सेम रहती है, वो तो सप्लाई पे निर्भर करती है। यहां ये बढ़ता ही चला जा रहा है। Sir all state AEJEE batch वाला बैच लाए नहीं, अभी तो नहीं है बेटा, अभी तो गेट का बैच है, ठीक है शुभांकर जी। बट आपको यार गेट का बैच भी जितना मतलब इस समय पीडब्ल्यू ने आप लोगों के लिए जो कर रखा है उसके हिसाब से मुझे लगता नहीं कि कोई फर्क पड़ेगा। गेट का बैच भी अगर तुम ले लेते हो तुम्हारे सारे सब्जेक्ट बढ़िया हो जाएंगे। यहां तक मेरी बात क्लियर है? Yes sir. अच्छा यहां ईएमएफ भी इंड्यूस होगा। जी सर, अगर मशीन इस डायरेक्शन में घूमेगी तो ईएमएफ की पोलैरिटी क्या आएगी? यहां पे डॉट आएगी सर और यहां पे क्रॉस, ये बैक ईएमएफ कहलाएगा। यस। अब बैक ईएमएफ का मतलब क्या हुआ? डॉट का मतलब हुआ यहां पॉजिटिव और यहां नेगेटिव, ये हमारा बैक इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगा। तो अगर मान लीजिए सर हमने यहाँ पे फील्ड वाइंडिंग लगा देते, यहाँ पे अगर हमने पोटेंशियल लगाया प्लस माइनस, ठीक है। तो क्या होगा सर, करंट हमारी ऐसे जाएगी, यही करंट हमारी सीरीज फील्ड वाइंडिंग में बहेगी और यही करंट हमारी आर्मेचर करंट भी कहलाएगी। यस, अब यही करंट हमारी यहाँ पे कॉयल में, कॉयल में तो कॉयल करंट जारी है। आपने कहा सर यहाँ पे ईएमएफ इंड्यूस होगा। अब ये जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो अपोजिट पोलैरिटी का होगा, ठीक है क्या? यस सर, अगर करंट ऐसे आ रही है तो ईएमएफ की पोलैरिटी वोल्टेज ड्रॉप के रूप में दिखाई देगी। अब इसका रेजिस्टेंस अगर आर ए है, इसका आर एस सी है, तो सर हम लोग ना इस वाली मोटर का इलेक्ट्रिकल मॉडल थोड़ा ऐसा बना लेते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। आपने कहा सर ये फील्ड वाइंडिंग हो गई, आर एस सी कह दो, आर ए हो गया, यह हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ हो गया। यहाँ सर टर्मिनल वोल्टेज दिखा दो, दिखा देता हूँ, टर्मिनल वोल्टेज वी हो गया, इसकी पॉजिटिव पोलैरिटी और इंड्यूस्ड ईएमएफ की पॉजिटिव पोलैरिटी दोनों आमने सामने होनी चाहिए। यहाँ आपका इंड्यूस्ड ईएमएफ एक ड्रॉप के रूप में नजर आएगा। ब्रश ड्रॉप के लिए दो ठो ब्रश दिखा दिया हूँ यहाँ पे, कोई समस्या नहीं रही सर, ये भी समझ में आया। करंट हमारी ऐसे आएगी I L, यही करंट हमारी सीरीज फील्ड वाइंडिंग बहेगी I S C, और यही करंट हमारी आर्मेचर में एंटर करेगी आई ए। बहुत बढ़िया। अब आपने कहा सर हमारी मशीन जो है वो यहाँ पर आर्मेचर पावर डेवलप करेगी, जो कि होता है ई ए इंटू आई ए, या हम लोग लिखते हैं टॉर्क इंटू ओमेगा एम। बहुत तगड़ा। तो आपने कहा सर यहाँ पे कौन सा टॉर्क, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क, कितनी तेज घुमा, ओमेगा एम से घुमा, बहुत तगड़ा। अब आपने कहा सर इस वाले केस में देखा जाए तो यहाँ पे हम रोटेशनल लॉसेस हटा देते हैं, ठीक है, रोटेशनल लॉसेस हटा दें सर, तो जो मोटर यहाँ पे शाफ्ट पे दे, टॉर्क देगी वो क्या कहलाएगा, शाफ्ट टॉर्क। शाफ्ट टॉर्क और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क इक्वल हो जाते हैं अगर रोटेशनल लॉसेस निग्लेक्टेड है तो। और लोड टॉर्क किधर आएगा, opposite to the direction of rotation. तो यार यहाँ पे मैं लोड टॉर्क भी बना देता हूँ। आपने कहा सर एकदम जबरदस्त तरीके से आपकी बात यहाँ तक समझ में। एनालिसिस कर लेते हैं सर। एनालिसिस में पहली एनालिसिस आई ए ही I L है, वही हमारी I S C है, नजर आ रहा है सर। दूसरी एनालिसिस, फ्लक्स हमारा फंक्शन होगा N S C I S C का, मतलब फ्लक्स हमारा आई ए का ही फंक्शन है। तीसरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर एक्सप्लेनेशन ये समझ में आया सर, कंक्लूजन ये निकल के आया सर कि हो सकता है हमारा कोर सैचुरेट हो जाए और हो सकता है कोर सैचुरेट ना हो। तो आई ए, अब I S C और फ्लक्स फाई का कर्व अगर लीनियर ले लिया तो मतलब मैग्नेटाइजेशन कर्व लीनियर है, आपने सैचुरेशन का इफेक्ट निग्लेक्ट किया है, और अगर सैचुरेशन का इफेक्ट आपने कंसीडर किया तो ये नॉन लीनियर मिलेगा। इसीलिए मैंने फंक्शन लिखा, ना कि directly phi proportional to I A लिख दिया। इसका ध्यान रखेंगे। क्या सीरीज मशीन में फ्लक्स प्रोपोर्शनल टू आई ए होता है? रटेंगे नहीं सर, तब होता है जब मैग्नेटाइजेशन कर्व लीनियर लेते हैं। अगर ना दे रखा हो कुछ भी कि लीनियर है नॉन लीनियर है तो, तो लीनियर ही लेंगे, लेकिन अगर आपको बता रखा है कि बढ़ती करंट के साथ फ्लक्स कैसे बढ़ रहा है तो भाई साहब फिर आप उस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया।
इसके बाद आपने कहा सर ये वाली बात भी समझ में आ गई। इसके बाद आपने कहा सर थर्ड कंक्लूजन, जो सबसे तगड़ा कंक्लूजन निकल के आया वो ये है कि हमारे पास अगर यहाँ लूप में देखा जाए तो current always flows from higher potential to lower potential. तो सर हमारा ई ए क्या हो जाएगा? ई ए हो जाएगा यार V minus of I A R A plus R S C, R A plus R S C minus of V B D. बोलो क्या मेरी बात क्लियर है? जी सर बहुत बढ़िया। आपने कहा सर यहाँ तक आपकी बात क्लियर है। पांचवा कंक्लूजन, ध्यान देना मेरी बात पे। आपने बोला सर इंड्यूस डीएमएफ का पता चल गया तो इंड्यूस डीएमएफ से हम आर्मेचर पावर समझ सकते हैं। इंड्यूस डीएमएफ से हम आर्मेचर पावर समझ सकते हैं। पूरी इक्वेशन नहीं लिख रहा, इतना लिख के आगे बढ़ जाता हूँ, ठीक है। सारी इलेक्ट्रिकल एनालिसिस इतने से हो जाती है। इसके बाद आपने बोला सर हमारा छठा इंपॉर्टेंट कंक्लूजन निकल के आता है का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क क्या हो जाएगा बेटा? आपने बोला sir electromagnetic torque is the torque produced by the motor. Electromagnetic torque क्या हो जाएगा सर? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क हो जाएगा armature power upon omega M, और इसको लिख सकते हैं K dash phi into I. सातवां और बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है स्पीड। आपने बोला स्पीड बता दो सर। ये होता है K phi N, K dash phi omega M, और क्या लिखा हमने? V minus I A R A plus R S C minus V B D. तो एन क्या हो जाएगा बेटा? आपने बोला एन हो जाएगा सर हमारा V minus I A R A plus R S C minus V B D upon K phi या फिर के डैश फाई, डिपेंडिंग कि आप ओमेगा एम के टर्म में लिख रहे हो या एन के टर्म में लिख रहे हो। तो यहाँ पे आपने कहा V minus I A R A plus R S E minus V B D upon K phi. क्या मेरी बात समझ में आई? यस सर। सर आपके स्पीड वाले एक्सप्रेशन को लिखते ही ना मुझको पता नहीं कैसे सारे स्पीड कंट्रोल भी नजर आ गए, क्योंकि सर मुझको दिखने लगा या तो अप्लाइड वोल्टेज बदल दूं, या तो आर्मेचर के रेजिस्टेंस के साथ सीरीज में रेजिस्टेंस लगा दूं, या फिर सर किसी तरीके से यहाँ पर सीरीज वाइंडिंग का सीरीज पैरेलल कनेक्शन करके या टैपिंग पॉइंट प्रोवाइड करके फ्लक्स कंट्रोल कर लूं। काम खत्म। जी सर, यार बड़ा तगड़ा, बहुत तगड़ा। यहां तक आपको मेरी बात कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज मुझे बता दीजिए बेटा फटाफट सभी लोग। यहां पे किसी को कहीं कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज मुझे बता दीजिए सभी लोग।
कहीं कुछ दिखने में प्रॉब्लम हो रही है तो मुझे बता दीजिएगा बेटा। शायद ये नहीं दिख रहा है, लोगो आ रहा है यहाँ पे ना, इसको मैं थोड़ा और ऊपर लिख देता हूँ, मैंने अभी ध्यान दिया। एन हमारा आ रहा था V minus I A R A plus R S C minus V B D upon K phi. देखो अभी प्रॉपरली नजर आ रहा है क्या? प्रॉपर है, बहुत बढ़िया। आपने कहा सर सीरीज वाली बात समझ में आ गई, सर सीरीज कैरेक्टरिस्टिक भी दिखा दीजिए। मोटर की कैरेक्टरिस्टिक कौन कौन सी होती है? सर मोटर की कैरेक्टरिस्टिक आपने हम लोगों को सिखाई है। पहली हम लोग देखते हैं E A versus I A characteristic, दूसरी देखते हैं सर हम लोग फ्लक्स वर्सेस आई ए कैरेक्टरिस्टिक, तीसरी देखते हैं सर हम लोग टॉर्क वर्सेस आई ए कैरेक्टरिस्टिक, और चौथी देखते हैं सर हम लोग omega M versus I A characteristic, जिसको speed versus armature current characteristic कहते हैं। इन चारों का उद्देश्य होता है हम लोगों को समझाना omega M versus torque characteristic, ठीक है क्या? यस सर, बहुत बढ़िया। तो हमारे टोटल पांच कैरेक्टरिस्टिक मोटर के लिए समझने होते हैं। मोटर की जब भी कैरेक्टरिस्टिक बनाते हैं तो एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या याद रखते हैं सर, मोटर पे हमेशा रेटेड वोल्टेज लगाएंगे and speed is the final dependent parameters, ठीक है? Yes sir, so always use rated voltage, yes sir, for characteristics, for characteristics and speed is the, speed is the final dependent parameter, final dependent parameter. क्या मेरी बात यहां तक आप सभी को समझ में आई? यस सर, आपने ये पहले भी हम लोगों को लिखवाया है सीरीज शंट सेपरेटली का कराते समय, ठीक है? यस सर, तो सबसे पहले ई ए वर्सेस आई ए देख लेते हैं। आपने बोला सर ई ए वर्सेस आई ए देखना बड़ा आसान है। ई ए क्या था सर? हम लोगों ने ई ए देखा था सर, ई ए था सर हमारे पास, ई ए था सर हमारे पास V minus I A R A plus R S C minus V B D. Sir अगर ब्रश ड्रॉप निग्लेक्ट कर दें तो ये हो गया, चलो ब्रश ड्रॉप निग्लेक्ट करके ही बनाते हैं। आपने बोला सर अगर हम ऑन नेग्लेक्टिंग ब्रश ड्रॉप लिख देते हैं, ऑन नेग्लेक्टिंग ब्रश ड्रॉप, क्योंकि कई बार ना ब्रश ड्रॉप दिया नहीं होगा या फिर आपको कह रखा होगा निग्लेक्ट ब्रश ड्रॉप, तो जब कभी ब्रश ड्रॉप निग्लेक्ट कर दे तो ये वाली, अदरवाइज माइनस वीबीडी भी है। लेकिन कैरेक्टरिस्टिक के समय मैं निग्लेक्ट करके चल लेता हूँ। आपने बोला सर आईए के बढ़ने का असर क्या होगा? इंड्यूस्ड ईएमएफ घटेगा। टर्मिनल वोल्टेज हमेशा क्या लगाने वाले हो? रेटेड लगाने वाला हूं सर। तो टर्मिनल वोल्टेज तो तुम हमेशा रेटेड लगाने वाले हो। तुमने कहा सर ये हमारा घटता हुआ दिखाई देने वाला है। कौन सी चीज घट रही है सर? ई ए घट रहा है with the droop of R A plus R S C. और अगर स्लोप आपके पूछा जाए तो slope of minus of R A plus R S C. क्या ये बात समझ में आई है? दिल जल गया? क्यों दिल जल गया बेटा? <laughs> चलो बढ़िया, दिल में आग जल गई है अगर पढ़ने की तो बहुत अच्छी बात है, मजा आ गया। ठीक जी सर, इसके बाद बात कर लेते हैं फ्लक्स वर्सेस आईए की। आपने कहा सर यार देखो यहाँ पे फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स होता है फंक्शन ऑफ एनएससी आईएससी। और सर आपने हम लोगों को सीरीज जनर सीरीज मोटर में समझाया है कि आईए, आईएससी और आईएल सब बराबर होता है। इसका मतलब फ्लक्स क्या हो गया सर, फ्लक्स हो गया फंक्शन ऑफ एनएससी आईए। बहुत तगड़ा। अब आपने कहा सर एक काम करते हैं, अब फ्लक्स हो सकता है लीनियर और नॉन लीनियर दोनों संभव है। जी सर, तो एक काम करते हैं, इसको दो डिफरेंट जोन में बांट देते हैं। पहला जोन ले लेते हैं अनसैचुरेटेड जोन। अनसैचुरेटेड जोन का मतलब हम क्या याद रखेंगे सर, अनसैचुरेटेड जोन का मतलब है यार कि हमारा जो फ्लक्स है वो प्रोपोर्शनल है आईए के। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर, मतलब हमारा जितना फ्लक्स बढ़ेगा, जितना आईए बढ़ेगा उतना ही फ्लक्स बढ़ेगा, यानी अनसैचुरेटेड मतलब लीनियर जोन ले लिया। ठीक, अब आपने कहा सर इसको आप लिख दीजिए phi is equal to K S C I A, जहां के एस सी एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट ले लिया हमने प्रोपोर्शनल सिंबल को हटाने के लिए। दूसरा हो गया सैचुरेटेड जोन। अब सैचुरेटेड जोन में क्या होगा सर, सैचुरेटेड जोन में अगर आईए बढ़ता है तो फ्लक्स बढ़ेगा क्या? नहीं सर, फ्लक्स कांस्टेंट हो जाएगा। तो फ्लक्स को आप फाई सैट लिख दीजिए, सैचुरेटेड जोन में फाई सैट लिख दीजिए, या फिर आप इसको फाई नॉट लिख दीजिए। मतलब ये क्या हो गया, सैचुरेट कर गया। फाई सैट ही लिख देता हूं, नहीं तो आप लोग इसको सैचुरेटेड कुछ समझ नहीं पाओगे। ठीक है, यस सर। मतलब अगर मैं यहाँ पे कर्व देखूं तो कर्व कैसा है सर? देखिए पहले तो कर्व ऐसा है कि ये प्रोपोर्शनल आईए के प्रोपोर्शनल है और फिर सैचुरेट हो गया। सर है तो होता भी ऐसा ही है, फ्लक्स वर्सेस आईए का कर्व दो जोन में बांट दिया हूं। एक पोर्शन ले लेता हूं ओ ए पोर्शन और एक पोर्शन ले लेता हूं ए बी पोर्शन। ठीक है, ओ ए वाला पोर्शन क्या है सर, ये वाला पोर्शन है अनसैचुरेटेड और ये वाला पोर्शन मैंने क्या ले लिया, सैचुरेटेड। क्या मेरी बात क्लियर है? आपने बोला सर बहुत तगड़ा, फ्लक्स वर्सेस आईए समझ आया। बोलो मेरी बात समझ आई? यस सर, बहुत तगड़ा। बहुत ध्यान से देखना बेटा, सीरीज ही एकमात्र ऐसा है जिसमें कैरेक्टरिस्टिक में कई बार क्वेश्चन पूछा है, बहुत ध्यान दीजिएगा, हर एग्जाम में पूछा है। इसके बाद बात कर लेते हैं टॉर्क वर्सेस आईए की। जैसे ही टॉर्क की बात आई आपके दिमाग ठनक गया, सर टॉर्क क्या होता है? टॉर्क होता है K dash phi into I A. Ji sir, अब यहाँ पे फ्लक्स भी है और आईए भी है। सर फ्लक्स जो है वो फंक्शन था आईए का, हमने देखा था फ्लक्स जो है वो फंक्शन था आईए का, एक अनसैचुरेटेड जोन में एक सैचुरेटेड जोन में, तो दोनों में दिखा दो सर। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले ले लेते हैं अनसैचुरेटेड जोन में।
अनसैचुरेटेड जोन में। आपने बोला सर अनसैचुरेटेड जोन में क्या होगा, फ्लक्स फाई हमारा इक्वल था के एस सी आई ए के, तो आप सर टॉर्क लिख सकते हो के डैश के एस सी आई ए का स्क्वायर। बहुत तगड़ा। यहां से आपने बोला यार सर हमारा जो टॉर्क आया वो proportional to I A square आया, वो proportional to I A square आया, बहुत तगड़ा। फिर आपने बोला सर एक बार सैचुरेटेड जोन में भी देख लो, तो सेकंड ले लेता हूं सैचुरेटेड जोन में, फर्स्ट हो गया अनसैचुरेटेड जोन में, सेकंड ले लेता हूं सैचुरेटेड जोन में। सैचुरेटेड जोन में क्या हो जाएगा सर, सैचुरेटेड जोन में आपने बोला सर हमारा फ्लक्स जो है वो फाई सैट यानी कांस्टेंट हो गया। यस सर, अब अगर फ्लक्स हमारा कांस्टेंट है यानी बदल नहीं रहा है तो टॉर्क क्या हो जाएगा, के dash phi sat into I A, मतलब torque proportional to I A. आपने कहा सर दोनों बातें आ रही हैं इसमें, proportional to I A square भी आ रहा है और प्रोपोर्शनल टू आई ए भी आ रहा है। हाँ, लेकिन proportional to I A square वाला जब कभी भी आपको कह दे कि मैग्नेटाइजेशन कर्व लीनियर है या फिर कह दे neglect the effect of saturation, तो चाहे कितनी भी लोडिंग हो जाए आप क्या कहोगे, torque is proportional to I A square. और अगर कहता है कि आपका जो डीसी, डीसी सीरीज मोटर है उसमें आप सैचुरेशन इफेक्ट को कंसीडर करिए और मोटर हेविली लोडेड है, है ना, या हाईली लोडेड है, इंटेंशनली वर्ड यूज करे तो उसका मतलब यार मशीन सैचुरेटेड जोन में, या कह दे सैचुरेटेड जोन में है तो समझिएगा सैचुरेटेड जोन में। ठीक है जी सर, जब तक ना कहे सैचुरेटेड जोन में तब तक हमेशा torque proportional to I A square. आपने कहा सर ये मुझे कैसा दिखेगा, ये मुझे कैसा दिखेगा, ये देखो ये आपको दिखेगा यहां पे आ, क्या बोलेंगे इसे, रेक्टेंगुलर पैराबोला, और ये आपका हो गया नॉर्मल। तो इसका मतलब आपने कहा सर ये हमारा ओ ए जोन जो है वो सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड का है, और इसके बाद क्या हो गया सर, इसके बाद क्या हो गया हमारा सैचुरेटेड जोन है। तो एक बार आपसे क्वेश्चन में पूछा था कि सैचुरेटेड जोन में टॉर्क वर्सेस आर्मेचर करंट का कैरेक्टरिस्टिक कौन सा सही होगा, तो सैचुरेटेड जोन में आपने टॉर्क वर्सेस आर्मेचर करंट का कैरेक्टरिस्टिक बताया है। सैचुरेटेड जोन जाहिर सी बात है बहुत हाई फील्ड करंट पे सैचुरेट हो रहा है, यानी बहुत हाई आर्मेचर करंट पे दिखाया है। पैराबोलिक, हाँ पैराबोलिक है, पैराबोलिक है, ठीक है, पैराबोलिक है, यस यस, ठीक है। क्या यहां तक मेरी बात क्लियर है क्या? बहुत बढ़िया सर, समझ में आया। इसके बाद बात कर लेते हैं omega M versus I A का, omega M versus I A curve का, ये बड़ा अच्छा है।
आपने कहा सर ई ए क्या होता है? ई ए होता है यार K dash phi omega M. जी सर, ये है speed versus armature current, speed versus armature current. बहुत सारे स्टूडेंट ओमेगा एम समझ ही नहीं पाते, कहते हैं सर स्पीड और आर्मेचर करंट तो पढ़ा ही नहीं थे, यही है। आपने कहा सर इसको के फाई एन भी लिख सकते हैं। यहाँ से हमारे पास ओमेगा एम क्या आ गया? ओमेगा एम आ गया E A by K dash phi. And E A क्या होता है? ई ए होता है sir V minus I A R A plus R S E. बहुत तगड़ा। तो यहाँ से सर हमारे पास आ गया omega M is equals to V minus I A R A plus R S E upon K dash phi. बहुत तगड़ा। आपने कहा सर अलग अलग लिख दें, अलग अलग लिख दो यार। अलग अलग लिखने का मतलब यहाँ V by K dash phi और यहाँ पर के डैश फाई लिख दें। फिर सर दो जोन है, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। पहले बात कर लेते हैं अनसैचुरेटेड जोन की। जैसे ही आप अनसैचुरेटेड कहते हो सर अब मुझको याद हो गया है कि अनसैचुरेटेड जोन में क्या होता है sir, flux proportional to I A होता है। तो अगर flux proportional to I A होता है तो अनसैचुरेटेड जोन में आपने मुझसे कह दिया सर ओमेगा एम हो जाएगा V by K dash K S C I A, yes sir, और minus of I A R A plus R S C upon K dash K S C I A. आपने कहा सर ये आई ए और आई ए कट जाएगा, बहुत तगड़ा। जी सर, अब हमारे पास ओमेगा एम की जो वैल्यू आ रही है वो क्या हो गई, V by K dash K S C, और यहाँ पर आपने कहा sir R A plus R S C upon K dash K S C. बहुत अच्छा, याद रखना आसान है। But generally machine constant K dash क्या होता है, P Z upon two pi है, याद है? Yes sir, machine constant K dash क्या होता है, P Z upon two pi A. आपने कहा ए जो है वो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ है जो कि ज्यादा से ज्यादा पी के बराबर हो सकता है, पी से बड़ा नहीं हो सकता, ठीक। हाँ सर, मल्टीप्लेक्स वाइंडिंग में पी से बड़ा हो सकता है, लेकिन ए जो है वो पी के बराबर आप इसमें कह दीजिए, ठीक है। Z total number of conductors है, तो टोटल नंबर ऑफ कंडक्टर्स जो है वो बहुत ज्यादा है, डिनोमिनेटर बहुत छोटा है, न्यूमरेटर बहुत बड़ा है, इसका मतलब के डैश की वैल्यू वन के कंपेरेटिवली बहुत बड़ी, यस सर। जबकि R A plus R S C दोनों मिला के भी क्या होता है, point five ohm, point five ohm, point six ohm, one ohm, two ohm, ऐसे होता है। तो R A plus R S C बहुत छोटा है, जबकि के डैश के एस सी बहुत बड़ा है। इसका मतलब ये जो डिफरेंस है, जो रेशियो है R A plus R S C upon K dash K S C, ये बहुत छोटा होगा और इसे हम लोग अपने मशीन के एनालिसिस में निग्लेक्ट कर सकते हैं। यस सर। तो आपने बोला सर आप इसको निग्लेक्ट कर सकते हैं, क्या कहा मैंने, बहुत ध्यान दीजिएगा।
आपने कहा sir K dash K S C is much much greater than R A plus R S C, so R A plus R S C upon K dash K S C can be neglected. मतलब ये लगभग जीरो के करीब है, तो इसको आप निग्लेक्ट कर सकते हो। जैसे ही आपने इसको निग्लेक्ट किया ओमेगा एम क्या हो गया, आपने बोला sir V by K dash K S C I A, मतलब हम कह सकते हैं सर यहाँ से कि ओमेगा एम हमारा प्रोपोर्शनल है अप्लाइड वोल्टेज बाय करंट के। अब जब आप कैरेक्टरिस्टिक बना रहे होते हो तो आपने बोला सर हम रेटेड वोल्टेज हमेशा लगाते हैं, यानी inversely proportional to I A हो गया। यस सर, अब inversely proportional to I A है इसलिए मैं इसे टच नहीं करा रहा हूँ, क्योंकि आई ए जीरो पे ओमेगा एम इनफाइनाइट दिखाई दे रहा है। यस सर, तो इसलिए मैं टच नहीं करा रहा हूँ। यस सर, ठीक है क्या। और बढ़ते हुए आई ए के साथ, इस पर बढ़ते हुए आई ए के साथ हमारा ये घटता जाएगा as inversely proportional to omega M is inversely proportional to I A. बहुत तगड़ा। क्या ये समझ में आया? यस सर। आपने कहा सर यहां तक तो मुझे बहुत अच्छे से समझ में आया। अरे यार हम सर हैं तो मतलब हमारे तो अच्छे अच्छे रहेंगे ही। यहां तक तो समझ में आ गया सर, कोई समस्या नहीं है। ठीक है क्या? जी सर। अब आ जाते हैं सैचुरेटेड जोन पे। अनसैचुरेटेड तो समझ में आ गया, सैचुरेटेड जोन बताओ सर। सेकंड ले लेता हूं, सैचुरेटेड जोन। जब सैचुरेटेड जोन में जाएंगे तब आपने बोला सर ओमेगा एम हमारा हो गया V by K dash phi sat, yes sir, minus of I A R A plus R S C by K dash phi sat. बहुत तगड़ा सर। मतलब आपने कहा सर यहाँ पे हमारा फ्लक्स जो है वो आई ए पे निर्भर ही नहीं कर रहा, कांस्टेंट है, तो बढ़ते हुए आई ए के साथ क्या होगा, ओमेगा एम घटेगा with the droop of R A plus R S C upon K dash phi sat. Yes sir. So यहाँ के बाद आपने कहा सर हमारा ये बदल जाएगा और यहाँ से हमें ये लाइन दिखेगी minus of R A plus R S C upon K dash phi sat. बहुत तगड़ा। क्लियर है क्या? यस सर। यहां तक ये inversely proportional to I A था। इसके बाद क्या हो गया सर, ये हमारा हो गया straight line with a droop off, जहां पे ये जो स्ट्रेट लाइन आपकी चालू हुई है वो कहां से, V by K dash phi sat से। कहां से, V by K dash phi sat से, V by K dash phi sat से। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। तो सैचुरेटेड जोन और अनसैचुरेटेड जोन में आपने omega M versus I A भी देखा। बोलिए मेरी बात समझ में आई क्या सभी को? बहुत बढ़िया।
अब आ जाते हैं यार इसके भी आगे। इसके आगे का मतलब है हमारा लास्ट कैरेक्टरिस्टिक कर्व जो कि है omega m versus torque characteristic curve. तो सर हमारे पास ओमेगा एम का रिलेशन था और टॉर्क का रिलेशन था। यस सर, टॉर्क का रिलेशन क्या था? K dash phi into I A था। यस सर। और ओमेगा एम का रिलेशन क्या था? ओमेगा एम का रिलेशन है V by K dash phi minus of I A R A plus R S E upon K dash phi. बहुत तगड़ा सर, ये दोनों रिलेशन हमारे पास बने हुए हैं। अब एक आपने कहा सैचुरेटेड जोन और एक अनसैचुरेटेड जोन, फिर से बात कर लेते हैं सर। पहले बात कर लेते हैं अनसैचुरेटेड जोन की सर। तो अनसैचुरेटेड जोन में क्या होगा? आपने बोला सर अनसैचुरेटेड जोन में हमारा फ्लक्स जो है वो प्रोपोर्शनल टू आई ए होगा। तो अगर फ्लक्स प्रोपोर्शनल टू आई ए होगा तो टॉर्क क्या हो जाएगा? K dash K S C I A का स्क्वायर, यानी आई ए क्या लिख सकते हो? Root over of torque upon K dash K S C. बहुत तगड़ा। और फिर आपने कहा सर इसके साथ साथ मुझे ये भी नजर आ रहा है कि ओमेगा एम क्या लिख सकता हूं, तो ओमेगा एम हो जाएगा मेरा V by K dash K S C I A minus of sir ये R A plus R S C upon K dash K S C है, जो कि आप निग्लेक्ट कर सकते हो सर, क्योंकि R A plus R S C बहुत छोटा है comparative to K dash K S C, so you may neglect this portion, है ना जी सर। अगर मैंने निग्लेक्ट कर दिया यार तो ओमेगा एम हमारा क्या हो गया sir, V by K dash K S C I A. I A को क्या लिख दूं टॉर्क के टर्म में, root over of torque root over of K dash K S C. बहुत तगड़ा सर, मतलब ओमेगा एम किसके प्रोपोर्शनल हो गया sir, V by root over of torque के। बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा, समझे क्या जी सर। यानी आप यहां से कह सकते हो सर हम लोग तो रेटेड वोल्टेज लगाते हैं, तो रेटेड वोल्टेज लगाते हैं तो रूट ओवर ऑफ टॉर्क ऐसा बन जाएगा जी sir, omega m is inversely proportional to root over of torque ji sir. अब आ जाते हैं सैचुरेटेड जोन में सर। सैचुरेटेड जोन में क्या हो जाएगा, बहुत ध्यान दीजिएगा। सेकंड बात कर लेता हूं सैचुरेटेड जोन में। सैचुरेटेड जोन में क्या हो जाएगा सर, फ्लक्स हमारा आईए का फंक्शन नहीं रह जाएगा, तो आईए की जगह क्या रख सकते हैं, torque upon K dash phi, और ओमेगा एम क्या है, V by K dash phi sat minus of I A की जगह टॉर्क रख देता हूं, तो torque R A plus R S C upon K dash phi का square, yes sir, K dash phi sat का स्क्वायर। अब आपने कहा सर अगर टॉर्क बढ़ाएंगे तो ओमेगा एम घटेगा, लेकिन अब हमें स्ट्रेट लाइन नजर आ रही है, तो यहां से मुझे स्ट्रेट लाइन दिखने लगी। कहां से? आपने बोला सर आपको स्ट्रेट लाइन दिखना चालू हुई V by K dash phi sat से।
ये एक स्ट्रेट लाइन है with the droop of minus of R A plus R S C by K dash phi sat का स्क्वायर। बोलो क्या मेरी बात समझ में आई है? आपने कहा सर बहुत तगड़े, हमको दोनों समझ में आया। सर एक चीज और हमने नोटिस करी, ओमेगा एम वर्सेस आई ए और ओमेगा एम वर्सेस टॉर्क लगभग एक जैसा ही कैरेक्टरिस्टिक का शेप देखने को हम लोगों को मिला हर एक मोटर में। यहां तक क्लियर है क्या? जल्दी से बता दीजिए फटाफट सभी लोग। बहुत तगड़े सर, यहां तक आपकी बात क्लियर है। टॉर्क स्पीड कैरेक्टरिस्टिक कर्व में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं सर, हमने सारे तरह का आपको बता दिया, अब आप कभी भूलेंगे ही नहीं क्योंकि मैंने इसको एक्सप्रेशन वाइज आपको समझा दिया है। ठीक है क्या? ठीक है क्या? जी सर। अगर कैरेक्टरिस्टिक आ जाए तो सब एक्सप्रेशन लिखने मत लग जाना, इतना तो ध्यान होना चाहिए ना कि यहाँ कैसा होता है। हाँ, अब अगर ये तुमको मैंने जो डेरिवेशंस कराया इनका भी कुछ ना कुछ बेनिफिट है, इसीलिए कराया है। अब आ जाओ तुमको दिखाता हूँ इसका बेनिफिट क्या है। यहां तक क्लियर है? यस सर। आओ एक क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ध्यान से देखेंगे सभी लोग। हम लोग यार डीसी सीरीज मोटर से ट्रेन चलाने वाले हैं, तो इस क्वेश्चन में ट्रेन चलाते हैं। देखो, a DC series motor is driving an electric train. A DC series motor is driving an electric train faces constant power, faces constant power load. अब दो तरह का लोड होता है यार, कांस्टेंट टॉर्क लोड कई बार लोग कह देते हैं, कई बार कांस्टेंट पावर लोड कह देते हैं। कांस्टेंट टॉर्क का मतलब तो तुम जानते ही हो, जिसमें हर स्पीड पे टॉर्क की डिमांड सेम रहती है। ऐसे ही कांस्टेंट पावर का मतलब क्या है, हर स्पीड पे पावर सेम रहेगी। ठीक है जी sir. It is running at a rated speed and rated voltage. If the speed has to be brought down to 0.25 per unit, the supply voltage has to be approximately brought down to. Supply voltage को कितना घटाया जाए ये पूछ रहे हैं। सबसे पहले तो आपने कहा सर मुझको कांस्टेंट पावर लोड समझ में आया। सर जो आप कहते हो ना कांस्टेंट पावर लोड, इसका मतलब क्या है? कांस्टेंट पावर लोड का मतलब क्या है? इसका मतलब है यार P जो कि टॉर्क इनटू ओमेगा एम होता है ये कांस्टेंट है, यही मतलब हुआ ना? यस सर। अच्छा, इसका मतलब हुआ P जो कि टॉर्क इनटू ओमेगा एम होता है वो कांस्टेंट है। तो यहां से सर हम इस नतीजे पे पहुंचे कि हमारा जो टॉर्क होगा वो inversely proportional to omega M हो जाएगा। यस सर, पावर तो कांस्टेंट है। यस सर, तो अगर पावर कांस्टेंट है तो टॉर्क क्या होगा? Inversely proportional to omega M. ये कौन सा टॉर्क है सर? ये लोड टॉर्क है, समझे क्या? यस सर। लेकिन कोई भी मोटर किसी लोड को अगर स्टडी स्टेट कंडीशन में घुमा रही है तो इसका मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क लोड टॉर्क के बराबर है, अदरवाइज या तो मोटर एक्सेलरेट करेगी या डी एक्सेलरेट करेगी, हम लोग समझते हैं सर। तो यहां पे आपने बोल दिया सर हम कह सकते हैं load torque is equal to electromagnetic torque under steady state condition.
यस सर, स्थिर अवस्था में, स्थिर अवस्था का मतलब जैसे मान लीजिए 500 आरपीएम पे चल रहा है तो 500 आरपीएम पे कब तक चलता रहेगा? जब तक लोड टॉर्क इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क बराबर होगा। जैसे ही कोई भी एक गड़बड़ाया तो मशीन या तो एक्सेलरेट करेगी या डी एक्सेलरेट करेगी। So under steady state condition load torque is equal to electromagnetic torque, ठीक है क्या? On neglecting, on neglecting rotational losses, on neglecting rotational losses. Yes sir, बहुत तगड़ा। आपने कहा सर यहां तक मुझे बहुत अच्छे से समझ में आ गया। इसका मतलब क्या हुआ यार? इसका मतलब ये हुआ कि हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क जो है वो inversely proportional to omega m है। यस सर, इसका मतलब electromagnetic torque inversely proportional to omega m है। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर, कंक्लूडेड। एक पहला कंक्लूजन ये मिला। दूसरा कंक्लूजन आपने कहा सर हमने अभी अभी देखा टॉर्क और ओमेगा एम, क्या सर इस मशीन की वोल्टेज को घटा के हम स्पीड को वन फोर्थ करना चाहते थे, वोल्टेज को घटा के स्पीड को वन फोर्थ करना चाहते थे। यस सर, तो सर अगर हम स्पीड को घटा के वोल्टेज को वन फोर्थ करना चाहते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली सप्लाई वोल्टेज कितना चेंज किया जाएगा? सर मैंने टॉर्क स्पीड कैरेक्टरिस्टिक कर्व पढ़ा था जी सर, और मुझे एक बहुत तगड़ा सा रिलेशन आपने दिखाया था। क्या दिखाया था सर? आपने दिखाया था omega m is proportional to V by root over of torque. क्या दिखाया था? Omega m is proportional to root over of, uh, V by root over of torque. कब? कब? अनसैचुरेटेड जोन में। सर क्वेश्चन में अगर कहीं सैचुरेशन की बात ना किया हो, क्वेश्चन में अगर कहीं सैचुरेशन की बात ना किया हो तो क्या हम सैचुरेशन इफेक्ट लेंगे? कभी नहीं। बहुत तगड़ा सर, इसका मतलब मेरे पास एक और रिलेशन है। क्या सर? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क ऑल्सो। चलो यहां से मैं पहले तो टॉर्क निकाल लेता हूं। तुमने कहा सर नया टॉर्क टाउ टू क्या हो जाएगा? Tau two by tau one जो है वो omega m one by omega m two हो जाएगा सर, जो कि कुछ और नहीं सर, आपने कहा है कि हमारा ओमेगा एम टू जो है वो वन फोर्थ और ओमेगा एम वन हो जाए, यानी फोर टाइम्स, यानी नया टॉर्क जो है वो चार गुना होगा पुराने टॉर्क के। ये बात आपने कही है, ये बात मुझे समझ में भी आ गई है, ठीक है। इसके बाद आपने कहा सर हमने अभी अभी देखा हमारे सीरीज मोटर के लिए, सीरीज मोटर के लिए for series motor, for series motor हमको क्या पता है सर? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क क्या होता है यार इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क? तुमने कहा sir V by K dash phi, electromagnetic torque omega m. Sir series motor के लिए ओमेगा एम होता है V by K dash phi minus of I A R A plus R S E upon K dash phi, जहां पे आपने कहा था सर यहाँ टॉर्क से रिप्लेस कर दो, तो जब हमने टॉर्क से रिप्लेस किया था तो क्या आ गया था यार, पहले तो फ्लक्स को करंट से और करंट को टॉर्क से। तुमने कहा सर यहाँ पे आपने इसको करंट से रिप्लेस कर दीजिए, यस सर। तो यहाँ पे जब आप इसको फ्लक्स को करंट से रिप्लेस करेंगे तो K dash K S C I A आया था, जो कि इसको कैंसिल कर दिया था, यस सर। और फिर आपने कहा सर यहाँ पे टॉर्क से करा, आपने कहा ओमेगा एम लगभग प्रोपोर्शनल है V by K dash K S C I A के, और आई ए की जगह पे आपने क्या रख दिया था sir, root over of torque, तो K dash K S C root over of torque root over of K dash K S C आया था, यस सर। यहां से आपने कहा सर ये हमारा V by root over of torque के प्रोपोर्शनल था, कौन, ओमेगा एम। आपने कहा सर एक इक्वेशन हमें ये पता है सीरीज मोटर का, अप्रॉक्सीमेटली वोल्टेज पूछा भी है तो हमको आर ए दिया नहीं है, निग्लेक्ट कर दिया R A plus R S C. आपने कहा सर यार omega M two by omega M one किसके बराबर हो जाएगा, voltage V two by V one into root over of torque tau one by tau two, ठीक है क्या, यस सर, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, नया सफिक्स को टू से दिखा दिया। हाँ मोहित बोलिए। आपने बोला सर ये वन फोर्थ हो गया, yes, V two by V one निकालना चाहता हूं, yes, root over of tau two क्या है, फोर टाइम्स ऑफ टाउ वन है, यस। तो यार यहां पे आपने बोला we to क्या हो जाएगा sir, V two by V one आपका हो जाएगा सर वन बाई टू, मतलब पॉइंट फाइव। अच्छा वी वन क्या है, रेटेड वोल्टेज है, actual voltage upon rated voltage क्या होता है, per unit voltage. So per unit voltage कितना हो गया, पॉइंट फाइव पर यूनिट। क्या मेरी बात समझ में आई है? बोलो यार, तुमको ये सब लिखने की जरूरत नहीं थी, ये तो मैंने लिखा, तुम डायरेक्टली यहीं से आगे बढ़ सकते थे। और जो मैंने टॉर्क पहले निकाल लिया था वो आपको समझाने के लिए, अदरवाइज मैं वहां पे भी टॉर्क की जगह ओमेगा एम के टर्म में रख के आगे बढ़ गया होता। समझ आया क्वेश्चन, समझ आया आपको? मैंने जितने एक्सप्रेशन लिखाए हैं लगभग उन सभी एक्सप्रेशंस का आपको अब यूज भी दिखने लग गया होगा। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि ना तो आईएएस ने छोड़ा, ना ईएससी ने छोड़ा और ना गेट ने छोड़ा, तीनों में पूछा, same question, same option, GATE, IES और आईएएस तीनों में। क्वेश्चन समझ आया? अरे हाँ नहीं तो बोलो जल्दी से फटाफट अपना कमेंट सेक्शन में यस और नो शब्द में जल्दी से बता दो क्वेश्चन समझ आया कि नहीं आया। यार बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, इसमें बस कांस्टेंट पावर लोड एक नई बात थी जो मैंने आपको समझा दी, कांस्टेंट पावर लोड क्या है। बाकी आपको मैंने सब कुछ यहां पर दिखा रखा था पहले की तरीके से। क्लियर है क्या?
अच्छा, इंजीनियरिंग में मैक्सिमम क्या प्रॉब्लम होती है, स्टूडेंट ना पूरी क्लासेस नहीं देखता। इसके चक्कर में क्या होता है कि जब कभी भी वो बीच के टॉपिक से शुरू करेगा ना तो समझना बड़ा मुश्किल होगा। ये पूरे हर सब्जेक्ट में है, मशीन वशीन तो मतलब अपने आप में बड़ा ज़बरदस्त है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप बिना क्लास को भगाए हुए देखें, क्योंकि भगाने में आप कोई बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर देंगे, ठीक है। दूसरा, जब आप ऑनलाइन पढ़ रहे होते हैं, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप क्लासेस को पूरा देखें, साथ साथ आप जितना हो सके नोट्स भी बनाते चले। जिस समय सुन रहे हैं उस समय सुनिए, एक टाइम आप अपना नोट्स आगे चल के बना सकते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, लोगों को समझ में आ गया, आगे बढ़ जाते हैं यार। एक और क्वेश्चन देख लो जरा, बहुत आसान है डीसी सीरीज। अब बहुत आसान हो गया डीसी सीरीज मोटर, तुम्हारे लिए बहुत आसान हो गया। कैसे सर? देखो 240 वोल्ट की डीसी सीरीज मोटर है, 40 एम्पियर की करंट ले रही है और giving a rated output at 1500 RPM, ठीक है क्या। इट्स रेजिस्टेंस इज 0.3 ओम। इसका मतलब क्या है sir? Armature plus armature plus series field winding, ठीक है। रेजिस्टेंस कितना है? 0.3 ohm. The value of resistance which must be added to obtain rated torque at 1000 RPM. अरे ये क्या करवा रहा है sir? Desired torque at desired speed मांग रहा है। गजब है सर, ये हमसे कह रहा है रेटेड टॉर्क बताओ हमको 1000 आरपीएम पे चाहिए, तो कितना रेजिस्टेंस और सीरीज वाइंडिंग के साथ सीरीज में जोड़ दें। मतलब समझ गए ना? यस सर, आर्मेचर के साथ सीरीज में कितना रेजिस्टेंस और जोड़ दें। तुमने कहा सर ये क्वेश्चन मुझे समझ में आ गया, यहां आपसे कहा जा रहा है यहां रेजिस्टेंस कितना जोड़ दिया जाए ताकि मुझे 1500 आरपीएम पे जो टॉर्क मिल रहा था फुल लोड टॉर्क, वही टॉर्क मुझे 1000 आरपीएम पे मिल जाए। यही कह रहा है? यस सर, यही कह रहा है। बहुत बढ़िया। तो चलो यहाँ पे सबसे पहले तो हम सीरीज फील्ड वाइंडिंग दिखा देते हैं, फिर ये हमारा आर्मेचर दिखा देते हैं। इलेक्ट्रिकल मॉडल जब तक तुम्हारे रग रग में ना बस जाए तब तक इलेक्ट्रिकल मॉडल बनाते रहना। मोटर कितने वोल्ट की है सर? ये हमेशा रेटेड वोल्टेज टर्मिनल वोल्टेज होता है। R A plus R S C, आपको R A plus R S C दोनों मिला के दिया हुआ है। यस सर, ये हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ हो गया। यस सर, ये हमारी स्पीड हो गई। बहुत बढ़िया। आपने कहा सर हमको ना R A plus R S C मिला के दिया हुआ है पॉइंट थ्री। हमसे क्वेश्चन में क्या कह रहा है सर? हमसे क्वेश्चन में कह रहा है हमको रेटेड टॉर्क चाहिए एक हज़ार आरपीएम पे, हमको रेटेड टॉर्क चाहिए एक हज़ार आरपीएम पे। और पहले कब मिल रहा था रेटेड टॉर्क, यानी रेटेड आउटपुट मिल रहा था हमें पंद्रह सौ आरपीएम पे, ठीक है। मोटर कितना करंट ले रही थी? चालीस एम्पियर का करंट ले रही थी, ठीक है सर। हमेशा हमेशा स्पीड का टॉर्क का एक्सप्रेशन यूज किया जाता है in order to calculate the current. तो टॉर्क का एक्सप्रेशन यूज करेंगे in order to calculate the armature current, ठीक है जी सर। चलो देखते हैं सर। पहले हमारी current at 1500 RPM, at 1500 RPM what is the armature current? Armature current IA1 is equals to, आपने बोला सर हमारी थी 40 एम्पियर, बढ़िया। एट 1500 आरपीएम IA1 हमारी क्या थी? 40 एम्पियर। फिर हमसे कह रहा है कुछ रेजिस्टेंस ऐड कर दो और हमें मिल जाए रेटेड टॉर्क एट 1000 आरपीएम। तो एट 1000 आरपीएम भी हमें उतना ही टॉर्क चाहिए, ठीक है सर। जी सर, ये हमारा कब था? रेटेड टॉर्क की कंडीशन में, फुल लोड टॉर्क की कंडीशन में। Sir this is under full load torque condition, full load condition that is torque full load condition, ठीक है। टॉर्क फुल लोड कंडीशन का मतलब रेटेड टॉर्क। जी सर, टॉर्क क्या होता है? टॉर्क होता है K dash phi into I A. Yes sir. अब आपने कहा सर अगर हम बात करें टॉर्क की तो चूंकि हमारा फ्लक्स प्रोपोर्शनल है आई ए के, यस सर, तो टॉर्क क्या हो जाएगा? के डैश। आपने कहा सर अगर इसको के एस सी प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को लिख दें तो के S C I A square के, बहुत तगड़ा। तो अगर टॉर्क सेम है तो इसका मतलब आई ए भी सेम रहेगा। यस सर, इसका मतलब क्या हुआ? For for same rated torque, rated torque armature current will remain 40 ampere. तो नई आर्मेचर करंट भी 40 एम्पियर ही रह जाएगी एट एट कितने आरपीएम पे? 1000 आरपीएम पे। क्या मेरी बात समझ पाए? मैं इतना लिखा इसलिए हूं ताकि तुमको ये बात अच्छे से समझ में आ जाए। स्टूडेंट को यही समस्याएं होती हैं। मुझे डायरेक्ट दिख रहा है torque proportional to I A square, तो टॉर्क कांस्टेंट रहेगा क्योंकि आपका टॉर्क क्या कह रखा है? सेम फुल लोड टॉर्क 1000 आरपीएम पे। लेकिन मैंने आपको यह समझाने की कोशिश करी कि यार फुल लोड टॉर्क ही हमारा रेटेड टॉर्क है यहाँ पे, और हमसे क्या कहा गया है? हमसे कहा गया है कि सेम फुल लोड टॉर्क 1000 आरपीएम पे मिले, ठीक है। तो यानी कि आर्मेचर करंट नहीं बदली। क्यों sir? Flux proportional to I है, torque proportional to I A square है, दोनों टाइम टॉर्क सेम, दोनों टाइम करंट सेम। बहुत तगड़ा सर। अब सर करंट सेम रह गई, आर्मेचर करंट निकालने के लिए हमेशा क्या यूज करना है? टॉर्क का एक्सप्रेशन, चाहे डीसी चाहे डीसी सीरीज हो, शंट हो, कंपाउंड हो, कोई भी मोटर हो, हमेशा टॉर्क के एक्सप्रेशन से क्या निकालना? करंट। उसके बाद उठा के स्पीड के एक्सप्रेशन में रख दो। स्पीड का एक्सप्रेशन क्या होता है सर? ई ए था यार B minus I A R A plus R S C.
माइनस वीबीडी, लेकिन ब्रश ड्रॉप दिया नहीं हुआ है तो ब्रश ड्रॉप गायब हो गया। अब आपने कहा सर ब्रश ड्रॉप अगर गायब हो गया मतलब दिया नहीं है, और इसको हम किसके बराबर लिखते हैं, के डैश फाइव ओमेगा एम, या फिर हम लिखते हैं के फाइव एन के बराबर। तो सर हमारे पास स्पीड एन का एक्सप्रेशन है V minus I A R A plus R S E upon K phi. बहुत तगड़े। आपने कहा सर, आपने कहा सर एक काम करो, नई स्पीड बाय पुरानी स्पीड लिख लो, ठीक है जी सर। हमको क्या निकालना था सर? हमको नई स्पीड निकालनी थी ना? नहीं सर, हमको निकालना था resistance which must be added in order to get the new speed of 1000 RPM। तो आपने कहा सर टर्मिनल वोल्टेज तो नहीं बदला ना, आर्मेचर करंट आई ए टू लिख देता हूं, ठीक है sir, R A plus R S C plus external resistance लगा दिया, ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है। तो जब एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगा दिया तो आपने बोला सर यहाँ पे एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस भी लिखो, अपॉन में V minus I A one R A plus R S C. बहुत तगड़ा सर। और फ्लक्स का रिलेशन बताओ बेटा, फ्लक्स का रिलेशन बताओ सर, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब ये हो जाएगा phi two by phi one. अच्छा सर फ्लक्स किसके प्रोपोर्शनल है? आई ए के। तो आई ए बदला है क्या? नहीं सर, आई ए तो 40 एम्पियर ही है, तो फ्लक्स भी नहीं बदलेगा। नई स्पीड है 1000, पहले स्पीड थी 1500। वोल्टेज की बात करें तो वोल्टेज कितना है? 240 volt, 240 volt, current 40 ampere, R A plus R S C point three और एक्सटर्नल निकालना चाहता हूं सर मैं, अपॉन 240 माइनस 40 इंटू पॉइंट थ्री। बहुत तगड़ा सर। और यहाँ पे सर मैं फ्लक्स को करंट से रिप्लेस कर देता हूं, तो आई ए टू और आई ए वन दोनों क्या थी? 40 ही एम्पियर थी, तो ये तो कट जाना है, इसका पिक्चर में आने से रहा। क्या बच गया? आर एक्सटर्नल। आर एक्सटर्नल की वैल्यू मुझे बता दो फटाक से सॉल्व करके कितनी आई। क्वेश्चन समझ आया? हमेशा एक ही टेंडेंसी, एक ही काम, क्या? हमेशा टॉर्क के एक्सप्रेशन से करंट निकालो और उठा के स्पीड के एक्सप्रेशन रख दो। यूनिवर्सल तरीका डीसी मशीन को सॉल्व करने का, हमेशा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, तुम अप्लाई करके देख लेना। हमेशा टॉर्क के एक्सप्रेशन से क्या निकालोगे? करंट। हमेशा टॉर्क के एक्सप्रेशन से करंट निकालोगे। अब टॉर्क का एक्सप्रेशन हर मोटर का अलग अलग है, तो ध्यान रखो भाई, कभी आईए के प्रोपोर्शनल है, अगर शंट होता तो आईए के प्रोपोर्शनल होता, सेपरेटली होता तो आईए के प्रोपोर्शनल होता। तो इस सब के चीजों का ध्यान रखना है। बाकी एक्सप्रेशन सेम चल रहा है, कोई अंतर नहीं, कोई अंतर नहीं, कभी भी कोई अंतर नहीं। क्लियर है क्या? आपने कहा सर बहुत तगड़ा, चलो बहुत तगड़ा, आपने यहां तक तो मेरी बात कर दी।
अरे यार बड़ा तेज टाइम बीत रहा है। आर एक्सटर्नल निकल जाएगा जी सर, चलो बहुत बढ़िया। ऐसे ही तुम ये वाला क्वेश्चन भी कर सकते हो, बहुत ध्यान से देखो क्या कह रहे हैं। डीसी सीरीज मोटर है जिसका रेजिस्टेंस 1 ओम है across the terminals, runs at 1000 RPM at 250 volt, taking a current of 20 ampere. When an additional resistance of 6 ohm is inserted in series, taking same current, the new speed would be. अरे यार सर ये तो बहुत आसान हो गया, हम लोगों को क्या लिखना है, N two by N one is equal to V minus I A two R A plus R S C plus external resistance V minus I A one R A plus R S C. Ji sir बहुत तगड़ा। आपने कहा सर इन टू में क्या कर दूं मैं, phi two by phi one by phi two. अब चूंकि करंट बदल नहीं रही तो फ्लक्स बदलेगा नहीं। जी सर करंट बदल नहीं रही तो फ्लक्स बदलेगा नहीं। आपने कहा सर सब कुछ रखा हुआ है, रख देता हूं, एन टू निकल आएगा, खत्म। जी सर बहुत तगड़ा। इस तरह का क्वेश्चन आप बहुत आराम से कर सकते हो मेरे हिसाब से, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। बोल दो मुझे जल्दी से एक बार, सीरीज पक्का सही से समझ में आ गया? अभी हम लोग स्पीड कंट्रोल में सीरीज को और देखेंगे। क्या देखेंगे वहां पे? Series parallel connection of field winding, series parallel connection of series motors, traction motor speed control, armature voltage control, ये सब हम लोग स्पीड कंट्रोल में देखेंगे। लेकिन as far as motor is concern और जनरेटर इज कंसर्न, क्या सीरीज अच्छे से समझ में आया? जल्दी से सभी लोग बता देंगे। सीरीज इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इसको समय भी ज्यादा दिया है। ठीक है, क्या सभी को समझ आया है? बहुत तगड़ा। अब आ जाते हैं बहुत खास बात पे। अब आप लिखना बंद कर दीजिए, अब आप बस मेरी बात सुनते जाइए, क्योंकि मैं नोट्स आपको डाउनलोड करने का फैसिलिटी रहता है और फ्री है। आपको क्या करना होता है, जो मैं लिखा हुआ है ना मेरे बोर्ड पे, ये सब आप एकदम पीडीएफ के फॉर्मेट में पा जाते हो। पी डब्ल्यू डॉट लाइव पे जाते हो, ठीक है, उसके अंदर जाने के बाद गेट वाले सेक्शन में जाना। जैसे ही गेट के सेक्शन के अंदर जाओगे उसमें कोर्सेज शो करेगा। कोर्सेज में Crash Course में जाना, Crash Course में फिर आपको सब्जेक्ट शो करेगा। इलेक्ट्रिकल मशीन में जाना, इलेक्ट्रिकल मशीन के अंदर आपको ये क्लास मिल जाएगी, इसका डीपीपी मिल जाएगा और साथ ही साथ आप इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल फ्री होता है, कोई चार्जेस नहीं होते, जो आपके यूट्यूब वाले हैं वो, ठीक है। तो Crash Course आपका मिल जाएगा आपको, ठीक है। चलो यहाँ पे देखो, वहां पे तुम लेक्चर दोबारा देखना चाहो तो देख सकते हो, जितनी बार चाहो उतनी बार। यहां देखो जरा, Armature Reaction. अब सर ये क्या होता है? अरे ये कुछ नहीं होता, distortion of main field flux due to armature flux is called armature reaction. Sir फिर से रिपीट करो, distortion of main field flux due to armature flux is called armature reaction. मतलब आर्मेचर फ्लक्स की वजह से मेन फील्ड फ्लक्स के खराब होने को ही हम लोग Armature Reaction कह देते हैं।
अब सर हम लोग इसका इतना केयर कर क्यों रहे डीसी मशीन में? क्योंकि इसके चलते मशीन में आग लग सकती है, इसके चलते हमारा वोल्टेज कम मिल सकता है, इसके चलते हमारे मोटर की स्पीड पे असर पड़ सकता है। अब आपने कहा सर समझाओ, तो ध्यान देना, the effect of armature flux on to the main field flux is called armature reaction. थोड़ी देर के लिए समझने के लिए मैं एक दो पोल की मशीन ले लेता हूं, ठीक है सर, ले लो। अब इस दो पोल की मशीन में मैंने क्या कर दिया, बहुत ध्यान से देखो। मैंने मान लिया यार ये मेरे पास एक जनरेटर है, दो पोल का जनरेटर है, ठीक है, और जनरेटर को मैं इस डायरेक्शन में मान लो घुमा रहा हूं, ठीक है क्या? यस सर। तो अगर मैं इस डायरेक्शन में जनरेटर को घुमा रहा हूं, तुमने कहा सर, और जो हमारे पास ये आर्मेचर के टर्मिनल्स निकल रखे हैं इनको मैंने सिंपली छोड़ रखा है। सिंपली छोड़ने का मतलब यह है कि इनको ओपन छोड़ दिया, कोई लोड नहीं लगाया। तो अगर आपने ओपन छोड़ दिया तो आर्मेचर करंट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी सर। तो मैंने क्या किया यार, ये ऐसा जनरेटर लिया जिसके आर्मेचर करंट जीरो कर दिया, ठीक जी सर। और फील्ड वाइंडिंग में मैंने करंट बहा दी, फील्ड वाइंडिंग में मैंने इस तरह की करंट बहा दी जी सर। इस तरह की करंट बहेगी तो क्या होगा sir, right hand curl rule के मुताबिक अगर करंट यहां से आ रही है और यहां जा रही है, मतलब ये कुछ ऐसा दिख रहा है, समझना मेरी बात को, ठीक है जी सर। तो यहां से आ रही करंट और यहां से अंदर जा रही। अरे बड़ी भयंकर जुकाम हो गया, ठीक है। आपने बोला सर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ये नॉर्थ बन जाएगा यार, और ये साउथ, जहां से magnetic line of forces material से बाहर आती है नॉर्थ, और जहां पे अंदर जाती दिखाई देती हैं वो वापस साउथ बन जाता है, ठीक है क्या जी सर। यहां पर आपने बोला सर सिर्फ मेन फील्ड फ्लक्स आएगा, क्यों सर? आर्मेचर में तो करंट ही नहीं बह रही। जब आर्मेचर में कोई करंट ही नहीं बह रही तो इसका मतलब क्या हुआ सर, आर्मेचर का कोई फ्लक्स नहीं आएगा। भाई करंट नहीं तो एमएमएफ नहीं, एमएमएफ क्या होता है, N into I. Yes sir. आपने बोला सर यहाँ पे अगर हम लोग मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस को देखें तो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस हमें कैसी दिखाई देंगी? मैंने कहा भाई ये देखो, ये तुम्हारी मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस तुम्हें कुछ इस टाइप की दिखाई देंगी। ये क्या है, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस। ये क्या है sir, magnetic flux due to main field only. ये magnetic flux density due to main field only, ठीक है क्या? यस सर। तो हमें मैग्नेटिक फ्लक्स दिखाई दिया जी सर। और ये कौन सा है, मेन फील्ड फ्लक्स है। ये जो फ्लक्स है वो कौन सा फ्लक्स है, मेन फील्ड फ्लक्स है। क्या यहां तक मेरी बात सभी को क्लियर है? बोलिएगा बेटा अच्छे से, सभी लोग क्लियर है क्या? यस सर। सो ये हो गया हमारा flux density distribution due to main field. क्या लिख दूं मैं यहाँ पे, flux density distribution due to main field. Pen बदल के लिख देता हूं, flux density, flux density distribution due to main field only, flux density distribution due to main field only. ठीक है क्या? जी सर। अच्छा, अब अगर आप इस मेन फील्ड की वजह से देखें तो मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस कहाँ होगा? सर जब कंडक्टर यहाँ होगा तो परपेंडिकुलर मोशन कर रहा होगा और जो कंडक्टर यहाँ होगा वो पैरेलल मोशन कर रहा होगा। तो सर यहाँ पर हमें मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस देखने को मिलेगा। बहुत तगड़ा। सर हमें मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस कहाँ देखने को मिला? मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस हमें देखने को मिला यहाँ पर। जी सर, ये हमें magnetic neutral axis as per the magnetic line of forces देखने को मिला। इसको मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस MNA कहते हैं। अच्छा, ज्योमेट्रिकली अगर नॉर्थ और साउथ देखा जाए तो ये ज्योमेट्रिकल नॉर्थ और साउथ है, तो ज्योमेट्रिकली न्यूट्रल एक्सिस कहाँ है? यही है। आपने बोला सर ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस को आप GNA कह दो, यानी आप ये कह सकते हो सर कि अगर हमारा जनरेटर नो लोड पे है तो आर्मेचर का फ्लक्स पिक्चर में आएगा नहीं। इस समय हमारा मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस या ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस दोनों एक ही जगह पे। ज्योमेट्रिकल का मतलब नॉर्थ और साउथ की पोजीशन देखो ज्योमेट्रिकली, और इसके हिसाब से आपका ये मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस है। और अगर मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस को भी देखो तो यही मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस है। तो आपने बोला सर ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस और मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस दोनों सेम होगा जब तक कि आपका सिर्फ मेन फील्ड फ्लक्स एग्जिस्ट कर रहा होगा। ठीक है क्या? जी सर, बहुत बढ़िया। अब हम बात कर लेते हैं flux density distribution due to armature field only. ठीक है, क्या बात करने जा रहा हूं? Flux density distribution due to armature field only. ठीक है sir, so flux density distribution due to armature field only की बात कर लेते हैं। आपने बोला sir flux density distribution due to armature field only, बहुत ध्यान दीजिएगा, बहुत ध्यान दीजिएगा। आपने कहा सर अगर मान लीजिए यहां पे हमने कोई करंट नहीं बहाई, no current in field winding, ठीक है, लेकिन ये नॉर्थ था ये साउथ था, हमको ये पता है, अज्यूम कर रहा हूं, ठीक है, और मैं इसको रेटेड स्पीड पे घुमा रहा हूं, किसको? रोटर को। रोटर को मैं रेटेड स्पीड पे घुमा रखा हूं, किधर? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एज अ जनरेटर। तो यहां ईएमएफ की पोलैरिटी क्या आएगी? तुमने कहा सर ईएमएफ की पोलैरिटी की अगर बात करें तो ये आउटवर्ड आएगी और यहां पे बात करें तो इनवर्ड आएगी। क्या क्लियर है मेरी बात? यस सर। तो आपने कहा सर इंड्यूस्ड ईएमएफ की पोलैरिटी यहां आउटवर्ड आएगी और यहां पर इनवर्ड आएगी। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। अब आपने कहा या एक काम करते हैं यार, इसको हम लोग क्लॉकवाइज घुमा लेते हैं, एंटी क्लॉकवाइज में जगह ऊपर है नहीं मेरे पास, नीचे जगह ज़्यादा अच्छी बन रही है तो क्लॉकवाइज घुमा लेते हैं, फर्क नहीं पड़ेगा कोई भी। चलो हमने जनरेटर को as a generator clockwise direction में घुमा लेते हैं, generator as a generator clockwise direction में घुमा लेते हैं, ठीक है जी सर।
आपने कहा यहाँ पर तो हमने देखा हमारी कोई करंट रोटर में बह नहीं पा रही थी क्योंकि आप रोटर की वाइंडिंग को ओपन रखे थे। यहाँ आप कह रहे हो सर ये नॉर्थ बनेगा, ये साउथ बनेगा, ठीक है, यहाँ तक मैं आपकी बात समझ गया कि ये नॉर्थ बन रहा है और ये साउथ बन रहा है, लेकिन अभी फिलहाल मैं कोई भी फील्ड वाइंडिंग में करंट नहीं दे रखा हूं, ठीक है। और मैं मान रहा हूं कि जो मेरा इसमें करंट बहेगी रोटर की वाइंडिंग में वो रेटेड बहेगी, ठीक। आपने कहा सर ये नॉर्थ है, अगर आप एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो यहां क्या हो जाएगा, क्रॉस, और यहां क्या हो जाएगा, डॉट। इंड्यूस्ड ईएमएफ जो हमें दिखाई देंगे वो ये दिखाई देंगे जी सर। अब अगर इंड्यूस्ड ईएमएफ करंट बहा रहा है और रेटेड करंट बहा रहा है, अगर रेटेड करंट बहा रहा है तो क्या होगा सर, ये बहने वाली करंट एक फील्ड बनाएगी सर। अच्छा, राइट हैंड कर्ल रूल के हिसाब से ये मैग्नेटिक फील्ड कैसी बनाएगी? आपने कहा सर कुछ इस तरह से ये मैग्नेटिक फील्ड बनाता हुआ नजर आएगा। बहुत ध्यान देंगे सभी लोग, बहुत ज्यादा ध्यान देंगे। यस सर, इस तरह से ये मैग्नेटिक फील्ड बनाता हुआ नजर आएगा। यस सर, और ये आउटवर्ड है जी सर, तो ये मैग्नेटिक फील्ड इस तरह से बनाता हुआ नजर आएगा जी सर, बहुत बढ़िया। ये हमारा फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन हो गया ड्यू टू, हाँ जी बेटा, आर्मेचर field, flux density distribution हो गया ड्यू टू आर्मेचर फील्ड। तो अगर आर्मेचर का फ्लक्स देखा जाए तो आर्मेचर का फ्लक्स कहाँ दिखाई दे रहा है? आपने बोला सर आर्मेचर का फ्लक्स मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है, आर्मेचर का फ्लक्स मुझे यहाँ पे इस डायरेक्शन में डायरेक्टेड दिखाई दे रहा है। Yes, this is the armature flux. कह सकता हूं क्या? यस सर, थोड़ा बड़ा दिखा देता हूं। ये हो गया हमारा आर्मेचर फ्लक्स। सॉरी, आर्मेचर फ्लक्स हो गया सर ये। ये हमारा क्या हो गया, फील्ड फ्लक्स या सॉरी आर्मेचर फ्लक्स। आर्मेचर का फ्लक्स। फील्ड फ्लक्स कहां था सर? फील्ड फ्लक्स यहां था। फील्ड फ्लक्स कहां था? फील्ड फ्लक्स यहां था सर। ये हमारा क्या था? फील्ड फ्लक्स। ऐसे दिखा देता हूं, ये हमारा था सर फील्ड फ्लक्स, ठीक है क्या? यस सर, फील्ड फ्लक्स इधर डायरेक्टेड था। आर्मेचर फ्लक्स किधर डायरेक्टेड है सर? इधर डायरेक्टेड है। अब एक्चुअल में जब मशीन हम खरीद के ले आएंगे तो जनरेटर नो लोड पे तो चलाएंगे नहीं, नहीं सर, लोड पे चलाएंगे। मोटर भी हम लोड पे चलाएंगे, नो लोड पे क्यों चलाएंगे? तो अगर लोड पे चलाएंगे तो ये वाला फ्लक्स भी एग्जिस्ट करेगा जिसको हम आर्मेचर फ्लक्स कह रहे हैं जी सर, और ये वाला फ्लक्स भी एग्जिस्ट करेगा जिसको हम फील्ड फ्लक्स कह रहे हैं। तो ये दोनों फ्लक्स एग्जिस्ट करेंगे जी सर। अब जब दोनों फ्लक्स एग्जिस्ट करेंगे तो रिजल्टेंट फ्लक्स कैसा दिखाई देगा? आपने कहा सर देखिए, अगर हमारा यहाँ पर भी रेटेड करंट बह रही है फील्ड वाइंडिंग में भी, है ना, और, और हमारी आर्मेचर वाइंडिंग में भी रेटेड करंट बह रही है, आपने किधर घुमा रखा है, क्लॉकवाइज, अगर रेटेड करंट बह रही है तो इस कंडीशन में सर दोनों फील्ड एग्जिस्ट करेंगी। Yes sir, field armature field भी एग्जिस्ट करेगी और आपकी मेन फील्ड भी। मेन फील्ड ये हो गई बेटा, ध्यान देना, और आर्मेचर फील्ड तुमने कहा सर ये हो गई, तो ये फील्ड इसको क्या करेगी, दबाएगी सर, यस यस दबाएगी, यस सर दबाएगी, तो क्या हो जाएगा, रिजल्टेंट फील्ड जो है वो हमें कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। रिजल्टेंट फील्ड जो है वो हमें कुछ ऐसी देखने को मिलेगी, बहुत ध्यान से देखेंगे सभी लोग। आपने कहा सर रिजल्टेंट फील्ड हमें ऐसी देखने को मिलेगी, ठीक है क्या, यस सर। तो अगर रिजल्टेंट फील्ड हमारी ये हो गई, आपने कहा सर अगर रिजल्टेंट फील्ड हमारी ये हो गई, क्योंकि भाई ये हमारी आर्मेचर मेन फील्ड फ्लक्स था और आर्मेचर फील्ड, तो ये रिजल्टेंट फील्ड हमारी ये हो गई। अगर रिजल्टेंट फील्ड हमारी ये हो गई सर, तो रिजल्टेंट मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस कहाँ दिखाई देगा? आपने बोला sir resultant magnetic neutral axis मुझे यहाँ दिखाई दे रहा भाई, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस से 90 डिग्री। आपने बोला सर कंडक्टर जब यहाँ होंगे तो मैक्सिमम इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा, और जब parallel to magnetic line of forces चल रहे होंगे तो वहाँ पे आप बोलोगे सर मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस है, तो ये एम एन ए हो गया। बहुत तगड़ा। जबकि ज्योमेट्रिकली नॉर्थ और साउथ की पोजीशन देखी जाए तो ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस कहाँ है? आपने बोला सर ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस अपनी ही जगह पे बनी हुई है, ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस तो अपनी ही जगह पे बनी हुई है। यस सर। तो हमने ये पाया कि यार सर अगर हम फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन पे असर पड़ा because of the armature flux. तो आपने कहा सर अगर हम flux density distribution due to main field देखें तो ये दिखाई दे रहा था, flux density distribution due to armature field देखें तो ये दिखाई दे रहा था, और फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन रिजल्टेंट की बात करें तो ये हमें ये दिखाई दे रहा है। रिजल्टेंट फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन से हमने ये पाया कि sir magnetic neutral axis shift कर गई है ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस से। किधर शिफ्ट की है? आपने बोला सर हमने किधर घुमाया था इसे, हमने किधर घुमाया था जनरेटर को, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। जी सर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाया था, तो जो हमारा फ्लक्स आर्मेचर का आया वो नीचे, और इस कंडीशन में हमारा M N A G N A से किधर शिफ्ट कर गया, in the direction of rotation. यही अगर मैंने एंटी क्लॉकवाइज घुमाया होता तो, अगर एंटी क्लॉकवाइज घुमाया होता तो सर एंटी क्लॉकवाइज घुमाया होता तो ये करंट पलट जाती, ये फ्लक्स पलट जाता, जी सर, तो ये वाले को ये इधर ढकेला होता, यस सर, और फिर हमारा फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन जो रिजल्टेंट मिलता वो क्या हो जाता सर, ये इस डायरेक्शन में टिल्ट कर जाता। यानी मैं ये कह सकता हूं क्या कि हमारा Armature Reaction के कारण मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस शिफ्ट कर गया ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस से in the direction of rotation for generator, in the direction of rotation for generator. और यही मशीन अगर यही करंट बहाओगे ना तो मोटर के रूप में इधर चलेगी, opposite to the direction of rotation for motor action. लिख सकता हूं? यस सर। तो हमको ये समझ में आ गया Armature Reaction ने क्या किया। Armature reaction shifts magnetic neutral axis from geometrical neutral axis in the direction of rotation for generator action and against the direction of rotation for motor action. Clear है क्या? यस सर। ये हमारा है रिजल्टेंट फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन। अब आप बोलोगे सर तो इसमें हल्ला क्यों मचा रहे हो, रिजल्टेंट फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन। अब आप बोलोगे सर तो हल्ला क्यों मचा रहे हो, अरे चेंज हो गया तो चेंज हो गया। अरे नहीं, चेंज होने से बहुत कुछ बदल गया। अब आपने कहा सर हमको ब्रश कहां रखना होगा, हम लोग ब्रश हमेशा मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे रखते हैं। ऐसा इस वजह से करते हैं क्योंकि ब्रश के द्वारा जिन दो कॉइल्स को शॉर्ट किया जाता है वो दोनों कॉइल्स मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे होने चाहिए। ब्रश हमेशा ऐसा रखते हैं कि जिन दो ब्रश, जिन दो कम्यूटेटर सेगमेंट्स को ब्रश द्वारा शॉर्ट किया जा रहा है उन दो कम्यूटेटर सेगमेंट से connected coil magnetic neutral axis पे होनी चाहिए। अब अगर ब्रश की पोजीशन यही छोड़ दी जाए तो सर ये इसका इधर का हिस्सा नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में और इधर का हिस्सा साउथ के इन्फ्लुएंस में, और ये वाला जो कंडक्टर है अगर वो नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में आ गया, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, आपने कहा सर मान लीजिए ये हमारे पास नंबर ऑफ कंडक्टर्स थोड़े बढ़ा देते हैं, तो आपने कहा सर ध्यान दीजिएगा, आपने कहा सर Armature Reaction कारण क्या हुआ है, यहां पे अगर ब्रश रखा हुआ है तो ये वाले कंडक्टर सीरीज में है, जी सर, और सर आपका फ्लक्स का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इधर नॉर्थ है और इधर साउथ है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला conductor under the influence of north है, लेकिन ये कनेक्टेड है in series with the conductors under the influence of south. ऐसा होने की कंडीशन में सर, ऐसा होने की कंडीशन में सर ब्रशेस पे हैवी स्पार्किंग प्रोड्यूस होती है, जिसे हम कम्यूटेशन प्रॉब्लम कहते हैं, जो अभी आगे हम पढ़ने वाले हैं। तो कम्यूटेशन की समस्या हो सकती है, ब्रश पे स्पार्किंग हो सकती है ऐसी कंडीशन में। तो ऐसे लिए जो भी हमारी कॉइल कम्यूटेटर सेगमेंट द्वारा जो भी ब्रशेस को शॉर्ट किया, जो भी कम्यूटेटर सेगमेंट ब्रशेस को शॉर्ट करेंगे उनसे connected coils magnetic neutral axis पे होना जरूरी है, उसी के हिसाब से ब्रश की पोजीशन होनी चाहिए। आपने कहा सर यहां तक मैं आपकी बात समझ गया। अब देखो जरा यहां पे।
आपने बोला sir resultant flux density distribution में यही वाली बात मैंने यहाँ पे लिख दी है बेटा, सभी को समझ में आ गया होगा। किसी को भी अगर यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज मुझे बता दें। Armature reaction in DC machine shift magnetic neutral axis in the direction of rotation for generator action and opposite to the direction of rotation for motor action. याद रहेगा? याद रहेगा? यस सर। आ जाओ आगे बढ़ जाते हैं। सर अगर मान लो हम लोग ब्रश को उठा के नए एमएनए पे शिफ्ट कर दें तो, किसी ने मुझसे कहा सर समस्या क्या थी? समस्या यही थी ना कि हमारी मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस जो हैं, हमारी मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस जो हैं वो इस तरह से पाथ ले रही थी, यही समस्या थी ना। हाँ, इनके वजह से क्या हो रहा था, हमारा मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस शिफ्ट कर जा रहा था और हम ब्रश की पोजीशन को लेके परेशान हो रहे थे, क्योंकि ब्रश की पोजीशन अगर सही नहीं थी तो क्या प्रोड्यूस हो रहा था सर, स्पार्किंग प्रोड्यूस हो रहा था हमारे मैग्नेटिक ब्रश एक्सिस पे। जी सर, अगर ब्रश की पोजीशन सही नहीं रखेंगे तो हमारा स्पार्किंग प्रोड्यूस होगा ब्रश एक्सिस पे। तो आपने बोला सर हम क्या कर देते हैं, ये हमारा मान लीजिए ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस है, ये हमारा जीएनए है और एमएनए मान लीजिए इधर शिफ्ट हुआ है। तो आपने कहा सर ये वाली जो कंडीशन हमारी आई थी, इस कंडीशन में नॉर्थ और साउथ है ना, इस कंडीशन में सर प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम यही थी ना कि हमारा एमएनए शिफ्ट कर गया है जीएनए से, हाँ, जबकि ब्रश तो हम जीएनए पे ही रख देंगे। जी सर, तो समस्या हो रही थी। आपने कहा सर एक काम करो ना, ये ब्रश को यहां से खिसका लाओ, ब्रश को यहां रख दो, तो क्या समस्या का निदान हो जाएगा? चलिए एक बार को सोचते हैं। पहली समस्या तो यह है कि ब्रश को हम पता कैसे लगाएं कि कितना शिफ्ट करना है। क्यों? क्योंकि यार जब हम बात करते हैं जनरेटर या मोटर की, तो या तो लोडिंग फिक्स कर दें कि मोटर को हमेशा फुल लोड पे चलाएंगे और फुल लोड के करंट के हिसाब से, नंबर ऑफ टर्न्स के हिसाब से या आर्मेचर का एमएमएफ कैलकुलेट कर ले, ठीक है क्या? जी सर। तब उस हिसाब से तो हम डिग्री नि, निकाल लेंगे कि भाई चलो यहाँ स्पार्किंग हो रही है, इसको घसीट के देखते हैं कि कहाँ रख दें ब्रश, जहां पे स्पार्किंग नहीं होगी वहां छोड़ देंगे। लेकिन अगर मोटर चल रही हो और बार बार आप लोड बदल रहे हो तो क्या बार बार पकड़ के बैठ के ब्रश घिसेंगे क्या? नहीं सर, क्योंकि जब करंट बदलेगी एमएमएफ बदल जाएगा, एमएमएफ बदलेगा तो सर ये जो शिफ्टिंग है इसकी पोजीशन भी बदल जाएगी, तो बार बार ब्रश थोड़ी पकड़ के घिसते रहेंगे। तो पहली समस्या तो आपको समझ में आ गई कि सर अगर मैं निकाल भी लूं कि ब्रश शिफ्ट कर सकता हूं स्पार्किंग से बचने के लिए, तो भी सर ये नहीं पता कि कहां पे शिफ्ट करूं। यहां तक मेरी बात क्लियर है? यस। अब आपने कहा सर चलिए मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि आप फुल लोड पे ही मोटर को चलाएंगे और हमेशा जब फुल लोड पे मोटर को चलाएंगे तो उसके हिसाब से एमएमएफ लेके ब्रश को शिफ्ट कर दीजिए। चलिए आ जाइए यहां पे देखिएगा।
आपने कहा सर हमारे पास ये नॉर्थ था, ये साउथ था, ठीक है जी सर, हम इसको एज अ जनरेटर इधर, या अगर यही मशीन एज अ मोटर होगी तो अपोजिट डायरेक्शन में as per the direction of current हम बता देंगे। आपने कहा सर क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं तो नॉर्थ के इन्फ्लुएंस वाले कंडक्टर में क्रॉस करंट और डॉट के अंडर वाले कंडक्टर्स में, सॉरी साउथ के अंडर वाले कंडक्टर्स में डॉट करंट, ठीक है जी सर। इसके हिसाब से हमारा मेन फील्ड फ्लक्स किधर दिखाई दे रहा है? आपने बोला सर मेन फील्ड फ्लक्स मुझे यहां दिखाई दे रहा है यार, सभी लोग बहुत ध्यान देंगे। यस सर, ये हमें मेन फील्ड फ्लक्स दिखाई दे रहा था। यस सर, ये हमें main field flux phi F दिखाई दे रहा था। और आर्मेचर में बहने वाली करंट की वजह से, आर्मेचर में बहने वाली करंट की वजह से आपने बोला सर ये आपको आर्मेचर फ्लक्स नजर आ रहा था, ये आपको आर्मेचर फ्लक्स नजर आ रहा था, ठीक है क्या? यस सर, ये हम फाई ए आर का नाम दे देते हैं। फाई ए आर का मतलब Armature Reaction फ्लक्स, ठीक है। Armature Reaction फ्लक्स और मेन फील्ड फ्लक्स, इन दोनों का हमने फेजर सम किया, हमने फेजर सम किया तो हमें क्या मिल गया सर? रिजल्टेंट फ्लक्स मिला। रिजल्टेंट फ्लक्स हमें मान लीजिए मिल गया यहाँ पे, रिजल्टेंट फ्लक्स मान लीजिए हमें मिल गया यहाँ पे, ठीक है, यस सर। अब आपने कहा सर यार रिजल्टेंट फ्लक्स ये है ना, यस सर, मतलब ये रिजल्टेंट फ्लक्स का मतलब मैं समझ गया सर, मतलब आप ये कहना चाह रहे हो कि हमारी मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस जो हैं वो कुछ इस तरह से पाथ लेती हुई दिखाई दे रही होंगी, इस तरह से पाथ लेती हुई दिखाई दे रही होंगी, इस तरह से पाथ लेती हुई दिखाई दे रही होंगी। Yes, so magnetic line of forces इस तरह से पाथ ले रही, यही ना जी सर। तो इससे समस्या क्या हो रही है? आप ब्रश को उठा के शिफ्ट कर दो। कहाँ शिफ्ट कर दूं? आपने बोला सर एक काम करो, ब्रश को उठा के ना नई पोजीशन पे शिफ्ट कर दो, क्योंकि अब अगर आप देखो तो इस वाले ब्लू वाले पिंक वाले लाइन से 90 डिग्री पे आपका मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस है जी, ये हमारा अब नया मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस है, जबकि ज्योमेट्रिकल एक्सिस कौन सा था? आपने बोला सर ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस आपके पास ये वाला था, ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस आपके पास ये वाला था, ठीक है, यस सर। तो ये हमारा जी एन ए था और अब हमारा एम एन ए शिफ्ट कर गया जी एन ए से, ये हमारा जी एन ए है, ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस और मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस हमारा। यहां तक तो सबको समझ में आ चुका है, कई बार लिख दिया। आपने बोला सर नए मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस के हिसाब से ब्रश को शिफ्ट कर दो, ब्रश को उठा के यहां शिफ्ट कर दो सर, ब्रश को नए मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे शिफ्ट कर दो सर, ठीक है क्या जी सर। चलो ब्रश को नए मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे शिफ्ट कर देते हैं तो क्या होगा सर, जितने भी कंडक्टर्स इसके इधर हैं वो साउथ के इन्फ्लुएंस में आ जाएंगे और जो भी कंडक्टर इसके ऊपर हैं वो नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में आ जाएंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ सर, इन सब में क्रॉस करंट आ जाएगी और इन सब में डॉट करंट आ जाएगी। यस सर, इन सब की क्रॉस करंट और इन सब की डॉट करंट अब किधर Armature Reaction फ्लक्स बनाएगी सर, नई डायरेक्शन में बनाएगी।
वो नई डायरेक्शन कौन सी है? आ जाइए मैं आपको यहाँ थोड़ा सा बाहर करके दिखा देता हूँ ताकि साफ सुथरा दिखाई देगा। आपने कहा सर ये हमारे पास फील्ड फ्लक्स था, बहुत ध्यान दीजिएगा बेटा, बहुत ध्यान दीजिएगा, मैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आ चुका हूँ। आपने बोला सर ये फील्ड फ्लक्स था, जी सर चलिए ये फील्ड फ्लक्स था। उसके बाद आपने बोला सर हमारा ये हमारा आर्मेचर फ्लक्स था, जी सर ये हमारा आर्मेचर फ्लक्स था, ये हमारा आर्मेचर फ्लक्स था, आर्मेचर फ्लक्स था, ठीक है सर। फील्ड फ्लक्स हो गया, आर्मेचर फ्लक्स हो गया, रिजल्टेंट फ्लक्स, आपने बोला सर रिजल्टेंट फ्लक्स जो है वो इन दोनों का फेजर सम आपने दिखा रखा है। रिजल्टेंट फ्लक्स कंपेयर करने के लिए दोनों फिगर बना दिया हूं, बहुत ध्यान दीजिएगा। रिजल्टेंट फ्लक्स के हिसाब से सर हमारा नया ज्योमेट्रिकल न्यू मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस कहाँ है, ये हमारा नया मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस है। और अगर हम इसी पे ब्रश को शिफ्ट कर देते हैं और सेम करंट रखते हैं तो आप बोलेंगे सर ये जितना एफ ए आर है उतना ही हमारा, जितना एफ ए आर है उतना ही हमारा, हाँ जी बहुत ध्यान रखिएगा, एफ ए आर न्यू भी हो जाएगा, ये रिजल्टेंट फ्लक्स है, एफ ए आर न्यू भी हो जाएगा, ठीक है, उतना ही मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड में उतना ही हमारा ये भी हो जाएगा। सर्कल खींच दिया जिसका रेडियस एफ ए आर है, तो ये आपका F A R new position हो गई। जी sir, F A R new position, new position, मेरी बात क्लियर है? Yes sir. F A R की न्यू पोजीशन और एफ एफ की न्यू पोजीशन यही वाली है, तो एफ रिजल्टेंट हमारा ये आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ सर, एफ रिजल्टेंट की वैल्यू घटती हुई दिखाई दे रही है। आपने बोला सर यार मैंने जब ब्रश को उठा के शिफ्ट किया ना, मैंने जब ब्रश को उठा के शिफ्ट किया बिना लोडिंग बदले हुए, तो मैं ये देख रहा हूं सर यार जब मैं ब्रश को उठा के शिफ्ट किया बिना लोडिंग बदले हुए, तो मैं ये देख रहा हूं Armature Reaction आ तो उतना ही रहा है लेकिन रिजल्टेंट फ्लक्स घट जा रहा है। रिजल्टेंट फ्लक्स घटने को मैं कैसे समझूं सर? मतलब कहने का ये हुआ कि अगर रिजल्टेंट फ्लक्स घट जा रहा है तो हमारा अगर ये जनरेटर हुआ तो ये होता है K dash phi omega M, मतलब हमारा रिजल्टेंट फ्लक्स घट रहा है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ Armature Reaction के कारण घट जाएगा जनरेटर में। यही अगर मोटर हुआ सर, मोटर हुआ तो सर हमारा ओमेगा एम क्या होता है, ओमेगा एम होता है यार V minus V minus I A R A, V minus I A R A upon K phi. आपने बोला सर फ्लक्स अगर घट रहा है तो ओमेगा एम हमारा बढ़ जाएगा। सर मोटर और जनरेटर दोनों में हमको असर देखने को मिला कुछ अलग सा। क्या सर, मोटर की स्पीड Armature Reaction के कारण बढ़ गई और जनरेटर में इंड्यूस्ड ईएमएफ घट गया, मतलब टर्मिनल वोल्टेज अफेक्टेड हुआ। यस, किस लिए सर, हमने सिर्फ उठा के ब्रश शिफ्ट किया था और कुछ नहीं बदला था, फिर भी ये बदल गया। अब इसकी वजह से जो हमारा टर्मिनल वोल्टेज में बदलाव आया ना, उसको हम लोग Armature Reaction ड्रॉप के रूप में देख लेते हैं। आपने बोला सर टर्मिनल वोल्टेज हो जाएगा E A minus I A R A, तो यार sir E A minus I A R A minus armature reaction drop भी लिखना पड़ेगा अगर ई ए मैं के डैश फाई लेके चलता हूं तो, जहां पे फाई मैं किससे कैलकुलेट कर रहा हूं सर, मैं फाई जो है बिना Armature Reaction के केवल मेन फील्ड फ्लक्स को लेके चल रहा हूं तब वो फाई होगा। तो Armature Reaction के कारण थोड़ा सा फ्लक्स घटता हुआ दिखा। कब? आपने बोला सर अगर ब्रशेस को शिफ्ट किया तब।
अच्छा, ब्रशेस को शिफ्ट किया तो Armature Reaction के कारण फ्लक्स घटा हुआ दिखा। क्यों? इसको समझने के लिए इंजीनियर्स ने कहा यार एक काम करो, इसको दो कंपोनेंट में रिजॉल्व कर लो, ठीक है, एक आपका वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल। ये जो आपने हॉरिजॉन्टल लिखा उसको आप F A R cross magnetising कह दो, यानी cross magnetising effect of armature reaction. और यहां पर जो आपने वर्टिकल कंपोनेंट लिया ये एफ एफ के उल्टा है, इसको आप एफ ए आर डीमैग्नेटाइजिंग कह दो। बहुत तगड़ा यार, पता है लोगों ने कहा यार अगर हम ब्रश शिफ्ट करेंगे, अगर हम ब्रश को शिफ्ट करेंगे तो क्या होगा सर? अगर हम ब्रश को शिफ्ट करेंगे तो हमारा ब्रश को शिफ्ट करेंगे तो हमारा रिजल्टेंट फ्लक्स घट जाएगा। रिजल्टेंट फ्लक्स घटने को हमने कहा कि यार दो इफेक्ट है Armature Reaction का, एक क्रॉस मैग्नेटाइजिंग है जो कि इसकी पोजीशन को बदल रहा है और दूसरा डीमैग्नेटाइजिंग है जिसकी वजह से इसका फ्लक्स घट रहा है। इंजीनियर ने ऐसे समझा तो दिया, लेकिन एक्चुअल पिक्चर में क्या हो रहा है? आपने बोला सर एक्चुअल पिक्चर में ये हो रहा है, एक्चुअल पिक्चर में ये हो रहा है कि हमारा फ्लक्स यहां से इस तरह से पाथ ले रहा है। तो आपने तो इतना बड़ा सा सरफेस एरिया दिया था जिससे कि फ्लक्स बाहर निकले, लेकिन Armature Reaction के कारण फ्लक्सेस का कॉन्सेंट्रेशन एक पोल टिप पे बढ़ गया है और दूसरे पोल टिप पे घट गया है। जी सर, इस कारण से ये पोल टिप सैचुरेट कर जाएगा और ओवरऑल फ्लक्स जो बाहर निकल रहा था वो स्लाइटली घट जाएगा। सो एक्चुअल में डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट को अगर समझा जाए तो that is because of the saturation of flux over one half of the pole tip. क्या मेरी बात समझ में आई? बोलो भाई। यस सर, हमने सर ये भी समझा जो इंजीनियर्स ने समझाया और जिस कारण से ये हुआ ये भी हम लोगों ने फील किया। बोलो यहां तक मेरी बात क्लियर है? आपने बोला सर ब्रश शिफ्ट कर नहीं सकते, क्यों? क्योंकि लोड बदलेगा तो सर बार बार ब्रश की पोजीशन बदलेगी, क्योंकि एमएनए की पोजीशन बदलेगी। लेकिन मान लीजिए अगर ब्रश शिफ्ट कर भी सकते हैं फुल लोड पे, तो सर ब्रश शिफ्ट करने का असर क्या मिलेगा? सर डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट इंट्रोड्यूस हो जाएगा। सो डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट इंट्रोड्यूस होने का अर्थ क्या हुआ सर? हमारा ओवरऑल फ्लक्स घटना, ईए घटना यानी टर्मिनल वोल्टेज जनरेटर के केस में घटना और मोटर के केस में स्पीड का बढ़ना। क्या मेरी यहां तक बात आपको समझ में आई है? सभी लोग फटाफट बता दीजिए। यस सर, यहां तक समझ में आई। सर आपने ब्रश शिफ्ट किया क्यों? कॉम्यूटेशन को इंप्रूव करने के लिए। कॉम्यूटेशन को इंप्रूव करने के लिए मैंने ब्रश को शिफ्ट किया। अब कॉम्यूटेशन क्या है सर, अभी समझाता हूं थोड़ी देर में, जब पहुंच रहा हूं वहां तक। कॉम्यूटेशन को इंप्रूव करने के लिए मैंने ब्रश को शिफ्ट किया और ब्रश को शिफ्ट करने का एक नेगेटिव असर देखने को मिला, डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट इंट्रोड्यूस हुआ। आपने कहा सर हम लोग याद रखेंगे, commutation is improved by shifting of brush but demagnetizing effect is introduced that increases motor speed and reduces terminal voltage.
आगे मैंने आपको असली कारण भी समझाया। Magnetic flux density is increased over one pole tip and decreased over another pole tip, but the total flux produced by each pole is slightly reduced due to the pole tip saturation. Therefore, demagnetizing effect is introduced due to brush shifting. क्या यहां तक मेरी बात सभी को समझ में आई है? बहुत तगड़ा असर। तो आपको ये वाली बातें याद रखनी है, याद रख पाओगे? बहुत तगड़ा। आगे बता, जल्दी से एक बार थंब बना दिया करो यार, इससे पता चल जाता है कि हाँ आपको मेरी बात समझ में आ गई। अब हम लोग आ जाते हैं फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन के वेव शेप पे। कई बार पूछता है कि किसकी वेव कैसी होगी, तो जल्दी से बात इसकी भी कर लेते हैं। जल्दी से बताओ, यहां तक क्लियर है सभी को? बढ़िया सर। आ जाओ बात कर लेते हैं flux density distribution in the air gap of DC machine. Flux density distribution in the air gap of DC machine. बहुत ध्यान देंगे सभी लोग। तो यार दो पोल की मशीन थी, हम लोग दोनों पोल की मशीन को पोल को खोल देते हैं, ठीक है। यस सर, ध्यान दो बेटा, बड़ा आसान है याद रखना। मेरे पास दो पोल की मशीन थी ना, अभी मैंने आपको दिखाया था, तो इन दोनों पोलों को खोल देते हैं। यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था ये दो पोल की मशीन थी, नॉर्थ साउथ, इसको ओपन करके दो साइड में कर देना, पूरा ये भी बांट दे रहे दो भाग में, ठीक है, ताकि हम लोग flux density distribution air gap में समझ सके, ठीक है जी सर। तो यहाँ पे देखो जरा, यहाँ पर मैं ले लेता हूं साउथ और यहाँ ले लेता हूं मैं नॉर्थ, ठीक है जी सर। अब तुमने कहा यार सर नॉर्थ से फ्लक्स बाहर निकलेगा, जी सर, तो यहाँ पे मैं फ्लक्स को बाहर निकलता हुआ दिखा देता हूँ। ये मेरा नॉर्थ से फ्लक्स बाहर निकलेगा जी सर, और साउथ में फ्लक्स मेरे को अंदर जाता हुआ दिखाई देगा जी सर, फ्लक्स साउथ में मुझे अंदर जाता हुआ दिखाई देगा जी सर। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि रोटर में कोई करंट नहीं बह रही, हमने सिर्फ करंट कहाँ बाहर रखी है, हमने सिर्फ करंट बाहर रखी है फील्ड वाइंडिंग में। ओके सर, नॉर्थ से फ्लक्स बाहर निकलेगा और साउथ से फ्लक्स एंटर करेगा, ठीक है क्या? यस सर। तो हमने यहां पर आपको इस तरह से शो कर दिया, चलेगा? यस सर। अच्छा मान लीजिए आर्मेचर के जो कंडक्टर्स हैं इनमें कोई करंट नहीं बह रही, ठीक है, तो ये जो फ्लक्स बाहर आ रहा है वो फ्लक्स जितना दूर ये है पोल टिप के जस्ट नीचे, वहां आपको फ्लक्स कैसा दिख रहा है? आपने बोला सर मुझे फ्लक्स यहां पे ऐसा दिख रहा है पोल टिप के जस्ट नीचे, ये कैसा हो गया सर? एक जैसा, पोल टिप के जस्ट नीचे एक जैसा दिख रहा है, ठीक है जी सर। और पोल टिप से जैसे ही मैं दूर जाता जा रहा हूं, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस कैसी होती जा रही है सर? घटती हुई नजर आ रही है। पोल टिप से आप जैसे जैसे दूर जाते जा रहे हैं मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस घटती हुई नजर आ रही है। सिमिलरली यहां भी क्या है, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस मुझे घटती हुई नजर आ रही है, ठीक है क्या? यस सर।
फिर सर साउथ का इन्फ्लुएंस चालू हो जाएगा, साउथ में पोल टिप की तरफ बढ़ रही है, यस सर। फिर पोल टिप के नीचे कांस्टेंट है, यस सर, और उसके बाद फिर सर आपकी घट रही है और जीरो। आपने बोला सर ये किस तरह का फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन है, तो फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन अगर देखा जाए due to main field only, आपने बोला फ्लैट टॉप्ड है सर। ये कैसा है? फ्लैट टॉप्ड। ये वाली जो एक्सेस है यहां पर क्या है? मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सेस है, yes sir, magnetic neutral axis है। नहीं सर इसको मैग्नेटिक न्यूट्रल मत लिखो, क्या लिखो? ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस लिखो, as per the direction of, as per the direction of current. ये ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस है, ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस है, ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस है। So flux density distribution, flux density distribution due to main field only कैसा दिखा? आपने बोला सर फ्लैट टॉप, ठीक है क्या? थैंक यू उज्जवल जी। आपने बोला सर फ्लैट टॉप्ड है, अच्छा फ्लैट टॉप्ड है। इसके बाद आ जाते हैं यार कि हम अगर मान लो हमारे पास ये जनरेटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एज अ जनरेटर घुमा रहे होते, एज अ जनरेटर हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहे होते और सिर्फ हमारे रोटर पे करंट होती, तो नॉर्थ के अंडर वाले में कैसी करंट होती सर? नॉर्थ के इन्फ्लुएंस वाले में क्रॉस होती, अभी अभी आपने दिखाया भी था, नॉर्थ के इन्फ्लुएंस वाले में क्रॉस होती, और साउथ के इन्फ्लुएंस वाले में कैसी होती सर? साउथ के इन्फ्लुएंस वाले में डॉट होती। ठीक है यार, तो अगर मैं क्रॉस करंट की बात करूं तो क्रॉस करंट किस तरह का फ्लक्स बनाती सर? ये इस तरह का फ्लक्स बनाती, दिख रहा है क्या? यस सर, क्रॉस करंट इस तरह का फ्लक्स बनाती। डॉट करंट कैसा फ्लक्स बनाती सर? डॉट करंट कुछ इस तरह का फ्लक्स बनाती। बहुत बढ़िया, बोलो मेरी बात क्लियर है क्या? यस सर। तो ये दोनों फ्लक्सेस यहाँ पे कैसे दिखाई दे रहे हैं सर? ऐसे पीक की तरफ ले जाते हुए, फिर यहाँ पे दूर जाते हुए, और फिर साइड में पीक की तरफ जाते हुए दिख रहे हैं? यस सर, हमको दिख रहे हैं। यानी फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन अगर मैं सिर्फ और सिर्फ आर्मेचर करंट के कारण देखूं तो flux density distribution due to armature current मुझे कैसा देखने को मिलता? आपने बोला sir flux density distribution due to armature current आपको ट्रायंगुलर देखने को मिलता। लेकिन यार जो हमारा conductor just magnetic neutral axis पे होता उसमें कोई करंट नहीं होती। जी सर, तो यहाँ पे पूरी तरह से ट्रायंगुलर मिलने के बजाय थोड़ा हॉर्स शू शेप मिलता। हॉर्स शू कहाँ मिलता? बर ब्रश एक्सेस पे। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर।
हॉर्स शू या शेडल कह सकते हो। तो हॉर्स शू शेप हमें कहां मिला? आपने बोला सर हॉर्स शू शेप हमें मिल रहा है ब्रश एक्सेसेस पे। मेरी बात क्लियर है क्या? यस सर। तो आपने बोला flux density distribution due to armature field only is triangular and horseshoe at brush axes. Yes sir. यहां पे अगर ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस पे ही ब्रश रखा होता तो आप बोलते सर ब्रश एक्सिस पे हमें क्या मिल रहा है? हॉर्स शू मिल रहा है। जी सर, एक चीज और पता चल गई। क्या सर? यार सर हमको ये पता चल गया कि हमारा आर्मेचर का फ्लक्स हमेशा डायरेक्टेड होता है और towards the brush axis. Armature का फ्लक्स किधर डायरेक्टेड है? Towards the brush axis. अब यहाँ तीन ब्रश नहीं है, दो ही ब्रश हैं। मशीन को मैं ऐसे खोल दिया हूं ना, इसलिए तुम्हें तीन तीन नजर आ रहे हैं। दो ब्रश, ये ऐसे करोगे ना तो ये ये वाला ब्रश और ये वाला ब्रश सेम है, ठीक है जी सर। <coughs> आपने कहा सर यहां तक भी आपकी बात समझ में आ गई, ट्रायंगुलर भी समझ में आ गया। अब एक काम करते हैं, ये पिंक वाला और ये ग्रीन वाला दोनों फ्लक्स एग्जिस्ट कर रहा है जब मशीन चल रही है, तो तो इन दोनों फ्लक्सों को जोड़ दो तो क्या मिल जाएगा तुम्हें? रिजल्टेंट फ्लक्स। अब तुमने कहा सर रिजल्टेंट फ्लक्स कैसा होगा? जरा रिजल्टेंट फ्लक्स पे मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे, ये ठीक नहीं बना हुआ है, ठीक बना हुआ है। चलो रिजल्टेंट फ्लक्स कैसा हो जाएगा सर, बहुत ध्यान से देखना बेटा। रिजल्टेंट फ्लक्स में ये जीरो है, ये नेगेटिव में है तो नेगेटिव से चालू होगा, यस सर, ठीक है। फिर यहाँ पे आपका ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगा, ये नेगेटिव में है, ये पॉजिटिव में है, ऑलमोस्ट जीरो कर दिया। फिर यहाँ पे ये कांस्टेंट है और ये आपका बढ़ रहा है तो ये आपका बढ़ेगा, ठीक है जी सर। फिर उसके बाद आपने बोला सर इसके बाद ये आपका पॉजिटिव में नीचे आ रहा है, ये आपका ऊपर जा रहा है, थोड़ा नीचे आएगा, ये जीरो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ फ्लक्स रह जाएगा जी सर। फिर उसके बाद ये नेगेटिव में मैक्सिमम हो रहा है और ये भी घट रहा है तो ये तेज़ी से घटेगा। यहाँ के बाद ये नेगेटिव में मैक्सिमम हो गया और ये भी नेगेटिव की तरफ आने लग गया तो ये बढ़ने लगेगा, फिर ये इस तरह से आपको दिखाई देगा, ठीक है क्या जी सर। अब <clears throat> अगर सैचुरेशन को कंसीडर करें, ऐसा तो नहीं है कि फ्लक्स बढ़ रहा है तो उसी डायरेक्शन बढ़ता चला जाएगा। अगर हम सैचुरेशन को कंसीडर करें तो ये वाला पोर्शन हमें नहीं मिलता जी सर। अगर ये वाला पोर्शन हम निग्लेक्ट कर दें तो हमारा जो वेव शेप है वो कैसा बन गया? आपने बोला सर ट्रेपेजॉइडल शेप का बन गया। तो resultant flux density distribution in the air gap of DC machine is trapezoidal in shape. आपने बोला सर यहां पर हमने ये चीज महसूस करी कि मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस, जो पहले ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस था वहां पे इतना फ्लक्स है, जो पहले ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस था वहां पे इतना फ्लक्स है, जो पहले ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस था वहां पे इतना फ्लक्स है। फ्लक्स होने का अर्थ क्या हुआ सर कि ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस पे ही अगर हमने ब्रशेस को रखा तो यहां से कॉम्यूटेशन की समस्या स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि जो कॉइल्स कॉम्यूटेटर सेगमेंट से कनेक्टेड होंगे जो कि ब्रशेस द्वारा शॉर्ट हो रहे होंगे at the time of commutation, वहां पर सर ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। अब कॉम्यूटेशन कॉम्यूटेशन क्या है सुनते जाओ बेटा, अभी आने वाला है, एक साथ नहीं आ जाएगा, आगे आएगा, ठीक है। तो आपने बोला सर यहां तक आपकी बात समझ में आ गई कि ये न्यूट्रल जोन, न्यूट्रल जोन को क्या बोलते हैं? कॉम्यूटेटिंग जोन। न्यूट्रल जोन में फ्लक्स आ गया, किसकी वजह से? आर्मेचर फ्लक्स की वजह से। Armature Reaction के कारण न्यूट्रल जोन में फ्लक्स एस्टेब्लिश हो गया, यानी जहां पे फ्लक्स नहीं होना चाहिए वहां पे आपका फ्लक्स है। आपने बोला सर मैं कॉम्यूटेशन को इंप्रूव करने के लिए क्या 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 कर सकता हूं? मैंने कहा यार तुम एक काम करो, ब्रश को बीटा डिग्री शिफ्ट कर दो, ब्रश को बीटा डिग्री शिफ्ट कर दो। क्यों सर? क्योंकि मुझे नई मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस अब यहां नजर आ रही है। तुमने कहा सर मुझे नई मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस अब यहां नजर आ रही है, देखो ना सर यहां पे फ्लक्स जीरो है, मुझे नई मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस सर यहां नजर आ रही है। जी सर मुझे नई मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस सर यहां नजर आ रही है। सर आप एक काम करो, आप ब्रशेस को ना उठा के बीटा डिग्री शिफ्ट कर दो, क्योंकि अगर आपने ब्रशेस को उठा के बीटा डिग्री इलेक्ट्रिकल शिफ्ट कर दिया तो फिर ये जो ट्रेपेजॉइडल शेप है वो फ्लैट टॉप्ड शेप में बदल जाएगा। तो अगर ब्रशेस को अप्रोप्रिएट डिग्री घुमा दिया जाए तब रिजल्टेंट फ्लक्स डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कैसा हो जाता है sir? Flat top. No load पे flux density distribution flat top. Armature का flux density distribution triangular, saddle और horse shoe at brush axes. Resultant flux density distribution depends upon saturation and trapezoidal. In case if the brushes are given an actual lead or appropriate lead, then resultant flux density distribution will become flat top. क्या मेरी बात क्लियर है? बहुत बेहतरीन। आपने कहा सर आर्मेचर के फ्लक्सेस के बारे में, डीसी मशीन के एयर गैप फ्लक्सेस अलग अलग कारणों से आने वाले अलग अलग शेप हमने देखा। सर ये शेप हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्या ये हमारे टॉर्क या फिर हमारे जनरेटेड वोल्टेज को इफेक्ट करता है? नहीं करता है। सर जब ना ना टॉर्क इफेक्ट करता है ना जनरेटेड वोल्टेज, तो पढ़ा क्यों रहे हो? क्योंकि इसकी वजह से मशीन जल जाती है। अच्छा, वेव शेप की वजह से मशीन जल सकती है, इसलिए पढ़ा रहा हूं। ये हमारे टॉर्क को या फिर हमारे इंड्यूस्ड ईएमएफ वेव शेप पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। हाँ, डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट का असर पड़ेगा आपने बोला, लेकिन वेव शेप से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कैसी वेव शेप है। बहुत बढ़िया। तो यहां मैं जल्दी से बता देता हूं, air gap flux density distribution due to main field is flat topped, air gap flux density distribution due to armature current is triangular in shape, air gap resultant flux density distribution, resultant flux density distribution depends upon saturation and trapezoidal और पीकी इन शेप। ठीक है, फिर उसके बाद आता है space wave of the air gap flux density distribution neither affect torque nor voltage. तो सर पढ़ा क्यों रहे हो? मशीन जल जाती है इसलिए पढ़ा रहा हूं। आगे Armature Reaction क्या एस्टैब्लिश कर देता है? फ्लक्स एस्टैब्लिश कर देता है। कहां? न्यूट्रल जोन में, जिसको हम लोग कॉम्यूटेटिंग जोन भी कहते हैं।
This will induce the voltage in a coil undergoing commutation that produces commutation problem. अब तुमने कहा सर कम्यूटेशन प्रॉब्लम बता दो क्या है, इतना तो समझ में आ गया, ठीक है। चलो यार आगे बढ़ जाते हैं। कम्यूटेशन प्रॉब्लम से पहले थोड़ा डीमैग्नेटाइजिंग और क्रॉस मैग्नेटाइजिंग सुन लेते हैं, उसके तुरंत बाद कम्यूटेशन पे चल लेते हैं। क्या है सर डीमैग्नेटाइजिंग और क्रॉस मैग्नेटाइजिंग, बताइए, ठीक है। बहुत ध्यान दीजिएगा सभी लोग, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूं अब। डीमैग्नेटाइजिंग और क्रॉस मैग्नेटाइजिंग क्या है सर? आपने बोला सर हमने यहाँ पर करंट बहाई थी, ये बना था नॉर्थ और ये बना था साउथ, ठीक है। आपने कहा सर हमने यहाँ पर, हमने यहाँ पर मान लीजिए machine as a generator use कर लिया क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, या मोटर की तरह यूज कर लिया एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। हमारा सर आपने ये भी कहा था कि ये मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस है, नहीं सर ये ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस है। मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस ये होगा या नहीं ये निर्भर करता है सर कि हम ब्रश शिफ्ट, हम जो है वो लोड पे चला रहे हैं या नो लोड पे, ठीक है। तो चलिए ये हमारा ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस का नाम दे देता हूँ, ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस। अब आ जाइए हम लोग यहाँ पे चल लेते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। आपने कहा सर अगर हमको जनरेटर के रूप में इधर चला रहे हैं तो यहाँ क्या होगा, क्रॉस होगा, और यहाँ क्या आ जाएगा, डॉट आएगा सर, ठीक है यार, यहाँ क्रॉस आएगा और यहाँ डॉट आएगा। अगर जनरेटर क्लॉकवाइज घूम रहा है या मोटर एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है तो यही आर्मेचर की करंट होगी, ठीक है जी सर। अब आपने कहा सर अगर हम Armature Reaction का असर देखें तो रिजल्टेंट, तो हमारा मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस कहाँ शिफ्ट कर जाएगा, तो आपने कहा सर मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस हमारा यहाँ शिफ्ट कर जाएगा, ठीक है क्या, यस सर। आपने कहा सर अगर मुझे, अगर मुझे स्मूथ कम्यूटेशन चाहिए, अगर मुझे स्मूथ कम्यूटेशन चाहिए तो ब्रशेस को मुझे शिफ्ट करना होगा in the direction of rotation for generator, है ना, यस सर। ब्रशेस को मुझे शिफ्ट करना होगा in the direction of rotation for generator और against the direction of rotation for motor action, yes sir. आपने बोला सर मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस हमारा मान लीजिए जनरेटर है तो इधर शिफ्ट हो जाएगा, yes sir. For smooth commutation, for smooth commutation यानी ब्रशेस पे स्पार्कलेस कम्यूटेशन मिले, ब्रश पे मतलब ब्रश पे बिल्कुल भी स्पार्क ना प्रोड्यूस हो, इसके लिए आपने बोला सर ब्रशेस को शिफ्ट करना होगा beta degree electrical in the direction of rotation for generator and against the direction of rotation for motor action, yes sir. तो आपने बोला सर बीटा डिग्री इधर कर दो अगर इधर घुमा रहे हो तो, और अगर मोटर है तो आप कह सकते हो सर हम मोटर या जनरेटर के लिए बीटा डिग्री की बात कर लेते हैं किसी एक साइड में, depending upon the direction of rotation of generator और depending upon the direction of rotation of motor. आपने बोला सर हम स्मूथ कम्यूटेशन के लिए बीटा डिग्री इलेक्ट्रिकल घुमा सकते हैं। अगर हम बीटा डिग्री इलेक्ट्रिकल बीटा डिग्री इलेक्ट्रिकल इधर अगर जनरेटर घूम रहा है तो बीटा डिग्री इलेक्ट्रिकल इधर, मोटर इधर घूम रहा है तो against the direction of rotation beta degree इधर, ब्रशेस को शिफ्ट कर दे। अगर इधर जनरेटर घुमा रहे होते तो इधर शिफ्ट कर देते। यहाँ तक मेरी बात क्लियर है? यस सर, बहुत बढ़िया यार। अब आपने कहा सर यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, मुझे मतलब है डी मैग्नेटाइजिंग और क्रॉस मैग्नेटाइजिंग कंडक्टर से। मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस कैसे आ रही हैं, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस कैसे आ रही हैं? आपने कहा sir magnetic line of forces हमारी ये दिखाई दे रही है, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस। अब सब कुछ मैं ग्रीन से बना दूं क्या? ग्रीन से नहीं, व्हाइट से बना देता हूं, थोड़ा बड़ा कर लेता हूं। आपने बोला सर ये मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस है, तो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस हमारी कुछ इस तरह से जा रही है। सबको नजर आ रहा है क्या? सबको नजर आ रहा है? बोलो बोलो, सबको नजर आ रहा है क्या? मान लो entire magnetic line of forces जितनी भी हमारा स्टेटर प्रोड्यूस किया उन सबको मैंने दो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस के रूप में देख लिया, तो इस तरह से हमारा फ्लक्स जा रहा है। जी sir. Sir brushes short conductor placed on GNA और एमएनए, क्या ब्रशेस शॉर्ट कंडक्टर? नहीं समझा प्रखर, क्या कह रहे हो? अच्छा तुम ये कहना चाहते हो कि ब्रशेस आर प्लेस्ड मतलब जीएनए या एमएनए, ऐसा पूछना चाहते हो क्या? देखो बेटा ऐसा है कि हम एमएनए का पता लगा नहीं सकते प्रैक्टिकली, क्योंकि लोड बदलेगा तो एमएनए बदल जाएगा। हाँ जीएनए हमको पता है क्योंकि ज्योमेट्रिकली नॉर्थ और साउथ की जो जगह है उसके हिसाब से यही न्यूट्रल होगा, समझ रहे हो? ठीक है, अभी तुम सुनते जाओ, आगे बहुत सारी बढ़िया चीज आने वाली है, थोड़ा सा सब्र बहुत जरूरी है, ठीक है, देखते जाओ। आपने कहा सर अगर entire magnetic line of forces को दो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस में बांट दें तो ऐसे जाएगा? जी सर। अच्छा आपने बोला सर किधर घुमा रहे थे? इधर। अगर ब्रशेस को नई पोजीशन पे शिफ्ट कर दिया तो ये वाले कंडक्टर किसके इन्फ्लुएंस में आ गए जरा बताना। तुमने कहा सर इसके इधर नॉर्थ हो गया और इसके इधर साउथ हो गया, तो नॉर्थ वाले में क्या हो जाएगा? क्रॉस हो जाएगा सर। नॉर्थ वाले में क्या हो जाएगा सर? क्रॉस हो जाएगा। और साउथ वाले में क्या हो जाएगा सर? डॉट हो जाएगा। कब? जब आपने ब्रश को शिफ्ट कर दिया तो साउथ वाले में डॉट हो गया सर और नॉर्थ के इन्फ्लुएंस वाले जो है उनमें क्रॉस हो जाएगा। ऐसा होगा ना? Yes sir. If the brushes are shifted in the direction of rotation for generator or against the direction of rotation for motor for a sparkless commutation, then then the conductors lying between angle 2 beta degree electrical, कितना? 2 बीटा डिग्री। जो कंडक्टर्स 2 बीटा डिग्री में लाई कर रहे हैं उनकी करंट देखो जरा कैसी है। तुमने कहा सर ये वाली करंट है, ये वाली करंट का मतलब ये फ्लक्स कैसे बनाएंगे? तुमने कहा सर ये जो फ्लक्स बनाएंगे ना वो इस तरह का फ्लक्स बनाएंगे, ये जो फ्लक्स बनाएंगे ना सर वो इस तरह का फ्लक्स बनाएंगे। बहुत ध्यान देना बेटा, बहुत ध्यान देना, वो इस तरह का फ्लक्स बनाएंगे।
Right hand curl rule use करूं? यस सर। जो यहां पे कंडक्टर्स लाई कर रहे हैं वो किस तरह का फ्लक्स बनाएंगे? सर वो इस तरह का फ्लक्स बनाएंगे। बहुत ध्यान देना बेटा, बहुत ध्यान देना। Right hand curl rule use करूं? जी सर। आपने कहा सर ये वाला जो कंडक्टर है और ये वाला जो कंडक्टर है जो लाई कर रहा है 4 beta degree electrical out of 360 degree electrical. आपने बोला सर ये जो आपका लाई कर रहा है ये दोनों फ्लक्स कैसा बना रहा है? Opposing to the main field flux. इसलिए इस, इस रीजन में लाई करने वाले कंडक्टर्स को नाम दे दिया जाता है डीमैग्नेटाइजिंग कंडक्टर्स। तो डीमैग्नेटाइजिंग कंडक्टर्स समझ आए? यस सर। अच्छा बचे हुए ये वाले, ये वाले जो फ्लक्स बनाएंगे वो कैसा होगा? सर ये इस तरह से बनाएगा फ्लक्स। यस। ये वाला इस तरह से फ्लक्स बनाएगा सर। यस। ये कैसा बनाएगा? क्रॉस मैग्नेटाइजिंग। क्या मेरी बात समझ पाए? यस सर। तो आपने कहा सर अगर हम स्मूथ कम्यूटेशन के लिए ब्रशेस को शिफ्ट कर देते हैं तो हमको पता भी है कि डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट इंट्रोड्यूस होता है। अब जो कंडक्टर्स आर्मेचर के डीमैग्नेटाइजिंग Armature Reaction प्रोड्यूस कर रहे हैं उन्हें नाम दे दिया गया डीमैग्नेटाइजिंग आर्मेचर कंडक्टर्स, और जो conductors cross magnetising effect of armature reaction produce कर रहे हैं उन्हें नाम दे दिया गया cross magnetising armature reaction conductors. Clear है क्या? यस सर। आपने कहा सर यार बहुत तगड़ा, मतलब आप कह सकते हो सर स्मूथ कम्यूटेशन के लिए, स्मूथ कम्यूटेशन के लिए brushes may be shifted beta degree electrical in the direction of rotation for generator action and opposite to the direction of rotation for motor action. Let the brushes to be shifted new magnetic neutral axis as shown in figure. यहां पे दिखाया मैंने कि ब्रशेस को कहां शिफ्ट कर दिया, new magnetic neutral axis A B पे, ठीक है, ये सी डी कह देता हूं। अगर क्लॉकवाइज घुमाया हूं तो new magnetic neutral axis A B पे शिफ्ट कर दिया। जी सर, अगर मैंने ए बी पे शिफ्ट कर दिया तो आपने पाया the conductors lying in the upper and lower part, कौन से वाले, between 2 beta degree electrical and 2 beta degree electrical are producing flux opposing to the main field flux, are producing flux opposite to the main field flux, hence they are called demagnetizing conductors. Gate में एक बार पूछा भी है कि डीमैग्नेटाइजिंग कंडक्टर्स निकालो। यहां तक क्लियर है? जी sir. MMF produced by demagnetizing conductors per pole, मैं जानना चाहता हूं यार ये एमएमएफ कितना प्रोड्यूस करेंगे। तुमने कहा सर बड़ा आसान है, MMF produced by demagnetizing armature conductors per pole निकालना। देखो जरा sir, MMF produced by demagnetizing armature conductors per pole निकालना चाहता हूं, पर पोल निकालना चाहता हूं। इसको मैं नाम दे देता हूं एफएआर, इसको मैं नाम दे देता हूं एफएआर, F A R, बहुत ध्यान देना बेटा, this is M M F produced by demagnetizing armature conductors per pole, per pole निकालना चाहता हूं, ठीक है, यानी एम्पियर टर्न पर पोल। तुमने कहा sir total armature, total armature के कितने कंडक्टर्स हैं? जेड है। So armature conductors, armature conductors per pole कितने हुए? तुमने कहा sir total armature conductor Z है, तो टोटल टर्न्स कितने हो जाएंगे? Z by two. हर दो, हर एक टर्न में दो कंडक्टर लाई करता है, जी सर याद है। आपने कहा सर हर एक टर्न में दो कंडक्टर लाई करता है, हम लोगों को याद है, हर एक टर्न में दो कंडक्टर लाई करता है, ये हमारा कंडक्टर, ये हमारा कंडक्टर, हर टर्न में दो कंडक्टर लाई करता है। टोटल नंबर ऑफ कंडक्टर्स कितने हैं? जेड है। तो अगर total number of conductor Z है तो जेड बाई टू टर्न आ गया, टर्न बाई पोल कर दिया तो टर्न पर पोल आ गया, टर्न पर पोल आ गया, ठीक है सर। अच्छा, हमारी जो करंट बह रही है आर्मेचर कंडक्टर्स में वो क्या होती है? वो सर कॉइल करंट होती है, हमको आपने दिखाया था। और कॉइल करंट क्या होती है? कॉइल करंट होती है armature current upon number of parallel path. Coil current क्या होती है? Armature current upon number of parallel path, ठीक है सर। अब हम बात करना चाहते हैं सर कितने पोर्शन में टोटल क्या होगा? तुमने कहा सर टोटल आपका 360 डिग्री मैकेनिकल है। अच्छा, 360 डिग्री मैकेनिकल को क्या लिख सकता हूं? 360 डिग्री मैकेनिकल को क्या लिख सकता हूं सर? आप लिख दो P into number of poles into 180 degree electrical. ये क्या लिख दिया सर आपने? अरे यार अगर दो पोल की मशीन है तो इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल डिग्री बराबर, चार पोल की मशीन है तो चार इंटू एक सौ अस्सी degree electrical is equal to 360 degree mechanical, ठीक है क्या? यस सर, यहां तक मैं आपकी बात समझ गया। तो अगर मैं यहां पे बात करने वाला हूं, बहुत ध्यान से देखिए, 360 डिग्री इलेक्ट्रिकल की बात करूं मैं तो आप बोलोगे तो हर 360 डिग्री इलेक्ट्रिकल में से चार बीटा डिग्री इलेक्ट्रिकल के जो इंड्यूस, जो कंडक्टर्स लाई कर रहे हैं चार बीटा डिग्री इलेक्ट्रिकल में, वो प्रोड्यूस कर रहे हैं flux opposing to the main field flux. तो मैं क्या लिख दूं? आप लिख दो सर यहां पे 4 beta degree electrical out of 360 degree electrical. 360 degree electrical को क्या लिख दूं मैं? चलो 360 डिग्री इलेक्ट्रिकल लिख देता हूं, 360 degree electrical. Yes sir, 4 beta degree upon, sorry 360 degree electrical हो रहा है ना? यस सर, 360 डिग्री इलेक्ट्रिकल। आपने कहा सर यहां से आप क्या लिख सकते हो, इसे इसे लिख सकते हो Z by two by P into I A by A into two beta electrical upon one eighty. लिख दूं यार? यस सर, बहुत तगड़ा।
ऐसा लिख दूं चलेगा सर? ब्रशेस शॉर्ट कंडक्टर पे प्लेस्ड, क्या लिखे हो बेटा, मैं समझ नहीं पा रहा तुम्हारी बात। क्या ये वाली बात तुम्हें समझ में आई है कि नहीं, ये पहले बताओ सर। 360, क्योंकि दो पोल की मशीन आपने दिखा रखी थी तो डायरेक्ट लिख दीजिए, कोई समस्या नहीं। क्या ये समझ में आया? यस सर। तो आपने कहा sir MMF produced by MMF produced by demagnetizing ampere turn per pole, हमको समझ में आ गया। MMF produced by demagnetizing ampere turns per pole समझ में आ गया। अगर कभी सर हमसे पूछा जाएगा number of conductors responsible in order to produce demagnetizing effect, तो मैं कह दूंगा सर नंबर ऑफ कंडक्टर्स के लिए number of turns demagnetizing into कर दूंगा सर मैं आईए, क्योंकि जो नंबर ऑफ टर्न्स में करंट बह रही है आईए बाई ए बह रही है, ये और ये कट जाएगा सर, मुझे करंट की जरूरत ही नहीं होगी। जेड पी और बीटा डिग्री इलेक्ट्रिकल का पता हो, काम हो गया मेरा। समझ में आया? यस सर। इसको आप sir two beta electrical by one eighty कर दीजिए, अब ये समझ में आ गया है। ठीक है क्या? बोलो भाई सभी लोग। यस सर, अब ये समझ में आ गया सर। और अगर नंबर ऑफ टर्न्स निकालना हुआ तो एन एन डीमैग्नेटाइजिंग कंडक्टर्स निकालना हुआ तो फर्दर टू से डिवाइड कर दो, क्योंकि एक टर्न में दो कंडक्टर भी होते हैं। ठीक है, तो आपने कहा सर ये निकालना आसान हो गया मेरे लिए, मैं तुरंत निकाल सकता हूं। आगे देखो आपके बचे हुए कंडक्टर्स क्या प्रोड्यूस करेंगे। आपने कहा सर जो कंडक्टर्स बचे हुए हैं वो क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, क्योंकि इन्हीं की वजह से हमारा मेन फील्ड फ्लक्स का पोजीशन चेंज हो रहा है। तो क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट कौन प्रोड्यूस कर रहे हैं सर? जो भी बचे हुए हैं, यानी चार बीटा डिग्री के बाहर जितने भी हैं वो सब क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो आपने कहा सर क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट क्या हो जाएगा? क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट के लिए बहुत ध्यान से देखिएगा बेटा, यहां पे लिख देता हूं सर। क्रॉस मैग्नेटाइजिंग के लिए देखो sir, Z by two by P into I A by, ये तो टोटल Armature Reaction एमएमएफ हो गया। टोटल Armature Reaction एमएमएफ 360 माइनस चार बीटा बाई 360 कर दो सर, क्रॉस मैग्नेटाइजिंग वाला निकल जाएगा। चार बीटा बाई 360 डीमैग्नेटाइजिंग था और 360 माइनस चार बीटा को अगर हटा दे तो जो बाकी के पोर्शन में लाई कर रहा है वो पूरा क्रॉस मैग्नेटाइजिंग। आपने कहा sir F A R cross magnetizing भी हमने देखा। कई बार ना आपको एक्चुअल या मैकेनिकल लीड दिया होगा और आपको आर्मेचर एमएमएफ निकालना होगा, तो ध्यान रखिए फॉर्मूला क्या होता है मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल में बदलने का, theta electrical is equal to P by two times of theta mechanical, theta electrical is equal to P by two times of theta mechanical. याद रहेगा? बहुत बढ़िया सर। क्या क्रॉस मैग्नेटाइजिंग और डीमैग्नेटाइजिंग आपको समझ आया?
जी सर, अब आ जाते हैं अपने सबसे कठिन वाले भाग में। अभी तक आप लोग जितना भी इलेक्ट्रिकल मशीन, टीसी मशीन पढ़े हो ना, उसमें एक फील आप कभी नहीं ले पाते कि करंट पलटती कैसे है और एक्चुअल में आर्मेचर की वाइंडिंग होती कैसे है। तो मैं बड़ा छोटा सा आ, एक दो पोल की लैप कनेक्टेड मशीन के थ्रू समझाने का कोशिश करने वाला हूं। सभी लोग फटाफट मेरे साथ बन जाएंगे कम्यूटेशन समझने के लिए। अगर आपने कभी जिंदगी में कम्यूटेशन नहीं समझा है तो आज समझ जाएंगे, ये गारंटी है। यहां तक क्लियर सभी को? बोलो भाई एक बार जल्दी से, हैशटैग सर समझ गया है यहां तक, हैशटैग समझ गए हैं यहां तक, जल्दी से बता दो एक बार, जल्दी से एक बार बता दो। रेडी है सर? रेडी है भाई? अरे बोलिए फटाक से, रेडी हैं सर? थंब बनाइए, कमेंट सेक्शन में कुछ तो लिखिए, हरकत तो दीजिए कमेंट सेक्शन में। कोई नहीं लिखा, बड़े यार तुम लोग, अब मतलब लिखोगे नहीं तो मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, ये कोई तरीका थोड़ी हुआ। कमेंट सेक्शन में लिखने में क्या एक मिनट, एक मिनट भी नहीं लगे, कुछ सेकंड्स लगेंगे बस, हार्डली वन सेकंड लगेगा। समझ में आया कि नहीं आया? यस और नो, इतना जानना चाहता हूं। चलिए सूरज जी ने हिम्मत दिखाते हुए <laughs> थंब बनाया, चलिए ठीक है, रेडी हैं सर, बढ़िया। आज अब बात करते हैं कम्यूटेशन की। कम्यूटेशन को समझने के लिए सबसे पहले तो हमें आर्मेचर की वाइंडिंग समझ में आनी चाहिए, अदरवाइज कभी कम्यूटेशन समझ में नहीं आ सकता, ठीक है। यस सर। अब चलो कम्यूटेशन को समझने के लिए मैं आर्मेचर वाइंडिंग बना देता हूं बेटा। ये मैं एक दो पोल की लैप कनेक्टेड मशीन दिखाने की कोशिश किया हूं। Two pole lap connected, lap connected machine show किया हूं। दो पोल की इसलिए शो किया हूं ताकि मेरे बोर्ड पे आराम से आ जाए फटाफट। देखो जितनी भी कम्यूटेटर बेस्ड मशीन्स होती हैं वो हमेशा ही हमेशा ही डबल लेयर वाइंडिंग की होती है। डबल लेयर वाइंडिंग का मतलब हर स्लॉट में दो आधी आधी कॉइल रखी होती है। इसको स्लॉट नंबरिंग कर देते हैं, slot number one, slot number two, slot number three, slot number four. हर स्लॉट में दो आधी आधी कॉइल रखी हुई है। तुमने कहा सर कॉइल्स को कलर वाइज अलग अलग बना के दिखा दो कैसे कनेक्टेड है। यहाँ पे मैं कम्यूटेटर के सेगमेंट को भी चार भाग में बांट देता हूँ। जितनी कॉइल होंगी उतने ही आपके कम्यूटेटर के सेगमेंट होंगे। दिख रहा है? क्वालिटी बढ़ा लेना यार, सात सौ बीस कर लेना। ए बी सी डी चार आपके क्या बन गए, कम्यूटेटर के सेगमेंट्स बन गए। अब आपने कहा सर मान लो ये हमारा ए कॉइल है, ठीक है, तो ए अगर हमारा कम्यूटेटर सेगमेंट इससे कनेक्टेड है, या थोड़ा सा इसको चेंज करता हूँ, ए बी सी डी को, ए बी सी डी को थोड़ा चेंज करता हूँ, ध्यान दीजिएगा, इसको मैं ए बी सी डी ले लेता हूँ, ए बी सी डी, ये चार कम्यूटेटर के सेगमेंट हैं, ठीक है जी सर। अब यहाँ पे ना मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखिए, मैं एक ही टर्न की कॉइल ले लेता हूँ, it may be n number of turn, गुच्छा हो सकता है कॉइल्स का। तो ए यहाँ पे कनेक्टेड है जी सर, और ए डैश यहाँ पे कनेक्टेड है, तो ये ए हो गया, ये आपका ए डैश हो गया, ठीक है क्या।
समझ में आया? जी सर। उसके बाद आपने कहा सर हमारी कॉयल बी कहाँ रखी है? बी कॉयल यहाँ पे रखी है, कॉम्यूटेटर सेगमेंट बी से कनेक्टेड है, और बी डैश जो है वो फोर्थ स्लॉट में रखी है, कॉम्यूटेटर सेगमेंट सी से कनेक्टेड है। ये हो गया हमारा बी बी डैश, ठीक है क्या? यस सर। अब सी सी डैश की बात कर देता हूं तो सी कॉयल जो है वो हमारी रखी है, सी कॉयल जो है वो हमारी रखी है कॉम्यूटेटर सेगमेंट स्लॉट नंबर तीन में, कॉम्यूटेटर सेगमेंट सी से कनेक्टेड है, और सी डैश रखी है स्लॉट नंबर वन में और डी से कनेक्टेड है। तो ये सी सी डैश कॉयल हो गई, समझे क्या? जी सर। अब डी डी डैश भी दिखा देता हूँ, चौथी coil D D dash. D D dash coil को दिखाने के लिए पिंक कलर का यूज़ कर लेता हूँ। ये हमारी कॉयल है डी, ठीक है, डी से कनेक्टेड है और डी डैश स्लॉट नंबर टू में रखी है। ये हो गई डी और डी डैश, ठीक है क्या? Yes sir. बेसिकली हमारी जो आर्मेचर वाइंडिंग है ना वो डबल लेयर वाइंडिंग हमेशा ऐसे ही होती है। एक कॉयल ऊपर होती है, जैसे ए ऊपर है तो ए डैश नीचे वाली होगी ताकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का असर कम पड़ सके जब ये तेजी से रोटेट करती है। यहां तक मेरी बात क्लियर है क्या? जी सर। एक कॉयल साइड से दूसरे कॉयल साइड तक की दूरी को हम लोग कॉयल पिच कहते हैं, जिसको नंबर ऑफ कंडक्टर्स के टर्म में अगर देखा जाए तो एक, दो, तीन और चार हो गया। अब ये सारी चीजें आपकी आर्मेचर वाइंडिंग में आएगी। फिलहाल अभी मैंने आपको एक जनरल आर्मेचर वाइंडिंग का एक तरीका शो कर दिया। दिख रहा है सभी को? जल्दी बोलो यार फटाफट सभी लोग। जी सर। अब मैं एक काम करता हूं, ये बड़ा कॉम्प्लेक्स है, इसमें मैं तुमको अगर दिखाने की कोशिश करूंगा डॉट क्रॉस किधर जा रहा किधर आ रहा, बड़ी कॉम्प्लेक्स लगेगा। इसके बजाय मैं ये वाले तरीके का यूज करने वाला हूं ताकि तुम्हें आसानी से समझ में आए, ठीक है। एक्चुअल ये है, आपने बोला सर मान लो हमारी मशीन ना एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एज अ जनरेटर चल रही है, तो क्या होगा सर? अगर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एज अ जनरेटर चल रही है सर हमारी मशीन, तो सर यहाँ पर जो हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा ना वो कैसी पोलैरिटी का होगा? जरा ध्यान देना बेटा। आपने बोला सर जो नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में कंडक्टर्स होंगे उनमें कैसा हो जाएगा सर? अगर एंटी क्लॉकवाइज चल रहा होगा तो डॉट, जी सर यहाँ डॉट हो जाएगा, जी सर, और यहाँ पे क्रॉस हो जाएगा। अच्छा इन दोनों पे कुछ नहीं होगा सर, क्यों? मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे है सर, कुछ नहीं होगा, मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे है सर, कुछ नहीं होगा। आपने कहा अब मैं यहाँ पे बनाऊंगा नहीं क्योंकि बनाऊंगा तो सब बहुत गचर पचर हो जाएगा, तो सर यहाँ पे कोई ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। तो स्लॉट नंबर एक और तीन मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे कोई ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा, और स्लॉट नंबर चार और दो में इंड्यूस्ड ईएमएफ मैक्सिमम होगा क्योंकि यहाँ पे कंडक्टर मूव कर रहा होगा perpendicular to the magnetic line of forces, और सर स्लॉट नंबर चार में रखे हुए कंडक्टर्स में आउटवर्ड होगा और स्लॉट नंबर दो में रखे हुए कंडक्टर्स में इनवर्ड होगा। ब्रशेस, ब्रशेस मैं यहां दिखा देता हूं, ये हमारे ब्रशेस हैं।
ब्रशेस हमेशा अपनी जगह पे बने रहेंगे, कॉम्यूटेटर घूमेगा, पूरा रोटर घूमेगा, ब्रश अपनी जगह बना रहेगा, ठीक है क्या? यस सर, मैं यहां तक तो आपकी बात समझ गया। अब चलो इसका ना मैं एक ऐसा व्यू ले लेता हूं जो व्यू मेरे लिए आसान है, तो मैंने ये वाला व्यू ले लिया, ठीक है। ये देखो यहाँ पे तुम्हें दो ब्रशेस दिखा दिया हूं, बहुत ध्यान से देखना बेटा। ये मैं एक इमेजिनरी व्यू लिया हूं ताकि मैं तुमको समझा सकूं कि कॉइल में करंट कैसे बह रही है। तो ये एक ब्रश है, ठीक है, ये एक ब्रश है, दोनों ब्रश अपनी जगह पे बने हुए हैं, ठीक है क्या? जी सर। अब आ जाते हैं सबसे पहले हम कॉइल में, तो commutator segment A B C D में बना देता हूं। ये commutator segment A B C D है, ठीक है। अब यार ए वाला कहाँ है? ए और ए डैश है, बी वाला बी और बी डैश है, सी वाला सी और सी डैश है, डी वाला कॉइल डी और डी डैश है। एक्चुअल में ऐसा है बेटा, ठीक है, यहाँ पे मैं समझाने के लिए इस तरह से शो कर दिया। अच्छा ये ए कहाँ रखा हुआ है सर? ए रखा हुआ है स्लॉट नंबर वन में, ए डैश रखा हुआ है स्लॉट नंबर थ्री में, बी रखा हुआ है स्लॉट नंबर टू में, बी डैश रखा हुआ है स्लॉट नंबर चार में, सी रखा हुआ है स्लॉट नंबर तीन में और सी डैश रखा हुआ है स्लॉट नंबर वन में, डी रखा हुआ है स्लॉट नंबर फोर में और डी डैश रखा हुआ है स्लॉट नंबर टू में। सबको समझ में आया यहाँ तक? यस सर। अब तुमने कहा सर एक चीज यहाँ पे ध्यान से देखने वाली है, ये हमारे ब्रशेस के आउटपुट टर्मिनल्स हो गए, ठीक है। अब यहाँ देखने वाली बात यह कि सर हम इसको किधर घुमा रहे थे? एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो हमारे करंट जो आ रही थी वो कैसी आ रही थी? जो कंडक्टर्स नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में थे उनमें क्या आ रही थी? इन आउटवर्ड। जो कंडक्टर्स नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में थे उनमें क्या आ रही थी? आउटवर्ड। आउटवर्ड का मतलब तुमने कहा, आउटवर्ड का मतलब तुमने कहा सर बाहर आती हुई, बाहर आती हुई मतलब, बाहर आती हुई मतलब किधर बाहर आती हुई ले लूं? मैंने कहा सर टुवर्ड्स द कॉम्यूटेटर ले लेता हूं, बाहर आती हुई मतलब कॉइल से जब भी करंट बाहर आ रही होगी तो मैं मानूंगा टुवर्ड्स द कॉम्यूटेटर, और जब भी कॉइल के अंदर जा रही तो मैं मान लिया अवे फ्रॉम द कॉम्यूटेटर। कोई भी एक चीज मान सकते हैं, तो मैंने यहां मान लिया towards the commutator, away from the commutator, क्योंकि दिख भी रहा है। तो तुमने कहा सर स्लॉट नंबर चार में जो कंडक्टर रखे हैं ना उसमें टुवर्ड्स द कॉम्यूटेटर है, ठीक है जी सर। और स्लॉट नंबर टू में जो कंडक्टर्स रखे हैं यानी बी और डी डैश, उनमें अवे फ्रॉम द कॉम्यूटेटर है, अवे फ्रॉम द कॉम्यूटेटर है। तो यार कॉइल में करंट आईसी और आईसी मुझे नजर आई, यस सर। अच्छा यहां पे ए और बी दोनों शॉर्टेड हैं, ये दोनों शॉर्टेड हैं ब्रश द्वारा, ये दोनों शॉर्टेड हैं ब्रश द्वारा सीडी, यस सर। तो ये करंट कैसे पाथ ले रही होगी? तुमने कहा सर यार देखो यहाँ पे ये करंट आईसी आ रही होगी, यहाँ पे ये करंट आईसी आ रही होगी, तो यहाँ पे जो करंट है वो टू आईसी की करंट आ रही है, और वापस यहाँ से जो करंट जा रही है वो भी टू आईसी की करंट जा रही है, ऐसे। समझ में आया क्या? तो टू आईसी की करंट यहाँ पे बाहर आ रही है और टू आईसी करंट यहाँ पे जा रही है। इन दोनों पे कॉइल पे कोई ईएमएफ नहीं है और हमने देखा कोई करंट भी नहीं।
क्या मेरी बात से सहमत हो? बोलो यार। यस सर, बहुत तगड़े सहमत हैं सर, समझ में आया यहां तक? ठीक है, एक काम करते हैं, 45 डिग्री इसको घुमा देते हैं यार, 45 डिग्री इसको घुमा देते हैं। चलो 45 डिग्री इसको घुमा देते हैं। तुमने कहा सर 45 डिग्री इसको घुमा देते हैं। अगर 45 डिग्री घुमा देंगे तो क्या होगा? Slot number one, slot number two, slot number three और स्लॉट नंबर फोर यहां पहुंच जाएगा। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 45 डिग्री घुमा दिया। जी सर, 45 डिग्री घुमा दिया तो कॉम्यूटेटर भी घूम गया। यस सर, तो ए बी सी डी कहाँ पहुंच गया? आपने कहा सर ये हमारा ए बी सी डी हो गया। बहुत तगड़े। आपने कहा सर हमारा ए कॉयल किस कलर का था यार? ए हमने ग्रीन, येलो, वाइट और पर्पल। ए ग्रीन है, ए ग्रीन ले लिया, ए ग्रीन ले लिया। जी सर, गड़बड़ कर दिया क्या मैंने? ए बी सी डी गड़बड़ हो गया। हाँ, A B C D numbering गड़बड़ हो गई। ये है ना A B C D, A B C D. Ji sir, 45 degree आपने घुमा दिया, 45 डिग्री आपने यहाँ से घुमा दिया, ठीक है जी सर। 45 डिग्री जब घुमाया तो क्या हुआ सर? ये ए ए डैश हो गया। Yes sir. B B dash आपने सर हम लोगों को येलो कलर से दिखाया था, तो बी और बी डैश। अब आप लोगों को मेरे हिसाब से कोई समस्या नहीं होगी। C C dash, C C dash आपने हम लोगों को वाइट से दिखाया था, तो जो कलर कोडिंग है अब हम कलर कोडिंग से ही चलते जाएंगे ताकि आपको कॉयल देखने में दिक्कत ना आए। और डी डी डैश मैंने रेड कलर से दिखाया था, रेड कलर से डी डी डैश दिखा देता हूँ यार, ये रेड कलर से डी डी डैश दिखाया था। यस सर, ब्रशेज अपनी जगह पे बने हुए हैं, ब्रशेज अपनी जगह पे बने हुए हैं। 45 डिग्री आपने घुमा दिया है। क्या घुमा दिया आपने? बोला 45 डिग्री रोटर को घुमा दिया, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। अब स्लॉट नंबर वन और slot number, slot number one और स्लॉट नंबर, जल्दी से देखो, slot number one, slot number one और slot number, slot number one और स्लॉट नंबर, स्लॉट नंबर वन और स्लॉट नंबर फोर किसके इन्फ्लुएंस में आ गए? नॉर्थ के। नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में आने का मतलब इन पे इंड्यूस्ड ईएमएफ कैसा हो जाएगा? तुमने कहा डॉट हो जाएगा सर, और इन दोनों पे कैसा हो जाएगा? क्रॉस हो जाएगा सर। तो यहाँ क्रॉस हो गया, यहाँ डॉट हो गया यार। नॉर्थ के इन्फ्लुएंस वालों पे डॉट हो गया और साउथ के इन्फ्लुएंस वालों पे क्रॉस हो गया। डॉट का मतलब क्या होता है? टुवर्ड्स द कॉम्यूटेटर, और क्रॉस का मतलब क्या होता है? Away from the commutator. Yes sir. तो आपने कहा सर यही चीज यहाँ पर देख लेते हैं कॉयल व्यू में। कॉयल व्यू में देख लेते हैं सर, 45 डिग्री आपने क्या कर दिया? घुमा दिया। यहाँ से 45 डिग्री आपने घुमा दिया। यस सर। तो 45 डिग्री घुमाने के बाद ये हमारा ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और ये हमारा डी हो गया। अगर कॉयल व्यू की बात करें तो कॉयल व्यू में मैं क्या कहना चाहता हूँ यार, ये हमारे पास ए ए कॉयल थी। ए ए कॉयल किस कलर में थी? ग्रीन कलर में थी। ये हमारी ए ए कॉयल हो गई, ए ए डैश। ये हमारी बी बी डैश हो गई यार, 45 डिग्री घूमने के बाद बी बी डैश। ये हमारी सी सी डैश हो गई। यस सर, ये हमारी सी सी डैश हो गई और ये हमारी डी डी डैश हो गई। बोलो मेरी बात क्लियर है क्या? मेरी बात क्लियर है क्या? यस सर, ये हमारी डी डी डैश हो गई।
आपने कहा सर स्लॉट नंबरिंग याद है ना? Yes sir, slot one, slot three, slot two, slot four, slot three, slot one, slot four और स्लॉट टू में कंडक्टर्स रखे हुए हैं, नजर आ रहा है सर। ये हमारा slot one, slot two, slot three, slot four नजर आ रहा है सर। अब तुमने कहा यार यहाँ पे देखते हैं ईएमएफ, ब्रशेस कहाँ है? ब्रशेस अपनी जगह बने हुए हैं, ब्रशेस जहाँ पहले थे वहीं अपनी जगह पे बने हुए हैं, जहाँ पहले ब्रशेस थे वहीं अपनी जगह पे बने हुए हैं, ब्रशेस अपनी जगह पे बने हुए हैं, कॉम्यूटेटर घूम रहा है और आपने कहा सर हमारा पूरा आर्मेचर घूम रहा है। यस सर, बहुत तगड़ा सर। 45 डिग्री घूमने के बाद क्या होगा सर? ये देखो स्लॉट नंबर वन में रखे कंडक्टर्स में आउटवर्ड, स्लॉट नंबर वन में रखे कंडक्टर्स में आउटवर्ड, आउटवर्ड का मतलब towards the commutator. Slot number four में रखे हुए कंडक्टर्स में आउटवर्ड, स्लॉट नंबर फोर में रखे हुए कंडक्टर्स में आउटवर्ड, आउटवर्ड का मतलब towards the commutator. Slot number three में रखे हुए कंडक्टर्स में इनवर्ड, इनवर्ड का मतलब away from the commutator. Slot number two में रखे हुए कंडक्टर्स में इनवर्ड, इनवर्ड का मतलब अवे फ्रॉम द कम्यूटेटर। तुमने कहा सर मुझको तो यहां पर ईएमएफ भी नजर आ गया। यार सर यहां पे जो ईएमएफ हो रहा है वो कैसा हो रहा है? प्लस माइनस, ठीक है क्या? जी सर, ऐसे बना देता हूं, प्लस माइनस, जी सर, और यहां पे प्लस माइनस, यही तो हो रहा है। यस सर। करंट कैसे बह रही है सर? ये कॉइल करंट है आईसी, ये कॉइल करंट है आईसी, यहां से बही, यहां पे आई, यहां पे बही, यहां पे आई, ठीक, और इसमें यहां पे बही आईसी, यस सर, यहां पे आई, यहां पे बही, यहां पे आई, आईसी, यस सर, दोनों आईसी और आईसी। कितना हो गया बेटा सर? यहां पे टू आईसी, यहां पे टू आईसी। बहुत तगड़ा सर यार, हमने यहां पर इस चीज को महसूस किया। बोलो सभी ने, थैंक यू बेटा जी। क्या सभी ने यहाँ पे महसूस किया इस बात को? थोड़ा क्वालिटी बढ़ा के देखिएगा क्योंकि बहुत पास पास, सॉरी यार। जी सर, कॉइल में करंट नहीं बदली, जी सर, टू आईसी और टू आईसी है, लेकिन जो हमारी कॉइल ए थी और कॉइल सी थी जिसमें पहले कोई करंट नहीं थी, उसमें अब करंट बह रही है नब्बे डिग्री पे। आपने बोला सर नब्बे डिग्री पे पहुंच जाओ, slot one, slot two, slot three, slot four, नब्बे डिग्री पे पहुंच गए सर। चलो सर नब्बे डिग्री पे पहुंच जाते हैं, नब्बे डिग्री पे पहुंच जाते हैं। अब इसमें हर जगह मैं नहीं बनाऊंगा, डायरेक्टली चलते हैं। नब्बे डिग्री पे बना लेते हैं सर। नब्बे डिग्री पे क्या हो जाएगा, बहुत ध्यान देंगे सभी लोग। नब्बे डिग्री पे क्या हो जाएगा सर, ये तो हमारा हो गया, ये तो हमारा हो गया नब्बे डिग्री पे। यहाँ आपने कहा सर नब्बे डिग्री पे, यहाँ के बाद, यहाँ के बाद नब्बे डिग्री का रोटेशन हुआ। किधर घूम रहे हो सर? एंटी क्लॉकवाइज चल रहा हूँ एज अ जनरेटर। आपने बोला sir as a generator anti clockwise चल रहा हूँ। नब्बे डिग्री के रोटेशन के बाद कहाँ पहुंच जाएंगे? ये पैंतालीस डिग्री था ना, नब्बे डिग्री के रोटेशन के बाद कहाँ पहुंच जाएंगे सर? नाइन्टी डिग्री का रोटेशन ये है, after 45 degree of rotation, और इसके बाद बात कर लेते हैं 90 डिग्री का रोटेशन। आपने कहा सर 90 डिग्री के रोटेशन पे क्या हो जाएगा, बहुत ध्यान दो बेटा, 90 डिग्री के रोटेशन के बाद क्या हो जाएगा, ये सर ए नीचे पहुंच जाएगा ना, यस ए नीचे पहुंच जाएगा सर, यहाँ पे बी सी और डी। ये हमारा कॉयल हो गया सर ए ए डैश, ये हमारा कॉयल हो गया sir B B dash, yes sir, ये हमारा कॉयल हो गया सर सी सी डैश, ये हमारा कॉयल हो गया सर डी डी डैश। बोलो मेरी बात समझ में आई यहाँ तक? यस सर। अब तुमने कहा सर इस समय स्लॉट नंबर फोर और स्लॉट नंबर टू में रखे हुए कंडक्टर्स में कोई करंट नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? अरे क्यों आएगी यार, ये दोनों मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे आ गए ना, इनमें कोई करंट नहीं आएगी। अच्छा किसमें आएगी? आपने बोला सर ब्रशेज अपनी जगह पे हैं, हाँ ब्रशेज अपनी जगह पे, ब्रशेज अपनी जगह पे। अब क्या हुआ, बीसी और एसी शॉर्टेड है। तुमने कहा सर यहां पर देखा जाए तो स्लॉट नंबरिंग कर दो, स्लॉट नंबरिंग कर दिया, स्लॉट नंबर वन ये है, slot number three, slot number two, slot number four, slot number three, slot number one, slot number four और स्लॉट नंबर टू। ये है A A dash, B B dash, C C dash और डी डी डैश, याद है जी सर। अब आपने कहा सर यहाँ पे हमारा कैसा हो जाएगा, यहाँ पे आपने कहा सर देखो हमारे पास ये है A A dash, A A dash, B B dash, C C dash, D D dash. अब तुमने कहा सर यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये दोनों कॉइल्स जो हैं डी डी डैश और ए बी बी डैश, ये दोनों ऐसे एक्सिस पे हैं जहाँ पे मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस है, इनमें कोई ईएमएफ नहीं आएगा। अच्छा यहाँ पर ईएमएफ आएगा सर, ठीक है, और जो करंट बहेगी वो कैसी बहेगी? आपने बोला सर यहाँ पे देखा जाए करंट तो कैसी होगी, नॉर्थ के इन्फ्लुएंस वाले में डॉट होगी और साउथ के इन्फ्लुएंस वाले में क्रॉस होगी। यानी जो स्लॉट नंबर वन में रखे हुए कंडक्टर्स हैं उनमें टूवर्ड्स द कम्यूटेटर सेगमेंट होगी, यस सर। और जो स्लॉट नंबर थ्री में रखे हैं उनमें away from the commutator segment होगी, यस सर, यही ना, yes sir. Away from the commutator segment का मतलब हुआ ये। आपने बोला सर यहाँ पे अगर करंट दिखा जाए तो यहाँ पे हमारी करंट जो आ रही है वो ऐसी आ रही है, आईसी हो गई, यस सर, और यहाँ पे करंट देखा जाए तो आईसी हो गई। आईसी और आईसी की करंट, ये दोनों करंट यहाँ पे आके क्या हो जाएंगी, आपने बोला सर ये यहाँ से हमको रिसीव हो जाएंगी और यहाँ पे हमें टू आईसी की करंट मिल जाएगी, यहाँ से जो जाएगी वो भी टू आईसी की करंट जाएगी। दिख रहा है, दिख रहा है, यस सर। आपने बोला सर हमारे पहले जो है स्टार्टिंग में ए ए डैश शॉर्टेड था, ब्रश द्वारा शॉर्टेड था। अब आप समझ गए होंगे ब्रश द्वारा शॉर्टेड का मतलब क्या है।
ठीक है। उसके बाद ए ए डैश में करंट आ गई, ठीक है। उसके बाद sir, sir A A dash में मैक्सिमम इंड्यूस्ड ईएमएफ हो गया, ठीक है सर। उसके बाद सर, उसके बाद आपने कहा सर और इसको 45 डिग्री घुमा देते हैं। जैसे ही और 45 डिग्री घुमाए, ये लास्ट रोटेशन है, बहुत ध्यान से देखेंगे। Slot number one, slot number two, slot number three, slot number four. अब यार स्लॉट नंबर वन और फोर तुम्हारे नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में आ गए, वन और फोर नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में आ गए, तो वन और फोर में आउटवर्ड हो गया और टू और थ्री में आपने कहा इनवर्ड हो गया। वन और फोर नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में आ गए, वन और टू, सॉरी वन और टू आ गए ना, हाँ जरा चेक करिएगा एक मिनट। यहां पर आपने कहा था थ्री, वन और टू, जब इसको 45 डिग्री और घुमाएंगे, इधर घुमा रहे हैं आप, इधर घुमा रहे हैं आप, इधर घुमा रहे हैं, ठीक है, तो 45 डिग्री यहां से और घुमा दीजिए। 45 डिग्री और घुमाएंगे तो आप कहोगे सर स्लॉट नंबर वन और स्लॉट नंबर टू नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में आ गए और स्लॉट नंबर थ्री और स्लॉट नंबर फोर साउथ के इन्फ्लुएंस में आ गए। यस सर, इस कंडीशन में क्या हो जाएगा? आपने कहा सर यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ, बहुत ध्यान दीजिएगा, अगर किसी ने शुरू से देखा होगा ना तो कॉम्यूटेशन जैसा पार्ट आपके लिए हलवा हो जाएगा बेटा, क्योंकि अब आपको फीलिंग आ गई होगी पूरी वाली। आपने कहा सर यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, ए, ध्यान दीजिएगा ये हमारा क्या हो गया, 45 डिग्री घुमा दिया आपने, यहाँ से 45 डिग्री और घुमा दिया तो ए सेंटर में आ जाएगा। Yes sir, A B C D. आपने कहा सर हमारे पास ये हो गया A A dash, A A dash, बहुत तगड़ा। फिर उसके बाद हमारे पास हो गया बी बी डैश, बहुत तगड़ा, ये हो गया बी बी डैश, और हमारे पास हो गया सी सी डैश, बहुत तगड़ा, सी सी डैश हमारा हो गया, वाइट कलर से था, और हमारा हो गया डी डी डैश। सबके पास पेशेंस नहीं होता बेटा, इसीलिए लोग समझ नहीं पाते, बहुत ध्यान दीजिएगा। तो आपने बोला sir slot number one, slot number three, slot number four, sorry two, slot number four, slot number three, slot number, ये कौन सा वाला है सर, ये स्लॉट नंबर है आपका वन, और ये है slot number four, slot number two, ये डी डी डैश। अब सर यहाँ पे ब्रशेस कहाँ पे हैं, ब्रशेस अपनी जगह पे बने हुए हैं, बाकी सब घूम रहा था, ब्रश अपनी जगह पे बना हुआ था। आपने कहा सर इस कंडीशन में जरा बता दीजिए, यहाँ देखिए, आपने कहा सर यहाँ तक तो समझ में आ गया, देखो बहुत ध्यान से, अब रोटेशन पे ध्यान देना। यहाँ पे था zero degree, A A dash, B B dash में और डी डी डैश में करंट कैसे बह रही थी, तुमने कहा सर डी डैश से डी की तरफ, यहाँ पे करंट कैसी थी, बी से बी डैश की तरफ। यस सर, उसके बाद क्या हुआ था सर? उसके बाद भी हमारी करंट यहाँ पर जो थी वो डी, डी से डी डैश की तरफ, डी डी डैश और बी बी डैश करंट बिल्कुल वैसी ही थी, कोई समस्या नहीं थी। इसके बाद सर बी बी डैश और डी डी डैश शॉर्टेड हो गए बाय द ब्रश 90 डिग्री रोटेशन के बाद, इनमें कोई करंट नहीं थी सर। उसके बाद आपने कहा सर दोबारा शॉर्ट सर्किट रिमूव हो गया, अभी जो करंट है वो कैसी है? आपने कहा सर ध्यान से देखिएगा जरा, कौन किसके इन्फ्लुएंस में है। स्लॉट नंबर टू में रखे हुए कंडक्टर्स नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में है, नॉर्थ का मतलब आउटवर्ड, स्लॉट नंबर टू में आउटवर्ड का मतलब है towards the commutator, towards the commutator. Slot number one में रखे हुए कंडक्टर्स में आउटवर्ड है, slot number one towards the commutator, towards the commutator, यानी ए और C dash towards the commutator बह रहे हैं। जबकि स्लॉट नंबर थ्री में रखे हुए कंडक्टर्स में कैसी है? इनवर्ड है सर। स्लॉट नंबर थ्री में इनवर्ड का मतलब away from the commutator, away from the commutator, और स्लॉट नंबर फोर में away from the commutator, away from the commutator. तुमने कहा सर लियो, यहाँ पे नजर आ गई, ये करंट आईसी ऐसे गई, यहाँ पे आई, यहाँ के बाद यहाँ पहुंची, फिर यहाँ बह गई, फिर यहाँ पहुंची, ठीक। सिमिलरली यहाँ से करंट आईसी आई, यहाँ पहुंची, यहाँ से फिर यहाँ बह गई, यहाँ आईसी आई, बहुत तगड़ा सर, ये दोनों सीरीज में है, समझ में आई। यहाँ पे फिर टू आईसी की करंट मिल रही है, यहाँ से टू आईसी जा रही है। तुमने कहा सर अब मुझको ये बात समझ में आ गई कि हमारी जो करंट है वो कॉइल में पलट गई है। कैसे पलटी है कॉइल में, जरा ध्यान दीजिएगा। पहले जो हमारी ए ए डैश ब्रश द्वारा शॉर्टेड थी, B B dash brush, C C dash brush द्वारा शॉर्टेड थी, तो हमारी करंट जो कॉइल डी डी डैश में थी वो डी डैश से डी की तरफ थी और बी से बी डैश की तरफ थी, ठीक है क्या? यस सर। और अभी आप कह रहे हो 180 डिग्री रोटेशन के बाद हुआ ना, 90 डिग्री 90 डिग्री करते हुए यहाँ पे पहुंच गए हो ना 135 डिग्री, 135 डिग्री रोटेशन के बाद जो है अगर हम देखें तो यहाँ करंट डी से डी डैश की तरफ हो गई है और यहाँ करंट बी डैश से बी की तरफ हो गई है, बी डैश से बी की तरफ हो गई, डी से डी डैश की तरफ हो गई। और पहले कहाँ थी, पहले कहाँ थी? तुमने कहा सर पहले थी, पहले थी, पहले थी डी डैश से डी की तरफ और बी से बी डैश की तरफ, उल्टा लिख दिया हूं, यस, डी डैश से डी की तरफ थी और बी से बी डैश की तरफ। ध्यान देना बेटा, बी से, अरे यार, बी से बी डैश की तरफ थी, पहले किधर थी? बी से बी डैश की तरफ थी, अभी किधर है, अभी किधर है? अभी ये सर, अभी ये सर बी डैश से बी की तरफ, करंट पलट गई, यस सर। पहले किधर थी? डी डैश से डी की तरफ थी, अभी किधर है? डी से डी डैश की तरफ। आपने बोला सर कॉइल की करंट पलट गई, क्या मेरी बात क्लियर है? कैसे पलट गई? जैसे ही कंडक्टर नॉर्थ का इन्फ्लुएंस छोड़ के साउथ के इन्फ्लुएंस में गया, उसके अंदर करंट पलट गई। यस सर। आपने कहा सर यहां तक अगर आपको मेरी बात समझ में आई है तो मैं बाकी अब नहीं रोटेट करता, मैं सीधे बना देता हूँ। इसका मतलब सर आप ये कहना चाहते हो, वो जो पूरा आपने बनाया था उसको ओपन कर देता हूँ। आपने कहा सर अब मुझको एकदम हंड्रेड परसेंट ये समझ में आ गया कि जब तक कॉयल, जब तक coil under the influence of north है तब तक उसमें करंट एक डायरेक्शन में है, और जैसे ही coil under the influence of south आई है उसमें करंट अलग डायरेक्शन में है। तो मान लीजिए ये हमारे पास ब्रश है। अब मैंने आपको आर्मेचर वाइंडिंग जल्दी से दिखा दी थी, मेरे हिसाब से आपको समझ में भी आ गई होगी। सर मान लीजिए ये हमारा नॉर्थ है और ये हमारा साउथ है, ठीक है, ये हमारा मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे ब्रश रखा हुआ है। इस डायरेक्शन में मान लीजिए हमारा रोटेशन हो रहा है, ठीक है, तो रोटेशन हो रहा है तो मतलब क्या हुआ, इस डायरेक्शन के बजाय इधर कर देता हूँ, इस डायरेक्शन में मान लीजिए हमारा रोटेशन हो रहा है, ठीक है, यस सर। तो जो conductors under the influence of north lie कर रहे हैं उनमें एक डायरेक्शन में करंट है, और जो conductors under the influence of south lie कर रहे हैं उनमें अलग डायरेक्शन में करंट है। जी सर, ये दोनों करंट ब्रश से कलेक्ट होके कितनी करंट आ रही है, टू आई सी की करंट आपने बोला सर आ रही है, ठीक है क्या, बहुत तगड़ा यार। अब आपने कहा सर मान लीजिए ये तो पोजीशन वन थी, जैसे ही आपका commutator segment along with the brushes आगे बढ़ेगा, ये one two three four five six है, one two three four five six है, ठीक है। आपने कहा सर अगर इसमें देखा जाए तो कॉयल व्यू में, एक्चुअल व्यू तो हम समझ गए हैं सर, अभी अभी आपने दिखा दिया है, मगर कॉयल व्यू में बात करें तो जैसे जैसे ये इधर बढ़ेगा सर, नॉर्थ और साउथ इधर ही रहेगा, ये इधर बढ़ रहा है तो ब्रश कहाँ पहुंचेगा, इस पोजीशन पे, यानी ब्रश से ये दो कॉम्यूटेटर सेगमेंट क्या हो जाएंगे, शॉर्टेड। हमने देखा था एक कॉयल शॉर्ट हो जा रही थी ब्रश द्वारा, जब भी ब्रश दो कॉम्यूटेटर सेगमेंट को टच कर रहा था। तो अब इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, आपने बोला इधर नॉर्थ है यार, इधर साउथ है, ये वाले एक डायरेक्शन में करंट रखेंगे, ये वाले एक डायरेक्शन में करंट रखेंगे, तो शॉर्टेड वाइंडिंग में क्या होगा सर, कोई करंट नहीं रही, कोई करंट नहीं रही, ये करंट यहां से और यहां से टू आई सी की करंट आ गई। आपने आज तक बुक में यही वाला फिगर देखा था, इसे पहले वाला मैंने आपको दिखा के ये फिगर को समझाने की कोशिश करी, क्योंकि इससे स्टूडेंट के दिमाग में एक गलत फिगर बन जाता है, वो कॉयल और कंडक्टर में अंतर करना भूल जाता है। तो कॉयल और कंडक्टर का अंतर अब आपको मेरे हिसाब से समझ में आ गया अच्छे से, और उनमें बहने वाली करंट भी समझ में आ गई। आपने कहा सर यहां भी आपकी बात समझ में आ गई। अब क्या होगा सर, और थोड़ा आगे बढ़ेगा तो शॉर्ट सर्किट रिमूव हो जाएगी, आपका पूरा armature along with the commutator इधर भाग रहा है, और थोड़ा आगे बढ़ेगा तो क्या होगा सर, और थोड़ा आगे बढ़ेगा तो क्या होगा sir, one two three four five six, sir fourth वाले कॉम्यूटेटर सेगमेंट पे ही हमारा ब्रश पहुंच जाएगा। यस सर। अब आपने कहा सर यहां से थोड़ा ध्यान से देखा जाए तो ये हमारा इसके ब्रश एक्सिस के इधर नॉर्थ है और ये साउथ है, तो इनमें करंट एक डायरेक्शन में है, यस सर, और इनमें करंट एक डायरेक्शन में है, यस सर। यहाँ पे दोनों करंट मिलके टू आई सी की करंट वापस आ जाएगी, ठीक है सर, क्योंकि ये बीच में इंसुलेशन भरा हुआ है दो कॉम्यूटेटर सेगमेंट के बीच में, तो यहाँ तो करंट बह नहीं सकती, तो यहीं से आ सकती है। जी सर। आपने कहा सर कॉयल नंबरिंग कर देते हैं, one two three four five six seven. बहुत ध्यान से देखिए बेटा, इसमें कॉयल नंबर फोर आपकी कॉयल अंडरगोइंग कॉम्यूटेशन कहलाएगी।
कॉइल नंबर फोर आपकी क्या कहलाएगी इस वक्त? कॉइल अंडरगोइंग कॉम्यूटेशन। ठीक है सर, तो कॉइल अंडरगोइंग कॉम्यूटेशन कौन सी है? Coil number four, coil number four, yes sir. Coil number four में पहले करंट इधर थी, फिर करंट जीरो हो गई, और अब कॉइल नंबर फोर में करंट जरा देखो किधर हो गई। यस सर, तो कॉइल नंबर फोर में पहले करंट किधर थी सर? इधर थी, फिर जीरो हो गई और फिर करंट पलट गई। सर हमने ये महसूस किया कि कॉइल में जो करंट बह रही है डीसी मशीन के, वो एसी नेचर की बह रही है, और वो एसी नेचर की कॉइल करंट में एक डायरेक्शन में है जब हमारा coil under the influence of north है, और अपोजिट डायरेक्शन में है जब coil under the influence of south है। ये रिवर्सल ऑफ करंट जो हो रहा है अलोंग द ब्रश एक्सिस, वो during the short circuit, during the short circuit of the, uh, commutating, uh, during the short circuit of the coil हो रहा है। जिस समय कॉइल शॉर्ट सर्किट हो रही है उस समय कॉइल में कोई इंड्यूस्ड ईएमएफ नहीं आना चाहिए। और ऐसा क्यों होना चाहिए? क्योंकि सर देखिए ये दोनों इलेक्ट्रिकली क्या है, आइसोलेटेड है, यहाँ पे इंसुलेशन लगा है, लेकिन अगर ये कॉइल शॉर्टेड है, है ना जी सर, अगर ये कॉइल शॉर्टेड है, शॉर्टेड का मतलब ऐसे बना देता हूं कि अगर ये कॉइल ब्रश द्वारा शॉर्टेड है, तो ब्रश द्वारा अगर ये कॉइल शॉर्टेड है सर और यहाँ पे ईएमएफ आ गया ना, तो ये बहुत हाई करंट क्रिएट कर देगा, और ये बहुत हाई करंट क्रिएट कर देगा, प्लस ये कॉइल है तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, मैग्नेटिक एनर्जी आ जाएगा। अब वो मैग्नेटिक एनर्जी इसके अंदर आ जाएगा, और जैसे ही आपका शॉर्ट सर्किट एंड होगा, यानी जैसे ही ये कॉम्यूटेटर सेगमेंट दो से एक पे पहुंचेगा, शॉर्ट सर्किट जैसे ही एंड होगा, इसमें कॉइल की करंट को बदलना है। लेकिन हमको पता है कि जो मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर हुई है वो आपकी इस वाले डायरेक्शन में करंट को बहने से रोकेगी, बट इस कॉइल की मैग्नेटिक एनर्जी के कंपैरेटिवली इन सब की बहुत ज्यादा है, तो वो इस कॉइल को फोर्स करेंगे कि ये कॉइल अपनी मैग्नेटिक एनर्जी पहले लूज करे और फिर नई डायरेक्शन में स्टोर करे। जब ये अपनी मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर लूज करेगी तो in the form of heavy spark lose करेगी, जिसकी वजह से ब्रश घिस जाएगा। अब ब्रश घिस जाएगा तो भाई बार बार ब्रश बदलना पड़ेगा, मेंटेनेंस चाहिए होगा। भूत डेविल पे <laughs> ट्रस्ट करते हो क्या? काहे तुम्हें भूत डेविल की बात, बात क्यों याद आ रही है, हैं? चलो भैया फालतू की बात मत सोचो, ठीक है। कल किसने देखा है, जो होना होगा होगा। भूत डेविल।
क्या यहां तक मेरी बात समझ में आई है क्या? आपने कहा सर बहुत तगड़े समझ में आई। तो कॉम्यूटेशन क्या है? आपने बोला सर कॉम्यूटेशन हमें समझ में आया। यार सर कॉम्यूटेशन क्या है? कॉम्यूटेशन क्या है मैं जल्दी से पढ़ देता हूं। The current induced in the armature conductor of DC machine are AC in nature. The induced current flows in one direction when the armature conductors are under the influence of north and they are in opposite direction when the armature conductors are under the influence of south. The reversal of current take place along magnetic neutral axis or brush axis. Whenever brush touches two commutator segment, the winding element connected to these segments are short circuited. Commutation means the change that take place in the winding element during the period of short circuit by the brush. मतलब घूम फिर के कॉम्यूटेशन क्या है? Reversal of current along brush axis, बस इतना ही। अरे सर तो हम कॉम्यूटेशन को अगर बोलें तो कैसे दिखा दें? आपने बोला सर देखिए ये कॉम्यूटेशन आपका कितने टाइप का हो सकता है ये भी समझा दीजिए जरा जल्दी से। तो देखो ये हो गया हमारा मान लो प्लस आईसी से माइनस आईसी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत ध्यान देना बेटा। आपने बोला सर मान लो हमारी करंट ना प्लस आईसी थी कॉयल में, ठीक है, और करंट बदल के क्या हो जानी थी, माइनस आईसी, फुल रिवर्सल होना था करंट का। अगर ये reversal during the period of short circuit by the brush हो जाए, जिसको हम लोग टाइम पीरियड ऑफ कॉम्यूटेशन कहते हैं, तो ऐसे कॉम्यूटेशन को लीनियर कॉम्यूटेशन का नाम दिया जाता है। अब लीनियर कॉम्यूटेशन पाने के लिए कई बार ना ब्रश रेजिस्टिव यूज कर दिया जाता है। रेजिस्टिव ब्रश यूज करने का बेनिफिट क्या होगा कि जिस समय आपका शॉर्ट सर्किट होगा ये दो कॉम्यूटेटर सेगमेंट, ठीक है, यस सर, जिस समय ये दो कॉम्यूटेटर सेगमेंट शॉर्ट सर्किटेड होगा बाय द ब्रश, उस समय हमारे ब्रश का रेजिस्टेंस, यस सर, प्लस हमारे इस कॉइल का रेजिस्टेंस, ये मिलके ओवरऑल क्या करेगा, जो हमारी करंट बह रही होगी उसे आई स्क्वायर आर लॉस के फॉर्म में ब्रश पे खत्म कर देगा, जिससे कि ब्रश में करंट जीरो हो जाएगी। और ऐसा कोशिश करते हैं कि half of the time period of commutation पे करंट जीरो हो जाए, फिर अगले हाफ में वो नई डायरेक्शन में करंट स्टोर करने लग जाएगा। क्या मेरी बात क्लियर है? ऐसे हमें क्या मिल जाता है सर, लीनियर कॉम्यूटेशन मिल जाएगा, ठीक है क्या? यस सर। लेकिन चूंकि कॉइल इंडक्टिव है और हमें पता है inductor does not allow a sudden change in current, तो सर कॉइल का सेल्फ इंडक्टेंस प्लस कॉइल का inductance with the mutual कॉयल का इंडक्टेंस विद अ म्यूचुअल कॉइल्स जो है वो डिलेड कॉम्यूटेशन कॉज करेगा। डिलेड कॉम्यूटेशन का मतलब क्या है यार, फुल रिवर्सल ऑफ करंट नहीं हो पाना, ठीक है क्या? यस सर, इसको क्या बोलते हैं? डिलेड कॉम्यूटेशन। अब डिलेड कॉम्यूटेशन का मतलब हुआ कि sir during the period of short circuit by the brush पूरी तरह से करंट आपकी नहीं पलट पाई। तो अगर पूरी तरह से करंट आपकी नहीं पलट पाई तो यहां पर क्या प्रोड्यूस होगा? आपने बोला सर स्पार्किंग प्रोड्यूस होगा at the trailing edges of the commutator and brush touching segments, ठीक है, यस सर। इसके बाद सर हम एक काम और कर सकते थे, क्या सर? एक काम करते ना, यहाँ पे इंटरपोल लगा देते। अब देखो सर हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ कैसे था, plus minus plus minus plus minus, यहाँ पे क्या था, plus minus plus minus plus minus, ऐसा हम कॉइल पे देखे थे ईएमएफ आ रहा था। जी सर, तो आपने बोला सर कॉइल पे जो ईएमएफ आ रहा था वो एक बार क्या हो जाना था सर, जीरो हो जाना था, ठीक है क्या? यस सर। और जीरो होने के बाद क्या होना था सर, पलट जाना था। आपने कहा सर जीरो होने के बाद पलट जाना था। आपने कहा सर यार देखो अगर ये इस डायरेक्शन में करंट के हिसाब से स्टोर कर रखा है तो इसमें अगर हम सेल्फ इंडक्टेंस कॉइल कहें L D I by D T, तो इसकी वजह से एक रिएक्टेंस वोल्टेज ये वाला प्लस माइनस होगा। जी सर, इस कंडीशन में आप एक काम करो सर, यहां पे एक इंटरपोल प्रोवाइड करा दो और इंटरपोल की पोलैरिटी ऐसी कर दो कि वो यहां पे रोटेशनल वोल्टेज प्रोड्यूस कर दे opposite to the reactance voltage L D I by D T, तो दोनों खत्म हो जाएंगे। तो यार ये नॉर्थ में जाने के पहले ही थोड़ा सा नॉर्थ लगा देते, इससे क्या होगा सर, ये रिएक्टेंस वोल्टेज रोटेशनल वोल्टेज को कैंसिल आउट कर देगा और सर जब कॉइल अंडरगो होगी कॉम्यूटेशन में तो उसमें किसी भी तरह का वोल्टेज इंड्यूस नहीं होगा। अगर ऐसा हो जाए सर कि उसमें किसी भी तरह का वोल्टेज इंड्यूस ना हो तो समस्या खत्म खत्म हो जाएगी। बट अगर ये जो इंटरपोल लगा के आपने कॉम्यूटेशन सुधारने की कोशिश करी, ये ओवर कॉम्यूटेशन हो गया तो क्या होगा सर, मान लीजिए वो नॉर्थ अधिक हो गया तो उस कंडीशन में क्या होगा, पता चला आपको कॉम्यूटेशन टाइम पीरियड में हाँ जी जितना होना था उससे ज्यादा हो गया, इसको क्या बोलेंगे, ओवर कॉम्यूटेशन। ओवर कॉम्यूटेशन हो गया तब भी क्या होगा सर, स्पार्किंग प्रोड्यूस होगी। तो आपने बोला सर स्पार्किंग जो ब्रशेस पे होती है, ब्रश और कॉम्यूटेटर टचिंग सेगमेंट्स पे होती है, वो किस वजह से होती है, failure of reversal of current during the period of short circuit by the brush, during the period of short circuit by the brush. अब सर हम Armature Reaction की वजह से आने वाले समस्या को भी समझ गए। Armature Reaction तो सर यहाँ पे न्यूट्रल जोन में फ्लक्स प्रोड्यूस कर दे रहा था, और अगर न्यूट्रल जोन में फ्लक्स होता तो सर हम समझ सकते हैं कि ये जो करंट होती वो बहुत हाई होती, तो बड़ी मशीनें हमारी जल भी सकती हैं। और साथ ही साथ सर सिर्फ ब्रश के साथ हमारा काम नहीं चल पाएगा बड़ी मशीनों में, और बड़ी मशीनें जल सकती हैं, तो उसके लिए कोई व्यवस्था करके हमें Armature Reaction को खत्म करना पड़ेगा। छोटी मशीनों के केस में हम खूब ज्यादा अगर ब्रश का रेजिस्टेंस बढ़ा दें तो काम चल जाएगा, क्योंकि करंट आपकी एम्पियर मिली एम्पियर में बहती है। यहां तक मेरी बात क्लियर है? कॉम्यूटेशन समझ में आया क्या?
यस सर, कॉम्यूटेशन समझ में आ गया, बहुत तगड़ा। अब आ जाते हैं time period of commutation. Sir calculation कर सकते हैं? यस। जैसे देखो बेटा, अगर कॉम्यूटेटर की पेरिफेरल वेलोसिटी v है, ठीक है, यस सर, ब्रश की विड्थ डब्ल्यू डी है, ब्रश की विड्थ डब्ल्यू डी है, यस सर, तो हमारा टाइम पीरियड ऑफ कॉम्यूटेशन क्या होता है? टाइम क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड, वही लिख दिया हूं। टाइम पीरियड ऑफ कॉम्यूटेशन क्या हो जाएगा sir? Time period of commutation हो जाएगा brush width upon commutator peripheral velocity. Commutator peripheral velocity क्या होगा? अगर कॉम्यूटेटर का रेडियस आर है, चलता तो ये स्पीड एन से ही है, यस सर, तो कॉम्यूटेटर पेरिफेरल वेलोसिटी क्या हो जाएगा? टू पाई आर, एन जो है वो आरपीएम में है तो एन बाई सिक्सटी हो गया आरपीएस में, मीटर पर सेकंड के हिसाब से लिख दिया हूं विड्थ मीटर में, ठीक है, यस सर। यानी टाइम पीरियड ऑफ कॉम्यूटेशन अगर कैलकुलेट करना हो तो W D into sixty upon pi D N होता है। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। अब आ जाइए बात करते हैं कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग की। बड़ी मशीनों में हमारी मशीनें Armature Reaction के कारण जल जाती हैं और उसको बचाने के लिए हम लोग यूज करते हैं कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग। आपने कहा सर हमने देखा था नॉर्थ और साउथ, यस सर, ये जो हमारे conductors just below the pole arm lie कर रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनते जाइएगा, just below the pole arm lie कर रहे हैं। मान लीजिए जनरेटर है और आप इस डायरेक्शन में घुमा रहे हो, तो हमारा नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में क्या हो जाएगा? क्रॉस, और साउथ के इन्फ्लुएंस में क्या हो जाएगा? डॉट। यस सर, जो कंडक्टर्स हमारे just below the pole arm lie करते हैं, वो जो मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस करते हैं वो मैग्नेटिक फ्लक्स पाथ लेता है आर्मेचर के कोर के थ्रू, एयर गैप के थ्रू और पोल शू के थ्रू। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। जो conductors just below the pole arm lie करते हैं या इन पोल आर्क लाई करते हैं, पोल आर्क क्या होता है सर? ये वाला एंगल जो है वो पोल आर्क है, ये पोल आर्क है। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। ये जो एंगल आपने बनाया है इसे पोल आर्क कहते हैं। तो पोल आर्क में जो लाई करते हैं, ठीक है, जो कंडक्टर्स पोल आर्क में लाई करते हैं, बेसिकली वो जो करंट बहाते हैं उनकी बहने वाली करंट एक फ्लक्स प्रोड्यूस कर रही है जिसको हम आर्मेचर फ्लक्स कह रहे हैं। ये आर्मेचर फ्लक्स पाथ लेता है आर्मेचर के कोर के थ्रू, एयर गैप के थ्रू और पोल शू के थ्रू। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। यही फ्लक्स मेन कारण है flux concentration in pole tip. क्या कर देता है ये सर? ये फ्लक्स कॉन्सेंट्रेशन पोल टिप पे बढ़ा देता है। तो जो हमारा फ्लक्स है वो इस तरह से पाथ लेने लग जाएगा। यस सर। तो इसकी वजह से क्या हुआ, आपने बोला सर अगर entire magnetic line of forces को दो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस में दिखाऊं तो फ्लक्स का कॉन्सेंट्रेशन एक पोल टिप पे बहुत ज्यादा बढ़ जा रहा है। कौन सी पोल टिप पे बढ़ जा रहा है? अगर जनरेटर इधर घुमा रहे हो ना तो ये जनरेटर की ट्रेलिंग पोल टिप कहलाती है। कौन सी पोल टिप कहलाती है? ट्रेलिंग पोल टिप कहलाती है, या टेलिंग भी कह सकते हो। ये कौन सी है? ये लीडिंग पोल टिप है। कैसे पता सर? मैं रोटर पे बैठ जाता हूं यार हमेशा, है ना, और जिस चीज से लग के मेरा सर पहले फूट जाए वो हमारा हो गया लीडिंग, और फिर बाद में जो दिख रहा है वो ट्रेलिंग। आपने कहा सर मतलब अगर ये इधर घूम रहा है तो ये लीडिंग हो गया, और अगर ये इधर घूम रहा है तो ये लीडिंग और ये ट्रेलिंग हो गया। यस।
आप मेरी बात समझ गए, ठीक है क्या? बहुत बढ़िया। तो हमने ये देखा कि सर जो आर्मेचर के conductors just below the pole arc lie कर रहे हैं, वो जो फ्लक्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो फ्लक्स पाथ ले रहा है पोल शू के कारण, पोल शू के थ्रू, और वही फ्लक्स मेन कारण है फ्लक्स कॉन्सेंट्रेशन का पोल टिप में। अब हो ये रहा है कि जिस पोल टिप पे, स्पेशली अगर हम जनरेटर की बात करें तो ट्रेलिंग पोल टिप जनरेटर के केस में, मोटर की बात करें तो लीडिंग पोल टिप मोटर के केस में, यहां पे जो फ्लक्स का कॉन्सेंट्रेशन हो रहा है, इसकी वजह से इस पोल शू के जस्ट नीचे जो कंडक्टर लाई करेंगे उनमें ईएमएफ बहुत हाई प्रोड्यूस होगा, और ये कंडक्टर्स जिस कॉम्यूटेटर सेगमेंट से कनेक्टेड होंगे उस कॉम्यूटेटर सेगमेंट पे ईएमएफ अधिक मिलेगा, जबकि उसके पास वाले कॉम्यूटेटर सेगमेंट पे ईएमएफ कम मिलेगा। यस सर, इस वजह से एक हाई पोटेंशियल डिफरेंस दो कॉम्यूटेटर सेगमेंट्स के बीच में क्रिएट हो जाएगा। यस सर, जैसे ही ये कॉम्यूटेटर सेगमेंट्स के बीच में हाई पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा, आर्क के फॉर्म में करंट बहेगी और आर्क के फॉर्म में करंट बह के एक कॉम्यूटेटर से दूसरे कॉम्यूटेटर के बीच में, हाँ जी, एक स्पार्क के रूप में बहेगी। आपने कहा सर जैसे ही ऐसा होगा पूरा का पूरा डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ वीक होगा और मशीन हमारी गर्म हो चुकी है, तो एयर का डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ डाउन होते ही एक ब्रश से दूसरे ब्रश तक आग पकड़ लेगा और हमारा कॉम्यूटेटर जल जाएगा, मशीन खराब हो जाएगी। तो बड़ी मशीनों में यह देखा गया कि ब्रश शिफ्ट करने से फायदा नहीं हो रहा, मशीन तो जल जा रही है। क्यों जल जा रही है सर? बड़ी मशीनों में आपने बोला सर फ्लक्स भी बड़ा है, ईएमएफ भी बड़ा है और कॉम्यूटेटर पे जो हमारा पोटेंशियल आ रहा है वो भी बहुत ज्यादा आ रहा है। जनरली एक कॉम्यूटेटर 20 वोल्ट के आसपास आता है। आपने बोला सर इस कंडीशन में हमारा कॉम्यूटेटर सेगमेंट्स के अक्रॉस जो ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है वो हाई पोटेंशियल डिफरेंस दो कॉम्यूटेटर के बीच में हो जा रहा है, जिसकी वजह से हमारा कॉम्यूटेटर एक कॉम्यूटेटर से दूसरे कॉम्यूटेटर में आग लग जाएगी। तो अब मशीन को बचाने की बारी आ गई। किस लिए आग लग गई? Armature reaction के कारण। आपने कहा sir armature reaction produced by the armature conductor just below the pole arc, just below the pole arm is responsible for the flux concentration in one pole tip. Consequently, the conductor just below that pole tip develops high rotational voltage. Therefore, the commutator segment connected with the associated conductors produces high potential, and there will be a high potential difference created between the adjacent commutator segments. So a spark will produce and arc will develop from one commutator segment to another commutator segment. Ultimately, there will be a fire from one brush to another brush. So इसका सोल्यूशन क्या खोजा जाए? यार बड़े दिमागदार होते हैं इंजीनियर, देखो क्या दिमाग लगाया इन्होंने। दिमाग लगाया कि कॉम्पनसेट कर देते हैं। क्या चीज कॉम्पनसेट कर देते हैं? Armature reaction को कॉम्पनसेट कर देते हैं। इसके लिए क्या करा, कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग लगा दी। कहां लगा दी? पोल शू में लगा दी। समस्या तो पोल शू की थी ना, पोल शू में फ्लक्स कॉन्सेंट्रेट हो जा रहा था। यस सर, तो पोल शू में कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग रख दी। कैसे रख दी देखो, सर ये हमारा जनरेटर है, इस समस्या को दूर करने के लिए मान लो हमारी करंट ऐसे बह रही है, जी सर, तो इस कंडीशन में क्लॉकवाइज घुमा रखा है, यस सर। तो इस कंडीशन में आपने बोला सर कि ये जो फ्लक्स प्रोड्यूस कर रहा था वो कैसा प्रोड्यूस कर रहा था? आपने कहा सर ये जो फ्लक्स प्रोड्यूस कर रहा था वो ऐसा फ्लक्स प्रोड्यूस कर रहा था। आपने कहा सर एक काम करो, एक काम करो, पोल शू में स्लॉटिंग काट दो, पोल शू के अंदर ही स्लॉट्स काट दो और उन स्लॉट्स में उठा के कंडक्टर रख दो और उन कंडक्टर्स को करंट बहा दो और उन कंडक्टर्स में जो करंट बहाओ वो opposite to the current flowing in the conductors just below the pole arm होने चाहिए। तो यहां पे अगर क्रॉस है तो यहां डॉट बहा दो। इससे क्या होगा, थोड़ा डीप में रखना सर, इससे ये होगा सर कि ये जो कंडक्टर्स हैं वो क्या प्रोड्यूस करेंगे, ये एक एमएमएफ प्रोड्यूस करेंगे और ये एमएमएफ अगर ग्रीन वाले एमएमएफ के बराबर कर दिया जाए सर तो हमारा फ्लक्स का कॉन्सेंट्रेशन ही नहीं होगा। आपने कहा सर तगड़ी बात है यार, मतलब अगर ये एमएमएफ ग्रीन वाला एग्जिस्ट कर रहा है उतना ही एमएमएफ पोल शू में, पोल शू में अगर उतना ही एमएमएफ मैं क्रिएट करा दूं तो पोल शू में फ्लक्स का कॉन्सेंट्रेशन नहीं होगा, मशीन नहीं चलेगी। आपने कहा सर बड़ा तगड़ा यार, यानी हम क्या कर दिए, जो करंट हमारे आर्मेचर के कंडक्टर्स में बह रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन की करंट हमने किस में बहा दी, पोल शू में रखे हुए, हाँ जी, कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग कंडक्टर्स में। इससे क्या हो जाएगा सर, पोल शू में रखे हुए कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग के कंडक्टर्स अगर उतना ही एमएमएफ प्रोड्यूस करेंगे तो भाई एमएमएफ का कॉन्सेंट्रेशन एक पोल टिप पे होना बंद हो जाएगा और एमएमएफ का डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो हमारा कैसा हो जाएगा, आपने बोला सर वो हमारा इस तरह का हो जाएगा, यानी वो फ्लक्स कॉन्सेंट्रेशन नहीं होगा। अगर entire magnetic line of forces को दो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस से दिखाया जाए तो इस तरह से हो जाएगा। आपने कहा सर लग तो बड़ा अच्छा रहा है, लेकिन ये बताइए करंट तो फिक्स है नहीं रोटर में, जब लोड बदलेंगे तो करंट बदल जाएगी, तो इसका मतलब हमको उसी अनुसार इसकी भी करंट बदलनी पड़ेगी। यस, तो सर इसकी वाइंडिंग करें कैसे, आ जाओ इसकी वाइंडिंग करके देखते हैं। ये वही वाली बात लिखी है जो मैंने आपको बताया था, conductor just below the pole arm creates an armature reaction flux which takes a path through the pole shoe. This flux is the main cause of flux concentration over one pole shoe. The conductors below that part pole shoe develops a high rotational voltage. Therefore, high potential difference exists between the adjacent commutator segment. This may cause the surrounding air to undergo breakdown and ultimately there will be a fire from one brush to another brush. आपके पास रहेगा तो आपके पास ये मिल गया। ये प्रॉब्लम सॉल्व करने का तरीका क्या बताया, by providing compensating winding which are placed in the axial slots of the pole face. ये कई बार पूछा है बेटा, कहां रखी होती है compensating winding? Axial slots of the pole face है, फेज नहीं है, यहां पे स्पेलिंग मिस्टेक है।
एक्सियल फेस है, ठीक है क्या? And carries armature current in the direction opposite to the armature conductors under the pole arm. तुमने कहा सर कैसे कर, कैसे बहाएं, कैसे बहाएं? देखो बड़ा आसान था, हमने कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग को रखने का तरीका देखो बड़ा आसान है और तुमको समझ में भी आ जाएगा। ये मान लो नॉर्थ है, साउथ है, ये जनरेटर है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मोटर है। तो तुमने कहा सर ये रहा हमारा करंट, ठीक है, यस, ठीक है। अब तुमने कहा सर मान लीजिए ये वाली करंट यहाँ से बाहर आ रही है और यहाँ से अंदर जा रही है, आर्मेचर करंट, आर्मेचर करंट, यहाँ जो बह रही है कंडक्टर में वो कॉयल करंट है, यस सर। आपने कहा सर यार देखो यहाँ पे मुझे क्रॉस चाहिए तो इसको उठा के यहाँ जोड़ देता हूँ, तो यहाँ अंदर हो जाएगा क्रॉस, और ये वाली कॉयल इधर से जाके इधर से बाहर आ रही है, ठीक है क्या, यस सर। ये यहाँ से बाहर आ रही है, आउटवर्ड हो गया, आउटवर्ड के बाद फिर इधर लगा दिया, इनवर्ड हो गया, इनवर्ड के बाद फिर इधर लगा दिया, आउटवर्ड हो गया, यहाँ से आउटवर्ड हुआ, फिर इधर लगा दिया, इनवर्ड हो गया, इनवर्ड के बाद फिर इधर लगा दिया, आउटवर्ड हो गया, ये बाहर निकाल लिया। तुमने कहा सर ये दो टर्मिनल मुझे बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं, एक ये वाला टर्मिनल और एक ये वाला टर्मिनल, यस, ये हमारे दो टर्मिनल बाहर आ गए, ये हमारी वाइंडिंग हो गई कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग। ये जो मैंने अभी करी इसको बोलते हैं कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग। लगाना बड़ा आसान है, आपको समझ में भी आ गया। सर यहाँ पे तार रखे हुए थे, बस हमको किस वाले तार से कौन सा वाला कनेक्शन जोड़ना था ये देखना है। अच्छा एक बार बना दिया फिर फिर हमको सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम इस जनरेटर को इधर घुमाने के बजाय इधर घुमाएंगे तो क्या होगा, यहाँ की करंट पलट जाएगी, यहाँ की करंट पलट जाएगी, ये आर्मेचर करंट पलट जाएगी, ऑटोमेटिकली यहाँ की करंट पलट जाएगी। आपने बोला सर लोड बदलेगा तो, अरे लोड बदलेगा तो आर्मेचर करंट बदल जाएगी और साथ साथ ये करंट बदल जाएगी। तो हर बार आपने बोला सर काम बन गया। सर क्या बिना करंट के जाने हुए भी मैं यहां के नंबर ऑफ टर्न्स और नंबर ऑफ कंडक्टर्स निकाल सकता हूं? यस। कैसे, आइए बात करते हैं। MMF produced by compensating winding per pole. यार जितना भी आर्मेचर का रिएक्शन का असर है उसी को खत्म करना चाहता हूं, यस। और आर्मेचर के रिएक्शन का असर कहां पे, तुमने कहा सर ये pole arc by pole pitch पे, ये आपका पोल आर्क है, ये पोल आर्क है, यस सर, ये हमारा पोल आर्क है, यस सर, ये हमारा पोल आर्क है, पोल आर्क है, यस सर। आपने बोला सर ये हमारा पोल आर्क है, ध्यान दीजिएगा पोल आर्क को मैं यहां पे ऐसे दिखा देता हूं, ये हमारा पोल आर्क है, समझे क्या? यस सर। तो आपने बोला सर अगर हम पोल आर्क की बात करें तो टोटल पोल आर्क, दो pole arc out of 360 degree electrical है ना, इसमें जो कंडक्टर्स लाई कर रहे हैं वही कंडक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, वही कंडक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं आर्मेचर फ्लक्स के कॉन्सेंट्रेशन के पोल टिप में। यस सर, तो उसी को दूर करना है, उसको दूर करना है ताकि हमारी आग ना लगे मशीन में। तो आपने बोला सर एक काम करिए, कितना एमएमएफ प्रोड्यूस करना पड़ेगा? एमएमएफ प्रोड्यूस करना पड़ेगा कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग से, Z by two turn हो गया बाई P, टर्न पर पोल हो गया, I A by A coil current हो गई, ये तो टोटल आर्मेचर एमएमएफ हो गया। आर्मेचर एमएमएफ में कितना portion of the armature MMF है जो कि फ्लक्स का कॉन्सेंट्रेशन पोल टिप पे कर रहा है? Sir twice of pole arc by 360 degree electrical. Twice of pole arc by 360 degree electrical को क्या लिख सकते हैं? Pole arc by 180 degree electrical. 180 degree electrical क्या होता है? पोल पिच। तो pole arc by pole pitch, pole arc by pole pitch. क्या मेरी बात समझ पाए? यस सर, ये हो गया बेटा pole arc by pole pitch. बोलो मेरी बात क्लियर है क्या? पोल पिच, एक पोल के सेंटर से दूसरे पोल के सेंटर तक की दूरी पोल पिच, पोल आर्क ये हो गया। यस सर, मैं इस फॉर्मूले को समझ पाया। क्या सभी को ये समझ में आया? सर अगर मान लीजिए मुझे नंबर ऑफ टर्न्स निकालने हैं तो क्या आर्मेचर करंट का असर नहीं पड़ रहा है? नहीं, देखो यहां पे MMF produced by compensating winding per pole, ठीक है क्या? Number of turns of compensating winding per pole into armature current, क्योंकि ये कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग में आर्मेचर करंट बह रही है। Z by two by P into I A by A into pole arc by pole pitch, I A और आई ए कट गया। मतलब सर इसको तो हम डिजाइन करते समय ही जानते हैं कि हमें कितने number of turns compensating winding के देने हैं। क्लियर है क्या? <clears throat> यस सर, कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग आपको मेरे हिसाब से समझ में आ गई। एक बार जल्दी से बात कर लेते हैं इंटरपोल वाइंडिंग की भी। कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग सभी को क्लियर है? यस सर। कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग कहाँ रखी जाती है, कौन सी करंट लेती है, MMF produce by compensating winding. अब आ जाइए इंटरपोल की बात कर लेते हैं। इंटरपोल्स को हम लोग कॉम्यूटेटिंग पोल्स भी कहते हैं, क्योंकि इंटरपोल का काम होता है कॉम्यूटेशन को बेहतर करना। कॉम्यूटेशन के समय हमने देखा करंट बदलती है माइनस आईसी से प्लस आईसी या प्लस आईसी से minus IC in time TC. अगर मान लिया जाए L inductance of the coil है तो self inductance induced in the coil undergoing commutation क्या हो जाएगा? L D I by D T. इसको हम लोग ट्रांसफार्मर वोल्टेज भी कह सकते हैं। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। तो हमारे पास ये जो वोल्टेज आया L D I by D T, वहां डी आई क्या हो जाएगा सर? टू आई सी, क्योंकि प्लस आई सी से माइनस आई सी करंट बदली है। कितने टाइम में? टी सी। तो सर मैं रिएक्टेंस वोल्टेज निकाल सकता हूं अगर मुझे self inductance plus inductance with a neighbouring coil पता हो तो। यस सर। आपने बोला सर यहां से हमारे पास ये जो सेल्फ इंड्यूस्ड वोल्टेज आया है इसको रिएक्टेंस वोल्टेज कह सकते हैं। ये किसमें आया है? A coil undergoing commutation.
To eliminate the effect of reactance voltage in a coil undergoing commutation, interpoles are used that would produces equal and opposite rotational voltage in a coil undergoing commutation. अब यार जो कॉइल कम्यूटेशन में जा रही थी वहां पे क्या हो रहा था, तुमने कहा सर डिलेड कम्यूटेशन मिल रहा था। क्यों? क्योंकि sir self inductance of the coil plus inductance with mutual inductance with neighbouring coil, इसके कारण से वो जो कॉइल में करंट है वो फुल आईसी तक रिवर्स ही नहीं हो पा रहा था in the period of TC. तो उसको रिवर्स करने का तरीका क्या खोजा सर, क्यों ना हम लोग एक रिएक्टेंस वोल्टेज के बराबर रोटेशनल वोल्टेज उस कॉइल में इंड्यूस करा दें। अब उस कॉइल में रोटेशनल वोल्टेज जो इंड्यूस कराए, अगर वो पूरी तरह से रिएक्टेंस वोल्टेज को खत्म कर दे तो in the period of commutation उसमें कोई ईएमएफ नहीं रहेगा। अगर कोई ईएमएफ नहीं रहेगा सर तो कोई करंट नहीं रहेगी और सर फिर लीनियर कम्यूटेशन संभव है। ठीक है क्या? यस सर। तो कम्यूटेशन को इंप्रूव करने के लिए इंटरपोल्स का सहारा लिया गया। देखो जिनमें कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग्स लगाई जाती है वहां भी इंटरपोल्स का यूज किया जा रहा है। मान लो ये नॉर्थ है और ये साउथ है, तो ये दो पोल की मशीन है। ठीक है क्या? यस सर। फिर तुमने कहा मान लो सर हम इसको ना क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहे हैं, तो ये हमारा नॉर्थ के इन्फ्लुएंस वाला क्रॉस हो गया और साउथ के इन्फ्लुएंस वाला डॉट हो गया। ठीक है क्या? यस सर। अब तुमने कहा सर मान लो यहाँ पे करंट हमारी इस तरह से बाहर आई। यस सर, ये क्या बन जाना चाहिए? ठीक है। तुमने कहा सर हम किधर घुमा रहे हैं इसको, इस डायरेक्शन में घुमा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर करंट हमने यहाँ पे करंट कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग में आपको याद ही होगा कि कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग में करंट कैसी होती है, आर्मेचर करंट ही बहती है और ऐसी होती है। अब हमने क्या किया, ये जो आर्मेचर वाइंडिंग है कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग के बाद आर्मेचर वाइंडिंग से कनेक्ट होते हुए जो ये वाइंडिंग आई उसको उठा के यहाँ पर हमने इस तरह से बाउंड कर दिया। जी सर, अब हमारे पास ये टर्मिनल हो गया। यस सर। अब तुमने कहा सर अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो हमारा जो करंट बह रहा है ना वो आर्मेचर करंट ही हमारे इंटरपोल्स पे बह रहा है। इंटरपोल्स कैसे होते हैं? लॉन्ग होते हैं और नैरो होते हैं। लॉन्ग होते हैं और नैरो होते हैं। ऐसा क्यों होता है सर, समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लीजिए, अगर मान लेते हैं अगर हमारा मेन फील्ड दो फ्लक्सेस प्रोड्यूस कर रहा है, टोटल फ्लक्स फाइव प्रोड्यूस कर रहा है, तो उस फाइव फ्लक्स को दो अलग अलग भागों में बांट लेता हूं। ठीक है क्या? यस सर, चलिए बांट लीजिए। तो मेन फील्ड फ्लक्स को दो भाग में बांट लेता हूं। ये हमारा मेन फील्ड फ्लक्स है। ठीक है क्या? जी सर, ये हमारा मेन फील्ड फ्लक्स है। मेन फील्ड फ्लक्स इस तरह से अपना पाथ कंप्लीट कर रहा है। ठीक है, यस सर। मान लीजिए मेन फील्ड फ्लक्स है फाइव एम, तो आपने बोला सर फाइव एम को दो भाग में बांट दीजिए, तो ये हो जाएगा फाइव एम बाई टू और ये हो जाएगा फाइव एम बाई टू। ठीक है क्या? यस सर। आप कहते हो सर ये जो इंटरपोल आपने लगाया, ये एक तो इसकी पोलैरिटी के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ हम ये भी बात करना चाहते हैं सर कि इसका इफेक्ट क्या बाकी पे नहीं पड़ेगा? नहीं, ध्यान दो, इंटरपोल की जो पोलैरिटी रखी जाती है वो same as succeeding main pole रखी जाती है फॉर जनरेटर एक्शन और same as preceding main pole in case of motor action. मान लो ये मशीन इधर चलाने वाला हूं तो मुझे पता है कि नॉर्थ से साउथ की तरफ जाने वाला हूं, तो मैं ऐसी वाइंडिंग लगाऊंगा कि यहां साउथ बन जाए। यहां साउथ बनने के लिए मैंने करंट देखो ऐसे बहाई है और यहां करंट ऐसी बहाई कि ये नॉर्थ बन जाए। एक बार बना दिया उसके बाद मुझे चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ रोटेशन बदलने से इंटरपोल की पोलैरिटी खुद ब खुद बदल जाएगी। या फिर अगर आपने करंट का मैग्नीट्यूड बदला, अगर आपने मोड ऑफ ऑपरेशन बदला जनरेटर या मोटर, तो अपने आप करंट की पोलैरिटी इंटरपोल पे चेंज हो जाएगी। ठीक है, यस सर। तो आपने बोला सर ये succeeding main pole in case of generator है, अगर जनरेटर इधर घूम रहा है, यही अगर मोटर होता तो मोटर सेम करंट के लिए किधर घूम रहा होता, इधर, तो मोटर के लिए preceding main pole in case of motor है। अब स्टूडेंट सोचता है सर ये जो फ्लक्स है ये तो मेन फील्ड का फ्लक्स है, हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होता है sir, E A is equal to K dash phi omega M. अब स्टूडेंट के दिमाग में ये आता है सर कि क्या इंटरपोल की वजह से फ्लक्स बढ़ नहीं जाएगा, ये बढ़ नहीं जाएगा? नहीं बढ़ेगा। क्यों, आइए समझते हैं। आपने कहा सर मेन फील्ड फ्लक्स को मैंने phi M by two, phi M by two दो फ्लक्स के रूप में दिखाया, वैसे ही इंटरपोल के फ्लक्स को भी मैं दो फ्लक्सेस के रूप में यहाँ पे दिखा देता हूँ, फाई इंट बाई टू और फाई इंट बाई टू। ठीक है, चलिए सर दिखा दीजिए, कौन से कलर में दिखाऊं? ये वाला कलर दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा होगा, ये तो नहीं दिख रहा होगा, यही एक कलर है जो दिखेगा, रेड वाला कलर भी दिखेगा शायद, मोटा कर दिया हूँ। फाई इंट बाई टू और phi int by two. Yes sir, हम सबको पता है सर फ्लक्स हमेशा मिनिमम रिलक्टेंस पाथ लेता है, तो अगर phi int by two, phi int by two flux कर दिया जाए तो ये फ्लक्स इस तरह से अपना पाथ लेते हुए दिखाई देगा। क्या मेरी बात क्लियर है? Yes sir, phi int by two और phi int by two. Phi int क्या है? Flux produced by the interpole per pole. Yes sir, यहाँ पर साउथ से एंटर कर रहा है तो आपने बोला सर हमारा फ्लक्स जो है वो ऐसा दिखाई देगा, हमारा जो फ्लक्स है वो ऐसा दिखाई देगा। अब आपने कहा सर यहाँ पे अगर देखा जाए तो फाई इंट बाई टू और फाई इंट बाई टू ऐसा दिखाई देगा। यहाँ ध्यान से देखिएगा, ये दोनों अगर हम पूरे मशीन को चार अलग अलग क्वाड्रेंट्स में बांट लें, अगर पूरे मशीन को हम चार अलग अलग क्वाड्रेंट्स में बांट लें, ठीक है, यस सर, अगर पूरे मशीन को हम चार अलग अलग क्वाड्रेंट्स में बांट लें, समझने के लिए कि यार फ्लक्स पे क्या असर पड़ा, ठीक है, तो क्या हो रहा है जरा ध्यान दीजिएगा। आपने बोला सर पूरे मशीन को ना आप चार अलग अलग क्वाड्रेंट्स में बांट लीजिए, ठीक है, तो पहले वाले क्वाड्रेंट इसको कह देता हूं, यहाँ पे टोटल फ्लक्स क्या है सर, देखो फाई एम बाई टू है इस डायरेक्शन में और फाई इंट बाई टू भी है इसी डायरेक्शन में, तो phi M by two plus phi int by two हमको इस क्वाड्रेंट में देखने को मिलेगा। इस क्वाड्रेंट की बात करें तो सर देखो फाई एम बाई टू ये है, जबकि हमारा phi int by two opposite direction में है, तो इस क्वाड्रेंट में मिलेगा phi M by two minus phi int by two.
ठीक है, इस क्वाड्रेंट में आपने बोला इस क्वाड्रेंट में अगर देखा जाए तो ये phi m by two, phi int by two दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो phi m by two plus phi int by two ऐसे लिख लो। यहाँ पे देखा जाए तो sir phi m by two minus phi int by two नजर आ रहा है, ये ऊपर है और ये नीचे की डायरेक्शन में जा रहा है ऐसे। यस सर। अब आपने कहा सर डायगोनली अपोजिट क्वाड्रेंट्स को अगर देखा जाए तो एक डायगोनल्स पे आपको फाइव एम बाई टू और फाइव इंट बाई टू और दूसरे डायगोनल पे phi int by phi m by two minus phi int by two दिख रहा है। ठीक है जी सर। एक काम करते हैं, ये ब्रशेज है ना, इसके इधर जो भी कंडक्टर्स हैं, कॉइल्स हैं, वो सब किसमें कनेक्टेड है, सीरीज में। तो यार यहाँ पर जो फ्लक्स घटा है और यहाँ पर जो फ्लक्स बढ़ा है, तो टोटल फ्लक्स अपर हाफ में क्या है, phi m by two plus phi int by two minus phi m by two minus phi int by two, sorry plus phi m by two minus phi int by two, phi int by two phi int by two cut गया, phi m by two phi m रह गया, नीचे फाइव एम रह गया। आपने बोला सर इस चीज से हमको ये साफ साफ नजर आ रहा है कि हमारे इंटरपोल का इंड्यूस्ड ईएमएफ पे कोई असर पड़ने वाला नहीं है। क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर, फ्लक्स पे कोई असर नहीं पड़ा, ये पे कोई असर नहीं पड़ा। बहुत बढ़िया। आपने कहा सर इसने लंबा क्यों रखा था, ताकि इसका असर उसी कॉइल में कॉन्फाइंड हो सके जो कॉइल अंडरगो हो रही है कॉम्यूटेशन में। ठीक है क्या? यस सर। तो हम क्या याद रखेंगे, compensating winding in a DC machine compensate the effect of armature reaction produced by armature conductors lying just below the pole arc. ये जो पोल आर्क के नीचे वाले थे ये तो दूर हो गए, लेकिन ये वाले जो कंडक्टर्स अभी भी क्रॉस मैग्नेटाइजिंग असर प्रोड्यूस कर रहे हैं, ये वाले जो कंडक्टर्स अभी भी क्रॉस मैग्नेटाइजिंग असर प्रोड्यूस कर रहे हैं, उनको कौन दूर करेगा? इनके बचे हुए जो पोल आर्क से बाहर हैं, ये जो बचे हुए कंडक्टर्स हैं जो क्रॉस मैग्नेटाइजिंग असर प्रोड्यूस कर रहे हैं, इसको दूर करना और साथ ही साथ कॉइल में रिएक्टेंस वोल्टेज के बराबर रोटेशनल वोल्टेज अपोजिट पोलैरिटी का, अपोजिट टू रिएक्टेंस वोल्टेज का प्रोड्यूस करने का काम इंटरपोल करता है। ठीक है क्या? यस सर। तो आपने कहा sir the remaining armature conductors which lies outside of the pole arc still creates cross magnetizing armature reaction in the interpolar region that causes commutation problem. Moreover, the current in a coil undergoing commutation has to change from plus IC to minus IC in a time TC, which causes self-induced reactance voltage in a coil undergoing commutation, resulting delayed commutation. So both of these problems are solved by providing narrow but long interpoles.
Narrow but long interpoles in the commutating zone. The polarity of interpole is same as succeeding main pole in case of generator action and preceding main pole in case of motor action. क्या मेरी बात क्लियर है? यस सर। जो एमएमएफ प्रोड्यूस होगा इंटरपोल द्वारा वो कितना होना चाहिए? Sir Z by two by P into I A by A into one minus pole arc by pole pitch. क्यों सर? यार ये तो तुम्हारा टोटल आर्मेचर एमएमएफ है पर पोल, टोटल आर्मेचर एमएमएफ है पर पोल। यार आर्मेचर के कितने टर्न है? Z by two turn है, turn per pole Z by two by P turn per pole into I A by A, armature की करंट, कॉइल की करंट है जो कि कॉइल में बह रही है। तो टोटल आर्मेचर एमएमएफ इतना प्रोड्यूस कर रहा है। इसमें से pole arc by pole pitch वाला कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग ने कॉम्पनसेट कर दिया, बचा हुआ ये कॉम्पनसेट करेगा और साथ ही साथ ये additional flux density interpolar region में प्रोड्यूस करेगा जो कि कॉम्यूटेटिंग कॉइल पे एक ईएमएफ इंड्यूस कर सके which is equal and opposite to rotational voltage so that commutation will be improved. चूंकि यहां पे वोल्टेज प्रोड्यूस करके कम्यूटेशन को इंप्रूव किया जाता है, इसीलिए यहां वोल्टेज कम्यूटेशन नाम भी लेते हैं। सर पहली बार में बच जाएगा, एंड में दो phi M by two phi M by two रह गया, मतलब सर फ्रॉम फाई एम ही बच जाए। अच्छा कोई बात नहीं, पीछे चल रहे हैं आप, मतलब ठीक है, समझ गए यहां तक। काफी पीछे देख रहे हो यार तुम। <laughs> बाकी लोगों को यहां तक समझ में आ गया? यस सर। तो यार अगर मैं आपसे पूछूं कि कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग क्यों यूज करते हैं, कॉम्पनसेट करने के लिए Armature Reaction को। इंटरपोल वाइंडिंग क्यों यूज करते हैं? कॉम्पनसेट करने के लिए रिएक्टेंस वोल्टेज को, साथ ही साथ थोड़ा सा क्रॉस मैग्नेटाइजिंग असर Armature Reaction का जो इंटरपोलर रीजन में है उसको भी खत्म करने का काम करता है। लेकिन मेनली क्यों यूज कर रहे हैं इंटरपोल को? रिएक्टेंस वोल्टेज को खत्म करके कम्यूटेशन को इंप्रूव करना। अच्छा, इंटरपोल कौन सा कम्यूटेशन देता है? सर वोल्टेज कम्यूटेशन देता है, हम ये बात समझ गए। ब्रश का रेजिस्टेंस लगा दिया तो कौन सा कम्यूटेशन मिला? रेजिस्टेंस कम्यूटेशन मिला सर। तो voltage commutation, resistance commutation, interpole, ये सब कुछ अच्छे से समझ में आया। पोलैरिटी समझ में आई सर, और पोलैरिटी का मोटर या जनरेटर एक्शन या चेंज इन लोड से कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्या मेरी बात समझ में आई है यहां तक? बहुत बढ़िया। Compensating winding in a DC machine is located, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो आपको आसान है। कहां लोकेट करते हैं यार कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग डीसी मशीन में? तुमने कहा sir compensating winding DC machine में रखी जाती है Armature reaction के कॉम्पनसेशन के लिए, और कहां रखी जाती है ये सर? पोल, पोल शू में रखी जाती है। Axial slots of the pole face sir is located on pole shoe to avoid sparking at the brushes. नहीं sir, is located on the pole shoe to avoid flash over at commutator segment. Is located on the pole shoe for avoiding flash over at the commutator surface. तुमने कहा सर लास्ट वाला क्यों आपने नहीं लिया? अरे यार स्पार्किंग को अगर दूर करना होता तो छोटी मशीन होती, छोटी मशीन में मैं किस तरह से कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग रखूं? अब तुमने कहा सर इतनी बड़ी मशीन है, ब्रश में जो दांत मलते हैं सर उसमें आप लगाने वाले हो, उसमें आप कहाँ कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग बनाओगे और कैसे उसमें तार फंसाओगे? छोड़ो ना बवाल, उसमें अगर नहीं भी डालोगे तो क्या फर्क पड़ जाएगा? <laughs> सर मैं आपकी बात से सहमत हूँ, वहां पे ब्रश ही थोड़ा सा वो कर देंगे। कौन सा ब्रश? ये वाला ब्रश नहीं, ये स्पार्किंग के लिए ब्रश को थोड़ा सा शिफ्ट कर देंगे, काम हो जाएगा। समझ गए? यस सर। कौन सा वाला सही है? सी वाला सही दिख रहा है सर, कि पोल शू में रखा होता है और flash over at the commutator surface से बचाता है। ठीक है क्या? Armature reaction को कॉम्पनसेट तो करता ही है, लेकिन आर्मेचर स्लॉट में नहीं होता। क्लियर है? तो यार ये चीज का ध्यान देना, ये क्वेश्चन तुम्हारे हर एग्जाम में आया है, E S A S GATE सब जगह। क्या है sir? Compensating winding is used to neutralize armature reaction while interpole winding is used for producing residual flux. नहीं सर, इंटरपोल का काम क्या होता है? रिएक्टेंस वोल्टेज के अपोजिट क्या बनाना सर? रोटेशनल वोल्टेज प्रोड्यूस करना in a coil undergoing commutation, यानी कम्यूटेशन को इंप्रूव करने का काम करता है। Compensating winding is used for neutralizing armature reaction, ये तो ठीक है। Interpole winding is used for improving commutation, ये बिल्कुल सही लग रहा, लेकिन क्या पता मल्टीपल सेलेक्ट हो, सारे देख लेते हैं। Compensating winding is used to improve commutation, नहीं सर, कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग का काम Armature Reaction खत्म करना होता है। Compensating winding is used for improving commutation while interpole winding is used for producing residual flux. अरे हमको रेसिडुअल फ्लक्स क्यों प्रोड्यूस करना है, और इंटरपोल का तो फ्लक्स का असर हमारी मशीन पे है ही नहीं। अब वो जो बच्चा सोचता है रेसिडुअल फ्लक्स प्रोड्यूस किया था B I by mu naught into L gap, ये जो बी आई जो है ना, ये बच्चे को परेशान करता है। ये रेसिडुअल फ्लक्स किस रेसिडुअल फ्लक्स नहीं है, ये क्या है? ये है small flux in the interpolar air gap which produces, हाँ जी, rotational voltage in a coil undergoing commutation. Yes sir, यहां तक आपकी बात अच्छे से समझ गए। ये देख लो, एक क्वेश्चन ये भी है, ये कैसे निकालोगे सर? बड़ा आसान है निकालना। क्या दिया हुआ है? 200 volt 10 kilo watt lap connected DC generator है, 10 पोल का, 500 कंडक्टर्स हैं इसके आर्मेचर पे, और पोल फेस कवर करता है 80% ऑफ द पोल पिच।
ठीक है क्या? Yes sir. The pole face conductors required to fully compensate armature reaction in conductors per pole are. Sir हमको क्या निकालना है? सबसे पहले निकाल लेते हैं सर कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग के थ्रू प्रोड्यूस होने वाला armature M R M M F. So M M F produce by compensating winding per pole निकाल लो sir. M M F produce by compensating winding per pole क्या हो जाएगा? Total number of conductor Z by two by P into I A by A. ये क्या हो गया? Total armature reaction M M F. इसमें से क्या, इसमें से कौन सा पोर्शन होता है सर? हमको ये पूरा ही हटाना है क्या? जी सर। The pole pitch और पोल फेस रेशियो भी दिया हुआ है। So pole pitch to pole, pole arc by pole, pole arc by pole pitch ratio, pole arc by pole pitch. Yes sir, काम खत्म हो गया यार। चलो ना, Z by two कितना होता है sir? Total number of conductors बताओ कितने हैं? 500 है sir. Total number of conductors कितने हैं? 500 है सर। बाई टू बाय सर हमारा कितने पोल का जनरेटर है? 10 पोल का है। आर्मेचर करंट जरूरत नहीं निकालने की हमको, क्योंकि हमें नंबर ऑफ कंडक्टर्स निकालने हैं तो, तो कट ही जानी है। Number of parallel path, wave है या लैप है सर? वेव है या लैप है? लैप है सर। लैप है तो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ कितने होंगे सर? नंबर ऑफ पोल्स के बराबर। और ये कितना हो जाएगा सर? 0.8। बहुत तगड़ा सर। और हम क्या लिख दें इसमें? Number of turns of compensating winding per pole. और कॉम्पनसेटिंग वाइंडिंग में कौन सी करंट बहती है सर? आर्मेचर करंट बहती है। मुझे आर्मेचर करंट निकालने की जरूरत नहीं है। आपने कहा sir number of turns of compensating winding निकाल लूंगा, number of turns of compensating winding निकाल लूंगा per pole, number of turns of compensating winding निकाल लूंगा पर पोल। ठीक है क्या? जी सर। बताओ भाई सभी लोग फटाफट, सही है? 500 बाई टू बाई टेन, ठीक है sir, by ten into point eight. Sir ये आ गया 2, यानी टर्न आए 2, हर टर्न में 2 कंडक्टर होते हैं, तो नंबर ऑफ कंडक्टर्स कितने हो जाएंगे? Number of conductors per pole, ये कौन से वाले हैं? Compensating. Number of compensating conductors per pole, number of compensating conductors per pole कितने हो जाएंगे? आपने बोला sir number of compensating conductors लिख देता हूं, नंबर ऑफ कॉम्पनसेटिंग कंडक्टर्स लिख देता हूं। क्या तुमको ये बात अच्छे से समझ में आई है? नंबर ऑफ कॉम्पनसेटिंग कंडक्टर्स लिख देता हूं सर, तो ये हो जाएगा सर हमारे पास 4। तो 4 कंडक्टर हमको चाहिए यार, किसके लिए? In order to fully compensate the armature reaction. अच्छा, इसको ना कुछ लोग थोड़ा सा अलग तरीके से सॉल्व भी करते हैं कि फुल्ली कॉम्पनसेट है तो pole arc by pole pitch ratio ना लिया जाए। अरे नहीं यार, उतना ही लेते हैं, ठीक है, आपको दे रखा है, आप लीजिए उसे जरूर से। क्या मेरी बात क्लियर है सभी को?
बहुत तगड़ा। अच्छा टोटल नंबर ऑफ कंडक्टर्स अगर पूछ दिया होता तो सर पोल से मल्टीप्लाई कर देते, चालीस हो जाता। ठीक है क्या? यस सर, बहुत तगड़ा। आपने कहा सर ये सब कुछ हमको बहुत अच्छे समझ में आया। अच्छा ये एक चीज़ और, ये बड़ा तगड़ा गेट का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा गया था, आ, शायद बारह में आया था या बारह या चौदह में आया था। A four pole lap connected separately excited DC motor is drawing a steady state current of forty ampere. हमारी जो मोटर है वो करंट कितना ड्रॉ कर रही? चालीस एम्पियर का। While running at six hundred RPM, कितनी स्पीड पे चल रही? छह सौ आरपीएम पे। A good approximation for the wave shape of the current in an armature conductor of the motor is given by. बताओ यार, इसमें ये पूछा है कि आर्मेचर कंडक्टर का जो वेव शेप होगा, आर्मेचर कंडक्टर में जो करंट का वेव शेप होगा वो इनमें से कौन सा है, ऐसा पूछ लिया है। बहुत तगड़ा क्वेश्चन है। तुमने कहा सर ये तो हमको पता है कि आर्मेचर के कंडक्टर में जो करंट बहती है वो एसी बहती है। यस सर। अच्छा हमने सर ये भी पढ़ रखा है, आपने हम लोगों को बताया था कि यार फ्रीक्वेंसी ऑफ करंट क्या होता है, फ्रीक्वेंसी ऑफ करंट होता है P delta N by one twenty, जहां पे डेल्टा एन क्या होता है, रिलेटिव स्पीड बिटवीन फील्ड और वाइंडिंग। यस सर। यहाँ पे सर हमारी करंट जो है उसकी फ्रीक्वेंसी किस पे निर्भर कर रही है, हमारे स्पीड ऑफ रोटेशन पे निर्भर कर रही है करंट की फ्रीक्वेंसी। जितना फास्ट चल रहा होगा उतना जल्दी जल्दी करंट पलट रही होगी। यस सर। तो पोल हो गया पी, डेल्टा एन हो गया, आपने कहा सर एन आर जो भी रोटर की स्पीड है बाय वन ट्वेंटी कर दो सर यार। रोटर की स्पीड कितनी दी हुई है और कितने पोल की मशीन है? रोटर की स्पीड दी हुई है चार छः सौ आर पी एम और चार पोल की मशीन है। तो यार ये हमारा हो गया चार पोल की मशीन है, छः सौ आर पी एम बाय एक सौ बीस। बता दो जरा कितना हुआ, छः दो, कितना आ रहा है बेटा, ट्वेंटी हर्ट्स। बोलो। यस सर। ट्वेंटी हर्ट्स का मतलब हुआ टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, one by F. One by F का मतलब one by twenty, one by twenty का मतलब कितना हुआ सर, ये हो गया हमारा पॉइंट फाइव फिफ्टी मिली सेकेंड। लिख दूं? यस सर। यार ये तो तगड़ा हो गया सर, हमको ये पता चल गया कि फिफ्टी मिली सेकेंड होगा। अच्छा सर हम लोगों ने कॉम्यूटेशन देखा था। यस कॉम्यूटेशन देखा था सर। कॉम्यूटेशन में हमने क्या सीखा था? कॉम्यूटेशन में हमने ये सीखा था सर कि जो करंट हमारी होती है ना वो एक बार बदलती है। किस वक्त? कॉम्यूटेशन के टाइम पे। कॉम्यूटेशन में सर हमने सीखा था कि हमारी जो करंट होती है कॉयल में वो सिर्फ एक बार बदलती है। कब? जब कॉयल ब्रश द्वारा शॉर्ट होता है। उसके बाद जब तक दोबारा कॉयल ब्रश द्वारा शॉर्ट नहीं होगी तब तक यही बना रहेगा। हाँ सर, तो मतलब ये हुआ सर कि करंट जो है सिर्फ कॉम्यूटेशन टाइम पीरियड में चेंज हो रही है, उसके बाद क्या रह रही है, उसके बाद उसकी वैल्यू फिक्स रह रही है। फिर जब वो अंडरगो होगी कॉम्यूटेशन में तब उसमें करंट बदलेगी। तो अगर वेव शेप की बात करें सर तो वेव शेप कैसा हो जाएगा? आपने बोला सर मैंने वेव शेप प्रेडिक्ट कर लिया। कैसा वेव शेप प्रेडिक्ट किया? बहुत ध्यान देंगे सभी लोग।
आज तो यार बारह क्रॉस हो गया, आज से पहले बारह नहीं क्रॉस हुआ था, आज पहली बार बारह क्रॉस हुआ। चलो कोई बात नहीं। तुमने कहा सर हम अगर ये है ना, सॉरी ये आपने कहा सर हम अगर करंट की वेव शेप की बात करें तो निर्भर करता है कि हमारा कॉम्यूटेशन कैसा है। अगर हमारा कॉम्यूटेशन लीनियर है सर तो हमारे करंट की वेव शेप ऐसी होनी चाहिए। क्यों भाई? तुमने कहा सर सिर्फ जिस इंस्टेंट पे कॉम्यूटेशन टाइम पीरियड में जाएगा बस उस समय बदलेगा। ये क्या है? पीरियड ऑफ कॉम्यूटेशन है। ये क्या है? पीरियड ऑफ कॉम्यूटेशन है, टीसी। ये क्या है? पीरियड ऑफ कॉम्यूटेशन है। आपने कहा सर मैं आपकी बात समझ गया, सिर्फ कॉम्यूटेशन टाइम पीरियड पे बदलेगा, उसके बाद वो वही वैल्यू बनी रहेगी। अच्छा कितनी करंट थी? आपने बोला सर आर्मेचर करंट हमारी थी चालीस एम्पियर की। यस सर, तो कॉयल करंट क्या हो जाएगी? आई ए बाई ए, जहाँ ए क्या है? नंबर ऑफ पैरेलल पाथ। तो चालीस by number of parallel path कितना है? नंबर ऑफ पोल्स के बराबर। कैसे पता? लैप कनेक्टेड है, चार पोल का है, तो दस एम्पियर की करंट आएगी। मतलब सर मुझको ये पता चल गया कि यहाँ दस एम्पियर होगी और ये भी हमारी दस एम्पियर होगी माइनस में, ठीक है क्या? यस सर। अब आ जाते हैं टाइम पीरियड में। तो टाइम पीरियड क्या होगा सर? टाइम पीरियड इसका है, टोटल टाइम पीरियड जो होगा वो सर होगा पचास मिली सेकेंड का। बहुत तगड़ा। अब पचास मिली सेकेंड का मतलब क्या हुआ? यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया? पच्चीस मिली सेकेंड सर। और यहाँ से यहाँ तक क्या हो गया? पच्चीस मिली सेकेंड सर। सो कौन सा वाला आंसर सही दिख रहा है? आपने बोला सर पच्चीस मिली सेकेंड होगा, यहाँ से यहाँ तक टाइम, यहाँ से यहाँ तक टाइम, दस एम्पियर की करंट होगी। अगर अप्रॉक्सीमेशन देखा जाए तो गुड अप्रॉक्सीमेशन ये वाला नज़र आ रहा है। समझ आया क्या? बहुत सॉरी कि मैं आज जो है वो बारह क्रॉस कर दिया, लेकिन आज कंटेंट बहुत ज़्यादा था यार, मेरी कोई गलती नहीं है। ठीक है क्या? अब मुझसे सांस भी नहीं ली जा रही है क्योंकि मैं तीन चार घंटे से बोल ही रहा हूँ। तो चलो मैं आप सभी लोगों को एक चीज़ और बता देता हूँ, ठीक है? यहाँ तक मेरी बात सभी को समझ में भी आ गई होगी। कंपाउंड मशीन हम लोग कल ही देखेंगे अब, या लास्ट पार्ट कंपाउंड मशीन देखेंगे, ठीक है? बाकी तो मैंने आपको सब बता दिया है। होपिंग कि आपने आज की क्लास को खूब इंजॉय किया है यार। आज की क्लास में बहुत ज़्यादा कंटेंट था, तो इसका पीडीएफ आप ज़रूर लेने की कोशिश करिएगा। मल्टीपल टाइम्स आप वॉच कर सकते हो, multiple theoretical as well as numerical, सब कुछ आज आपका मैंने कवर करा है। सीरीज़ बड़ा इंपॉर्टेंट है तो सीरीज़ को कवर किया हूँ, ठीक है। आ, आपको मैं एक चीज़ और बता देता हूँ कि मेरा एक ना इंग्लिश बैच में डिजिटल स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है। तो छब्बीस तारीख से डिजिटल स्टार्ट होगा, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर से। I am going to start digital electronics in English from twenty sixth of November. So those who are interested they can join English batch, those who are comfortable in English they can join that batch, okay. So hoping कि आप सभी लोगों ने बड़ा मज़ेदार से तरीके से पढ़ा है ये, कहीं कोई समस्या नहीं है।
बहुत बढ़िया बेटा, मैं तो एक बच्चा भी रहेगा तो मैं ऐसा ही पढ़ाऊंगा, मेरा कोई वो चक्कर ही नहीं है कि कम लोग हैं तो मैं नहीं पढ़ाऊँ, बिल्कुल नहीं है। तो चलो यहाँ पे हम लोग डीसी मशीन का पार्ट कर लेते हैं बहुत बढ़िया से। अब आज के लिए भाई सभी को गुड नाइट, हो गया आज का क्लास पूरा। होपिंग आप लोगों को बहुत अच्छा लगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, कमेंट सेक्शन पढ़ के बड़ा अच्छा लगता है जब बाद में लेक्चर में देखता हूँ रिकॉर्डेड तो। Okay, thank you everyone, good night.